आज की क्लास में हम लोग Concrete Technology का पूरा सिलेबस कवर करेंगे जो आपके सेमेस्टर एग्जाम के लिए डिजाइन किया गया है। वैसे जो डिटेल क्लास में पढ़ते हैं उसको आपने पढ़ा होगा या नहीं पढ़ा होगा, उससे अभी दिमाग से उसको निकाल दीजिए, ठीक है ना, कि हमने पढ़ा नहीं पढ़ा जो भी कुछ किया, ठीक है। थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, जब आप जूनियर इंजीनियर के एग्जाम देने जाते हैं तो इसमें बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें भी पढ़ने को मिलती हैं, तो उनका डिस्कशन मैं थोड़ा बहुत मेन क्लास में करता हूँ, थोड़ा डिटेल में पढ़ाता हूँ चीज़ों को। लेकिन आपके डिप्लोमा का सिलेबस इतना बड़ा नहीं है, अगर केवल एग्जाम के लिए एग्जाम पास करने वाला केस हो तो इतना बड़ा नहीं है जिसको हम लोग दो घंटे में कवर ना कर लें। दो ढाई घंटे में मैं इतनी चीज़ें आपको बता दूंगा जिससे आप बड़े आराम से अपना एग्जाम दे के आएंगे और आपका पेपर अच्छा जाएगा, इसकी भी गारंटी है, ठीक है। इसमें पूरा अब एक चीज़ और जान लीजिएगा, मैं जिस पीडीएफ से पढ़ाने वाला हूं, आपको पहली बात कि पूरा वीडियो देखना है, दूसरा उस पीडीएफ को पूरा एक बार रिवाइज कर लेना है। दो घंटे से कम समय में आप पीडीएफ को रिवाइज कर लेंगे, यानी चार पांच घंटे ठीक से मेरे साथ यदि समय आप बिता दिए तो आपका एक सब्जेक्ट का एग्जाम तय है कि अच्छा जाएगा। और इसी तरह सभी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सभी सब्जेक्ट का मैंने ऐसा वीडियो एक सटीक बनाया हुआ है जिसको देखने के बाद, सुनने के बाद बच्चा फेल नहीं होगा, बशर्ते उसको लिखने आता हो, लिखने आता हो बस। दूसरी बात, यहाँ पर यदि इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो बहुत एंड्रॉयड ऐप से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। Civil Tech Solution का एंड्रॉयड ऐप है, उसे डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो दूसरा तरीका है कि Civiltechsolution डॉट इन की वेबसाइट से, ये दोनों ऐप पर आपको बहुत सारी पेड कोर्सेज भी जेई का लेकर के ये वो, तो ये सालों का अनुभव है, पेपर देखते देखते बच्चों को कर, हर साल का एक्सपीरियंस लेते हुए मैं चीज़ों को बहुत कम में समेट करके पढ़ाता हूँ। देखिए, इतना लेक्चर सुनने का ना आपके पास वक्त है ना मेरे पास, कभी डिटेल में मिलेंगे तो बहुत सारी बातें करेंगे। आज हम लोग शुरुआत करते हैं सब्जेक्ट की, लेकिन मैं फिर से कहूंगा ये वीडियो कोई ऐसा जजमेंटल होकर यदि देखना चाहता है कि अरे सर ये नहीं पढ़ा है वो नहीं पढ़ा है, बेटा ये वीडियो पढ़ाया नहीं जा रहा, ये केवल उन पॉइंट्स को पढ़ाया जा रहा है जिससे तुम्हारा एग्जाम बेहतर जाए। नॉलेज के लिए वीडियो को मत समझना कि मेरा Ashwini Sharma का नॉलेज चेक करने चले आप, बिल्कुल नहीं सर, Ashwini Sharma का नॉलेज आप नहीं चेक कर रहे हैं यहाँ पे, बात समझ में आ रही ना? मत करिएगा, ऐसी गलती भी मत करिएगा। जो जो अभी ये डिजाइन किया गया है वो आपको मैं अपना ज्ञान दिखाने नहीं आया हूँ, मैं ये चाहता हूं कि बस आप एनी how किसी तरीके से अपना एग्जाम अच्छे तरीके से दे के आए, उद्देश्य बस इतना ही है, ठीक है। तो चलिए क्या क्या कवर करने वाले हैं आज की क्लास में। सबसे पहले कंक्रीट का ये पूरा आपका सिलेबस आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है, ये जो पूरा सिलेबस आपका लिखा हुआ है ये आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है, क्या है सिलेबस देख लीजिएगा।
सबसे पहले है कंक्रीट का परिचय, यानी कंक्रीट से मतलब इंट्रोडक्शन। अगर आप बुक पढ़ते तो पहले यही चैप्टर आता। फिर कंक्रीट के संगठक यानी इंग्रेडिएंट्स ऑफ कंक्रीट, फिर जल सीमेंट अनुपात यानी वाटर सीमेंट रेशियो क्या होता है, कंक्रीट के अभिलक्षण यानी प्रॉपर्टीज क्या है, कंक्रीट के अंदर गुण कौन कौन से हैं, कंक्रीट मिक्स का डिजाइन इसके बारे में, अधिमिश्रण का परिचय यानी एडमिक्सचर्स क्या होते हैं, विशेष कंक्रीट यानी स्पेशल कंक्रीट के बारे में, कंक्रीटिंग संक्रियाएं, ऑपरेशंस और नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट और उनकी विशेषताएं, इनको बोलते हैं इंग्लिश में नॉन डिस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। अब तक किसी बच्चे को यदि मैं पहली क्लास पढ़ा रहा होता तो पहले मैं ये बताता कि कंक्रीट क्या होती है। सबसे पहले मैं ये बताता कि कंक्रीट क्या होती है, तो मैं कहता कि भाई कंक्रीट सीधा सीधा किसी न किसी बाइंडिंग material, बाइंडिंग material तुम मेरे साथ बने रहो अंत होते होते तक तुमको कॉन्फिडेंस आ जाएगा एग्जाम के लिए, ये जान लेना। बाइंडिंग material कोई ना कोई binding material plus aggregate, aggregate और एग्रीगेट और साथ में पानी, इन तीनों चीजों को मिला करके एक चीज बनाई जाती है जो बाद में सॉलिड होके एक पत्थर की तरह हो जाती है, जिसे हम लोग कहते हैं क्या, कंक्रीट। बात समझ में आ रही ना? यानी बाइंडिंग material, एग्रीगेट और वाटर को मिलाकर बनाई जाने वाली एक आर्टिफिशियल जो स्टोन है उसी को हम लोग कहते हैं कंक्रीट। इन सारे चैप्टर्स को पढ़ना है तो कंक्रीट के परिचय में यही, लेकिन क्या इससे क्या क्वेश्चन आते हैं, और जब हम परिचय कंक्रीट का समझ लेंगे तो फिर उस वो कंक्रीट किन चीजों से मिलकर बनी, किन चीजों से मिलकर बनी, ये पत, इसके बारे में पढ़ेंगे। बनने के मामले में आपने बोला बाइंडिंग material, बाइंडिंग material का मतलब ऐसा कोई बंधक पदार्थ हो उससे मिलकर बनी हुई है। बंधक पदार्थ के रूप में आप किन किन चीजों का, पर मैं अभी सब बताऊंगा आपको डिटेल में। तो पहले सबसे पहले हम परिचय वाले टॉपिक पे चलते हैं कि परिचय में क्या क्या हमको पढ़ना है। ये कंक्रीट क्यों आई, क्या बिना कंक्रीट के काम नहीं हो रहा था? हो रहा था। सर्दियों से हम लोग मिट्टी का घर बनाए, फिर ईंट का बनाए, उसके बाद ईंट से जब ऊपर बढ़ा तो रेनफोर्स किए ईंट को, छड़ लगा दिए ईंटों में ही, लेकिन फिर उससे भी बढ़िया मटेरियल हमारे सामने कंक्रीट आ गया। तो कंक्रीट के क्या फायदे नुकसान है, परिचय में हम ये सब भी समझेंगे कि कंक्रीट क्या है और उसके क्या क्या फायदे नुकसान है। सबसे पहले परिचय वाले टॉपिक में हम लोग को, परिचय वाले टॉपिक में हमको क्या पढ़ना है, सबसे पहले अन्य निर्माण पदार्थों की तुलना में, अन्य निर्माण पदार्थों की तुलना में सीमेंट कंक्रीट को क्यों वरीयता दी जाती है, सीमेंट कंक्रीट को क्यों वरीयता दी जाती है? भाई वरीयता मतलब होता है प्रेफरेंस देना। प्रेफरेंस मतलब अगर ईंट भी है और कंक्रीट भी है तो हम कंक्रीट को प्रीफर करेंगे। समझ में आ रही बात? इसको बोलते हैं प्रीफर करना, वरीयता देना। और वरीयता देने में क्यों दिया जाता है तो रीजन देखिए बहुत सारे। आप कंक्रीट को जानते हैं नहीं, सिविल इंजीनियरिंग में थे तब भी जानते थे, क्या फायदा था, उन फायदों की बात करेंगे हम लोग, ठीक है ना। ईंट को करेंगे तो जोड़ना पड़ता है, एक ईंट दूसरे ईंट के बीच में जोड़ आता है, लेकिन उसमें संरचनाएं, सबसे बड़ा वरीयता देने का कारण है जोड़ रहित संरचनाएं। यानी अगर आप प्लास्टिक स्टेट में कंक्रीट में सीमेंट, गिट्टी, बालू इनको मिला दिए तो जो बना वो कंक्रीट बना। और कंक्रीट जब बनती है तो अगर उसको ढालते चले गए तो जितना बड़ा आप ढालेंगे, जितना दूर तक ढालते चले गए उतना दूर तक वो क्या होगा, बनता चला जाएगा। उसके बाद जब तक आप नहीं रोकेंगे तो वो जोड़ रहित बनेगा। जोड़ तभी बनेगा जब आप काम को ब्रेक करेंगे या काम को फिर से ऐसे करेंगे तभी जोड़ पड़ेगा, नहीं तो जोड़ भी नहीं पड़ने वाला। तो कह रहा है कि सुघट्ट अवस्था में कंक्रीट को किसी भी आकार में ढाला जा सकता है। कंक्रीट संरचनाओं में इस्पात और लकड़ी कार्य की भांति जोड़ नहीं लगाने पड़ते। कहीं भी लकड़ी का कोई चीज बनेगा, आप तख्ता तक तखत बनवाते हैं ना लकड़ी का, आप सोने होने के लिए उसमें भी जोड़ रहता है, या कुछ भी ऐसा काम करें जोड़ आपको मिलेगा। लेकिन कंक्रीट में आप चाहें तो जोड़ के बिना काम कर सकते हैं, हालांकि जोड़ दिए जाते हैं बट वो जोड़ संकुचन और प्रसार के लिए दिए जाते हैं, वो अपना दूसरा मैटर हो गया, ठीक है ना। लेकिन वो बहुत बड़े बड़े स्पैन पे 30 मीटर 40 मीटर पर दिए जाते हैं, ठीक है। और उसके अलावा विशेष गुण उसके अंदर क्या क्या होता है और क्या, जैसे सीमेंट कंक्रीट एक कृत्रिम पत्थर है, मैंने बोला ना आर्टिफिशियल स्टोन, अभी मैंने एक शब्द यूज किया था आर्टिफिशियल स्टोन, यानी कृत्रिम पत्थर है जो प्राकृतिक पत्थर से सामर्थ्य, टिकाई, आयु, जलरोधकता, अग्निशोधकता इत्यादि गुणों में बेहतर सिद्ध हुआ है। एक पत्थर जो नेचर में उपलब्ध है उससे ज्यादा अच्छा साबित हुआ कौन? कंक्रीट। इस मामले में इन दोनों की वजह से हम कंक्रीट को हर जगह वरीयता देते हैं। इसके अलावा क्या क्या है? इसके अलावा अनुरक्षण व्यय, इसका मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत कम है। जैसे लकड़ी वगैरह है तो समय समय पे पेंटिंग मांगता है, क्यों? क्योंकि खराब हो जाएगा, पानी में सड़ सकता है। लेकिन कंक्रीट इतना ज्यादा अच्छा है कि ये किसी भी तरीके से न सड़ता है, न गलता है, न पेंटिंग की आवश्यकता पड़ती है। करिए अपनी सुंदरता के लिए, लेकिन उसको मांग नहीं रहा है वो आपसे पेंटिंग, नहीं भी करेंगे तब भी चलेगा। इसके अलावा बाकी जो वैसे पदार्थ हैं उनकी उनसे कम कीमत का है। जो इसकी संरचनाएं बनती है ना, वो इस लकड़ी और स्टील दोनों से सस्ता पड़ता है। बात समझ में आ रही है ना? दूसरी बात, लकड़ी और स्टील से सस्ता पड़ेगा और इस जो बनाने की चीजें हैं वो आसानी से अवेलेबल हैं, गिट्टी बालू सीमेंट मिल जाता है आसानी से। इसके अलावा ये आकर्षक, मतलब ये अट्रैक्टिव भी, इसके सर, जो सतह बनती है वो अट्रैक्टिव भी बनती है। बाकी अट्रैक्शन का मतलब ये होता है यार कि सुंदर लगती है, ये जरूरी नहीं है, सुंदरता के पैमाने सबके लिए अलग अलग हैं। लेकिन ये सारे वो वो पॉइंट्स थे जिनके तहत हम कह सकते हैं कि अन्य पदार्थों की तुलना में कंक्रीट हमें क्या होती है, प्रेफरेंस करते हैं हम इसको। क्लियर है पूरी बात? तो इतनी सी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए उसी क्वेश्चन को घुमा फिरा के बदला, क्या आप ये सब क्वेश्चन नहीं कर लेंगे? कंक्रीट के गुण और लाभ बताइए। कुछ लोगों को ऐसा लग रहा होगा ये सब तो हमें आता है, आता है, आता है तुम्हें, मैं जानता हूं। बस एक चीज का ध्यान रखना, कि लिखना सीख लो, लिखना सीख लो। मैं हर वीडियो में एक चीज बताया हूं, एग्जाम जिस दिन तुम्हारा रहेगा किसी एक पेपर को देखो, तुम तुम अगर जागरूक होगे, तुम यदि जागरूक हो तो तुम पेड कोर्स ले लोगे और डिटेल में पढ़ाई करोगे, और उससे बड़ा कुछ नहीं अच्छा है। हम लोग दो चार पाँच सौ रुपये यदि तुमसे लेते हैं तो उसका आउटपुट भी दिए हैं। जितने बच्चे पुराने तुम्हारे सीनियर जुड़े हुए हैं उनसे जाके पूछो, जितने तुम्हारे सीनियर जुड़े हुए हैं उनसे जाके पूछो। Civil Tech Solution अभी तक फाइनल ईयर और सेकेंड ईयर तक हम लोग लिमिटेड थे, फर्स्ट ईयर हमारे यहाँ नहीं चलता था, लेकिन अब हम लोग फर्स्ट ईयर पे भी काम कर रहे हैं, ठीक है। और वो लोग जो निकले उनसे पूछना, और केवल सिविल के लिए डेडिकेटेड चैनल था ये, केवल सिविल वाले बच्चों को लेकर, और बहुत तरीके से हम लोग आगे बढ़े थे, ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात एक चीज और कि पेड कोर्सेज में हम लोग का जो भी था वो डिटेल स्टडी के लिए, तुम्हारा इससे कोई नुकसान नहीं। और एक काम करना, जब तुम इतना नहीं पढ़े, ये सब नहीं किए, तो तुम एक काम तो कर ही सकते हो। एग्जाम जिस दिन है उसके एक दिन पहले तुम सात घंटे सात घंटे केवल तुम उस सब्जेक्ट के लिए निकाल लेना, सात घंटे पूरे, उसमें इफ बट मत लगाना। सात घंटे तुम केवल उसी सब्जेक्ट के लिए निकाल लेना किसी भी तरह। कल पेपर है, आज आज से कल तक में सात घंटे मुझे उस पेपर को देना है। आज तो पढ़ रहे हो, पढ़ो जब भी पढ़ रहे हो, लेकिन पेपर जिस दिन है उसके एक दिन पहले सात घंटे चाहिए। कैसे? ढाई घंटे इस वीडियो को देना है और दो घंटे नोट्स पलटनी है, बचा का ढाई घंटे जो बचा तुम्हारे पास, उस ढाई घंटे में लिखना है एक पेपर, कोई एक पेपर गलत सही बस लिखना है। अगर तुम ये सात घंटे दे गए, तुम बता दो मेरा पेपर खराब हो जाए, पेपर खराब हो जाए तो तुम बताना, ठीक है ना। चलो बात करते हैं कंक्रीट के गुण और लाभ बताइए। कंक्रीट के गुण और लाभ क्या है? तो देखो, कंक्रीट की गुण लाभ पूछे, कंक्रीट को वरीयता पूछे, वो एक ही क्वेश्चन है। एक वरीयता देने का अंदर अंतर ये हुआ कि गुण ही बता रहे हो तुम, अच्छा वरीयता क्यों दिए? क्योंकि उसके कुछ गुण अच्छे थे। तो गुण क्या है उनके बारे में, यह संक्षारण, दीमक व नमी आदि से प्रभावित नहीं रहती, अभी बात की है। वातावरणीय प्रभाव जैसे हवा, धूप, नमी आदि का कोई प्रभाव, लकड़ी को अगर छोड़ दोगे सड़ जाएगा बाहर। कृत्रिम निर्माण पदार्थ है, इसलिए इसके विभिन्न गुण कार्य की आवश्यकता के अनुरूप विकसित किए जा सकते हैं। इसका मतलब है कि कंक्रीट को तुम कम मजबूत, ज्यादा मजबूत और ज्यादा मजबूत, खराब, अच्छा बना सकते हो। अपने अकॉर्डिंग उसके गुणों को तुम क्या कर सकते हो, डेवलप कर सकते हो, लेकिन लकड़ी जैसी है वैसी ही रहेगी। ताजा कंक्रीट को किसी भी आकार और माप में ढाला जा सकता है, जिस तरह से चाहो ढाल सकते हो। तो ये सब इसके गुण और भी हैं। यह बहुत टिकाऊ पदार्थ है, टिकाऊ मतलब लंबे समय तक ड्यूरेबल है। यह इस गुण को देखते हुए खर्चीली भी कम है, कम पैसे में बन जाती है। सामान्य कंक्रीट की अपारगम्यता व जल रोधकता काफी अच्छी होती है, मतलब कंक्रीट से पानी का आर पार होना बहुत मुश्किल है, इम्परमिएबल होती है लगभग। इम्परमेबिलिटी इसकी एक प्रॉपर्टी है। तुम परमेबिलिटी अभी पढ़े नहीं हो, आगे तुम एक चैप्टर पढ़ोगे फिफ्थ सेमेस्टर में इम्परमेबिलिटी का, परमेबिलिटी का, पारगम्यता, ठीक है ना।
आगे इसकी संपीड़न क्षमता यानी इसको दबा के तोड़ना बहुत मुश्किल है, बहुत मजबूत होती है। अधिक सुकार्यता के लिए कंक्रीट को पंप किया जा सकता है, यानी इसके बारे में अभी हम लोग समझेंगे। कंक्रीट को एक स्थान से दूसरे स्थान तक, जैसे लकड़ी का कोई सामान है, तुम ऐसे समझो कि लकड़ी का कोई तुम्हारे घर में कभी तुम तखत बनवा लो और उसको ऊपर चढ़ाना रहे, हालत खराब हो जाती है। बनी बनाई तखत को सीढ़ी से ऊपर चढ़ाना कितना मुश्किल है। लेकिन जब कंक्रीटिंग को यही काम करना होता है तो उसको पाइप पंप करके भी, पाइप से भी भेजा जा सकता है। कहीं छत पे ढलाई हो रही है ना, कई जगह पर पंपिंग होती है कंक्रीट की, जिसको हम लोग पंपिंग कंक्रीट करते हैं, ठीक है ना। उसके लिए रेंज होती है कि कितने से कितने तक पंपिंग की जा सकती है। स्लम्प वैल्यू लगभग 150 से अधिक हो तो ये लगभग 400 मीटर तक हॉरिजॉन्टल और 80 मीटर तक वर्टिकल पंपिंग की जा सकती है। मेरे पास डाटा बहुत है लेकिन मैं कम बोलूंगा, रीजन तुमको एग्जाम डिप्लोमा का देना है, ठीक है। ये सब इसके फायदे थे, बट अवगुण और हानियां क्या है, देखो इसी को प्रश्न के रूप में वो गुण बताया, अब मैं अवगुण की भी बात कर रहा हूं। अवगुण, ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं तुमसे और आने की पूरी प्रोबेबिलिटी रहती है। इस चैप्टर से कंक्रीट की लाभ हानियां के क्वेश्चन लगभग आ ही जाते हैं परिचय वाले से। अब हानियां क्या है, हानियां इसका देखो एक चीज दिक्कत यह है, कई सारी हैं हानियां भी, इसको एक एक करके समझेंगे। सबसे पहला लिखा है यहाँ पे कि कंक्रीट एक दृढ़ पदार्थ होता है, मजबूत है, तापक्रम परिवर्तन से इसमें फैलाव और संकुचन होता है। एक दिक्कत यह है कि जितना मजबूत पदार्थ होता है ना, टेम्परेचर पाके वो फैलता है और टेम्परेचर कम होने पे वो सिकुड़ता भी है। तो इसके वजह से कई बार ऐसा करना पड़ता है कि जानबूझ के, जैसे बोले कि यार हम जितना चाहे उतना बड़ा चीज ढाल लें, नहीं भैया ज्यादा लंबा ढाल लोगे ना तो ये फैलेगा ना, तो पूरा फैलेगा, सब तोड़ देगा। तो बीच बीच में जैसे एक पट्टी ढाल लिए तो बीच में थोड़ा गैप दे दो, गैप में ऐसा कुछ भरो कि ये फैले तो पिचके फिर छोड़े, ऐसे चीज ऐसी चीजें भरो जोड़ में जो उस उसके फैलाव को और संकुचन को एडजस्ट कर पाए। तो इसमें जोड़ लगाना पड़ता है, इसका एक दोस्त यह है। सीमेंट कंक्रीट अपारगम्य नहीं है, कह रहा कि अपारगम्य नहीं मतलब मतलब उसके अंदर अपारगम्य नहीं होना चाहिए, इस कारण क्षारीय पानी वाली स्थिति में इसके लिए विशेष उपचार की आवश्यकता है। इस स्थिति में कंक्रीट बनाने के लिए साधारण सीमेंट के स्थान पर सुपर सल्फेटेड सीमेंट का प्रयोग किया जाता है। देखिए ये बात पूरी तरह से सही नहीं है कि अपारगम्य नहीं है, ये जो स्टेटमेंट है ना ये डिप्लोमा के स्तर पे बोल दिया गया है, लेकिन कंक्रीट अपारगम्य है वास्तव में। पार्शियली थोड़ा बहुत दिक्कत होती है कई बार, जैसे कम कई लोगों का छत लीक नहीं कर जाता है, तुम समझो छत पे तुम कंक्रीट किए हो तो कई बार लीकेज हो जाती है, जबकि होनी नहीं चाहिए। तो बोल कैसे लीकेज हो गई जब अपारगम्य है, तो सवाल हो सकता है। तो रीजन है कि कई बार स्थितियां ऐसी होती हैं जब ढाल प्रॉपर ना हो तो 100% अपारगम्य नहीं है, कह सकते हैं ये 100% अपारगम्य नहीं है, इस वजह से कई बार व्यवस्थाएं करनी पड़ जाती हैं, ठीक है ना। इसके अलावा संपीड़न में तुमने अभी गुण में पढ़ा था, ये संपीड़न में बहुत मजबूत है लेकिन तनाव में कमजोर होती है, ये बात समझ आ रही ना। यानी कंक्रीट की तनन सामर्थ्य अल्प होने के कारण इसमें दरारें पड़ जाती हैं। कंक्रीट देखो दबाव बहुत सहन कर सकती है लेकिन खिंचाव नहीं सहन कर सकती, इस वजह से।
इस वजह से इनको रोकने के लिए दरारें पड़ती हैं उसमें, तो दरारों को रोकने के लिए आपको छड़ डालनी पड़ेगी। मैं आपको एक चीज बता दूं, अभी तो तुम कंक्रीट पढ़ रहे हो ना, इसी से जुड़ा हुआ एक सब्जेक्ट है आरसीटी, रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट। अब वो इतना तगड़ा है उसका डिजाइन, ये बीम कॉलम ये सब जो तुम डिजाइन करोगे ना, सब उसमें बताया। पूरे डिप्लोमा का सबसे लंबा सिलेबस अगर कोई है तो वो आरसीसी का है, सारे सेमेस्टर में सबसे बड़ा, सबसे कंसेप्चुअल। और मैं ऐसा पढ़ाता हूँ उसको, मैंने मैं ऐसा नहीं कह सकते हैं, आप देखिएगा कभी हमसे मुलाकात हुई तो उसका आप पेड लीजिएगा मत लीजिएगा, लेकिन फ्री वाले क्लासेस कुछ मिलेंगे उसको पढ़िएगा जरूर, मजा बहुत आएगा, ठीक है। तो दरारें पड़ जाती हैं इसके अंदर, तो इस वजह से उनको रोकने के लिए छड़ें डाली जाती हैं। जैसे ही छड़ डाला जाता है ना, बहुत सारी कहानियां बदलती हैं, हालांकि छड़ डालनी पड़ती है, अभी के लिए हम ये बता रहे हैं हानि कि छड़ इसमें डालनी पड़ती है, ठीक है ना। उसके बाद अगली चीज हमारी आ रही है कि ताजा नमी, ताजा नमी कंक्रीट सूखने पर, ताजा, एक सेकंड, ताजा नमी कंक्रीट सूखने पर सिकुड़ जाती है। मतलब जो कंक्रीट तुम गीला गीला बनाए रहते हो, गिट्टी बालू सीमेंट पानी मिला के ना, जैसे उसको फैलाओगे तो जब जैसे जैसे सूखता है ना, हल्का हल्का सिकुड़ता है। तो इसकी वजह से होता क्या है, आ, फिर सिकुड़ता है और फिर नमी पाके फैलता भी है, तो थोड़ा फैलाव और संकुचन वाला केस इसके अंदर होता है। अगला जो दिक्कत है इसके अंदर वो ये है कि ये लिखा है कि निरंतर भार लगे रहने की स्थिति में सीमेंट कंक्रीट में बहाव उत्पन्न हो जाता है। देखिए हिंदी कन्वर्जन की दिक्कत है, बहाव नहीं है, इसको क्रीप बोलते हैं। क्रीप, क्रीप एक प्रॉपर्टी होती है, जैसे लोड लगा कंक्रीट के ऊपर तो लोड की स्थिति में जैसे कंक्रीट हल्का सा दब जाती है, दबती है, दबने का मतलब झूलना, जैसे छत है, कई लोगों का छत देखते हैं हल्का फुल्का लटका रहता है, तो वो लटकना इस वजह से टेम्प्रोरी, पहले तो शुरू में टेम्प्रोरी रहता है, माने फिर हट, अगर लोड हटे तो वो अपनी पोजीशन में आ जाएगा, लेकिन एक लिमिट के बाद ना उसके अंदर वो परमानेंट जो है डिफॉर्मेशन आ जाती है, जिसको क्रीप बोलते हैं। तो क्रीप आप सोम में पढ़े भी होंगे कि क्रीप क्या है, मटेरियल प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल एक चैप्टर है सोम में, उसमें आप पढ़े भी होंगे, ठीक है ना। तो असल में ये बोलना चाह रहा है कि क्रीप हो जाएगा उसके अंदर। ये भी एक दोष है। निर्माण के समय संरचना में यदि कोई दोष रह गया तो उसकी मरम्मत करना असंभव है। जैसे अगर आप कंक्रीट में, इसीलिए कहते हैं कंक्रीट को बनाते समय बहुत ध्यान रखिए, अगर लीकेज एक बार हो गई तो भरते रहिए लीकेज, नहीं सही होता है। बहुत लोगों की बहुत सारी दिक्कतें नहीं सही होती एक बार घर के अंदर आ जाए तो। सीलन आना शुरू हो गई, सीलन के कितने भी उपाय कर लीजिए, यदि बनाते समय आप डीपीसी नहीं बनाए बाद में रोकते रह जाएंगे, नमी आएगी, रुकेगा नहीं। है कुछ तरीके, लेकिन बहुत मुश्किल तरीके हैं, तमाम दिक्कतें। कंक्रीट के उत्पादन एवं कंक्रीटिंग एक तकनीकी विषय है। तकनीकी का मतलब एक टेक्निकल ज्ञान है, इसके लिए चाहिए। आपको लकड़ी उकड़ी काटने के लिए मिस्त्री कर देगा, लेकिन जब कंक्रीटिंग की बात लगता है कि कंक्रीटिंग भी तो मिस्त्री ही करता है, जी नहीं, गलत समझ रहे हैं आप। कंक्रीटिंग के जो नियम है वो पता होने बहुत जरूरी है। तो इस विषय में उचित ज्ञान न होने पर, ज्यादा पैसा खर्च करने पर भी कंक्रीट की गुणवत्ता निम्न श्रेणी की रह सकती है। मजदूर जो कंक्रीट बनाएगा और इंजीनियर जो बनवाएगा, उन दोनों में बहुत अंतर होता है। लकड़ी के काम में उसकी मजबूती प्रभावित नहीं होती है।
लकड़ी से कुछ बनवा दोगे तो वही मजबूती रहेगी, चाहे तुम बनवाओ चाहे मिस्त्री अपने से बनाए। लेकिन अगर आप कंक्रीट में मिस्त्री के भरोसे काम छोड़ें तो उसकी क्वालिटी वो खराब कर देगा, ये जान लीजिए। और बहुत सारी चीजें उसमें चेक करने के लिए। इसके अलावा और कौन कौन सी चीजें हैं इसमें दोष के रूप में? कंक्रीट एक भारी पदार्थ है, मतलब काफी हैवी होता है, जिसके कारण संरचना का स्वयं का भार काफी बढ़ जाता है। ये सबसे कह सकते हैं ब्लंडर दोष है। इसके अलावा एक और दोष जो इसमें मेंशन नहीं है उसके बारे में मैं आपको बोल दूं ना अगला। जैसे पहला क्या है कि कंक्रीट काफी भारी है, तो अगर छत वगैरह जो है लकड़ी की लगी रहती ना तो हल्की होती, मतलब उतना लोड होता नहीं, लेकिन इसका खुद का लोड ही बहुत ज्यादा हो जाता है तो अपने आप ही गिरने का डर लगता है इसको, अगर ये मजबूत ना बनी रहे तो। दूसरा चीज, एक एक चीज इसका दोष है, दोष के ऊपर ही बात करें तो इसका कबाड़ी मूल्य जिसको बोलते हैं, यानी स्क्रैप वैल्यू शून्य होती है। जैसे लकड़ी वगैरह का क्या है, कुछ बनवाए हैं चाहे ईंट का बनवाए हैं तो तोड़ फोड़ करने पे यदि ईंट निकाल ले रहे हैं तो बिच बिक जाएंगे, उसको स्क्रैप में चला जाएगा। छड़ वगैरह निकली वो भी बिक जाएगी। लेकिन जो ये आपका कंक्रीट टूटता है तो उसका कोई स्क्रैप वैल्यू नहीं होता है, वो मलबा हो गया, कोई काम का नहीं रह जाता है। बात समझ आ रही ना? ये सब इसके दोष थे, ठीक है। अगला, अब कंक्रीट के अंदर बोला कंक्रीट के अवयव यानी इंग्रेडिएंट्स ऑफ कंक्रीट। इंग्रेडिएंट्स का क्या मतलब होता है कि कंक्रीट जिन चीजों से मिलके बना है, कंक्रीट चार चीजों से मिलके बनता है। देखो बाइंडिंग मटेरियल, पहले मैं हल्का हल्का बता दूं, बाइंडिंग मटेरियल, बाइंडिंग मटेरियल यानी कोई ना कोई बंधक पदार्थ होगा। इसके अलावा एग्रीगेट होगा। एग्रीगेट में क्या क्या हो सकता है? एग्रीगेट, एग्रीगेट में एक फाइन एग्रीगेट हो सकता है, फाइन, और एक हो सकता है कोर्स एग्रीगेट हो सकता है। तीसरा आपका जो है वो होगा वाटर यानी पानी। कुछ मामलों में कुछ एडमिक्सचर्स भी हो सकते हैं, यानी कुछ ऐसे पदार्थ जो कंक्रीट के गुणों को क्या करते हैं, ये इसेंशियल है, ये इसेंशियल है, इसेंशियल है, और ये क्या है, ऑप्शनल, ये ऑप्शनल है, मतलब मतलब इसका होना आवश्यक नहीं है, लेकिन ये सबका होना अति आवश्यक है। एडमिक्सचर इसेंशियल नहीं होता है। बात समझ रहे हैं? अगर कंक्रीट के किसी गुण को बदलना है तब आप एडमिक्सचर उसमें प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो एडमिक्सचर मतलब कुछ ऐसे पदार्थ जो कंक्रीट की क्वालिटी को थोड़ा सा और इनहेंस करेंगे किसी मामले में। अब वो एडमिक्सचर टॉपिक में आएंगे तो पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है ना। कंक्रीट के इंग्रेडिएंट्स में ये तीन इंग्रेडिएंट मुख्य हैं, जिसमें बाइंडिंग मटेरियल के रूप में सबसे ज्यादा प्रयोग किए जाने वाला पदार्थ सीमेंट है। कहेंगे सर इससे अच्छा यहाँ सीमेंट लिख दिए होते, जी नहीं, चूने का भी प्रयोग किया जाता है, कई बार चूना की कंक्रीट भी बनती है, गारा की कंक्रीट भी बनती है, उसके बाद एस्फाल्ट की कंक्रीट भी बनती है, कई पदार्थ हैं। एग्रीगेट के रूप में, फाइन एग्रीगेट के रूप में आप राख का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा फाइन एग्रीगेट कौन सा माना जाता है, सैंड माना जाता है। इसी तरह कोर्स एग्रीगेट के रूप में आप ईंट की रोड़ी यानी ब्रिक बैलास्ट का प्रयोग कर सकते हैं, या फिर आप सीधे स्टोन स्टोन बैलास्ट का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है ना। स्टोन बैलास्ट का प्रयोग यानी पत्थर की गिट्टी का प्रयोग सबसे अच्छा माना जाता है कंक्रीट के रूप में।
और इसके बाद एडमिक्सचर्स के रूप में जैसा पानी की भी अपनी कुछ क्वालिटी होती, कोई भी पानी नहीं प्रयोग कर सकते हैं, इन सब चीजों के बारे में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो क्या क्या पढ़ने वाले हैं आइएगा देखिएगा क्या क्या होता है। तो पहली चीज कि मिलावे का वर्गीकरण क्या है, मिलावे की महत्वपूर्ण विशेषता क्या है, ठीक है ना। वर्गीकरण तो हम, अच्छा अगर हम लोग पीछे जाएं थोड़ा सा, अगर देखें इस चीज को कि ये चारों चीजें जो थी आपकी, चार चीजें जो इसके अंदर थी, उसमें से जो सीमेंट था ना, सीमेंट जो था वो देखो बिल्डिंग उसमें construction material में या Building material में तुमको पहले ही अच्छे से पढ़ा दिया गया है। सीमेंट के कितने टाइप का होता है, क्या सारे मतलब मटेरियल मटेरियलिस्टिक प्रॉपर्टी उसकी पढ़ा दी गई है। क्योंकि construction material अब तो पढ़ रहे हैं Concrete Technology, तो construction material के फ्री वीडियोस पड़े हुए हैं, किसी को अगर ढंग से पढ़ना होगा ना, फ्री है फर्स्ट ईयर का construction material का वीडियो, और इतना जबरदस्त है, आप पढ़िएगा। सीमेंट का लेक्चर नंबर चार से शुरू है सीमेंट, चाहे तो आप उसको पढ़ सकते हैं, आपको मैं लेक्चर भी नंबर भी बता दिया, यूट्यूब पे मिल जाएगा। और आप देखिएगा कि सीमेंट के बारे में मैंने क्या क्या बताया, हालांकि कम ही बताया उसमें, वो जेई का नहीं है, उसमें कम बताया हूँ, लेकिन फिर भी पर्याप्त। तो सीमेंट से ना कंक्रीट में क्वेश्चन उतने नहीं बनते हैं, क्योंकि एग्जामिनर जानता है कि सीमेंट भले ही कंक्रीट का पार्ट है, लेकिन सीमेंट का एग्जाम वो आपका ले चुका है, तो देना नहीं चाहिए कायदे से। दे भी दिया तो आप ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, तो सीमेंट से ज़्यादा क्वेश्चन बनते नहीं है। ज़्यादा क्वेश्चन Concrete Technology में बनते हैं कि एग्रीगेट और पानी, इन चीज़ों से। सीमेंट लगभग आप पढ़े हुए रहते हैं तो उससे वो क्वेश्चन नहीं बनाता है, ठीक है ना। अब बात करते हैं कि मिलावे यानी एग्रीगेट, जिसको हिंदी में जैसे हमने बोला ना एग्रीगेट, एग्रीगेट को बोलता है मिलावा। मिलावा मतलब इनका काम क्या होता है। तुमने बोला कि बाइंडिंग material, बाइंडिंग material का काम है जो एग्रीगेट है उसको बांधना, लेकिन एग्रीगेट का क्या काम है? एग्रीगेट स्ट्रेंथ मजबूत देता है कंक्रीट को, साथ साथ एग्रीगेट इनर्ट होता है, वो कोई केमिकल रिएक्शन नहीं करता है। असल में हम चाहते हैं एक मजबूत छत बने, तो छत पूरी पत्थर की बन जाए, तो पत्थर तो वैसा आएगा नहीं, तो क्यों ना छोटे छोटे पत्थरों को बिछा दिया जाए, अरे वो टिकेंगे कैसे, तो उनको सीमेंट और पानी में मिला दिया जाए, सीमेंट और पानी उनको बांध देगा, तो उससे वो पत्थर बन जाएगा, उसको कहेंगे कंक्रीट, यही ना। तो अब उनको बांधने के लिए तो बाइंडिंग material सीमेंट है, और जो पानी है वो उसके साथ रिएक्शन करेगा, लेकिन गिट्टी यानी बालू ये आपस में कोई रिएक्शन नहीं करते हैं, ना पानी से रिएक्शन करते हैं, ये इनर्ट होते हैं, अक्रिय होते हैं, कोई क्रिया नहीं होती इनके अंदर। तो इतना जान लीजिएगा। मिलावे के पूछा क्या होता है, पहली बात मिलावे का महत्वपूर्ण विशेषता क्या है, वर्गीकरण करने के लिए बोला है। देखो मिलावे का वर्गीकरण कई तरीके से किया जा सकता है, वैसे इसमें जो बताया है वो सुन लेंगे कि कई आधार पर वर्गीकरण किया गया है। पहले आधार पर वर्गीकरण किया गया साइज के आधार पे, यानी मिलावा बेस्ड ऑन साइज कितने आकार का हो सकता है, कितने सॉरी कितने प्रकार का हो सकता है। स्रोत के आधार पे मिलावा कहाँ कहाँ पाया जा रहा है, बेस्ड ऑन सोर्स।
बेस्ड ऑन सोर्स ये कितने प्रकार का हो सकता है। फिर उसके बाद बेस्ड ऑन, बेस्ड ऑन ये साइज के आधार पर, ये आकार के आधार पर, ये गलत बात है, साइज और आकार एक ही, ये इंग्लिश में है ये हिंदी में। आकार की जगह पर यहां लिखिएगा आकृति के आधार पर। आकृति मतलब होता है shape, based on shape, based on shape. आज देखो मेरी हिंदी भी अच्छी है, ऐसा नहीं केवल मेरी, मैंने जो लोग ये कहते हैं कि सिविल टेक पर बहुत लोगों को ये गलत फहमी कि इंग्लिश में ज़्यादा चलता है, ऐसा नहीं है। मैं हिंदी इंग्लिश का सही नॉलेज भी रखता हूँ, मुझे है जानकारी, बोलने में कई बार इधर उधर हो जाता है, बट ये क्या है देख रहे हो ना, कोई टीचर कह सकते हैं कि अरे मेरी हिंदी खराब है, मेरी अंग्रेजी खराब है, ऐसा नहीं, मेरी दोनों भाषा ठीक है, ठीक है ना, लगभग ठीक है, भाषा में पकड़ कितना ही किसी का होगा, लेकिन ठीक है, मैं तुमको पढ़ा लूंगा इस मामले में, ठीक है। तो आकृति की जब बात हम लोग करते हैं, इसको बोलते हैं शेप, और साइज मतलब होता है आकार। आकार बड़ा छोटा होता है, आकृति बनावट की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है ना, उस आधार पे। इसके अलावा, इसके अलावा भी मिलावे के बंटवारे हुए हैं, इसके अलावा भी शेप साइज के आधार पर इसके अलावा भी मिलावे का बंटवारा हुआ है, ठीक है ना। चलिए, लेकिन डिप्लोमा स्तर पे यही तीन। अब साइज के आधार पर अगर हम लोग बांटना जाए इसको, साइज के आधार पर सबसे पहले साइज, तो महीन, मोटा और महीन मिलावा, तो खाली महीन मोटा नहीं, ऑल इन भी होता है। यानी मैं इसको ये एक दो और फिर पहले वाले को एक्सप्लेन किया यहाँ पे, तो एक दो के बाद आप तीन नंबर भी बना दीजिएगा, all in, all in aggregate, यानी यानी सम्मिलित मिलावा जिसको बोलते हैं एग्रीगेट। साइज के आधार पे तीन मिलावे हुए, महीन वो मिलावा जिसको मोटा रेता भी कहते हैं, रेत भी कहते हैं, मतलब वो मिलावा जो 4.75 mm से कम साइज का हो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा महीन। वो मिलावा जो 4.75 से बड़े साइज का हो mm से, वो हो जाएगा मोटा। और ऑल इन मतलब होता है जो दोनों का मिक्सचर हो, उसको बोलते हैं ऑल इन एग्रीगेट, यानी दोनों का मिश्रण मिला हुआ। ये साइज के आधार पर क्लासिफिकेशन हुआ। देखिए यहां पर लिखा गया है कि महीन मिलावा के बारे में बहुत रेत की सामर्थ्य बहुत अच्छी है, वह मिलावा जिसका 90% या इससे अधिक भाग 4.75 मिलीमीटर भारतीय मानक छलनी से गुजर जाता है वो महीन, और जो रुक जाएगा वो मोटा। कृत्रिम रूप से महीन मिलावा पत्थर या ग्रेवल के रॉड में पीसकर तैयार किया जाता है। अब मोटा मिलावा को बताया, वह मिलावा जिसको 4.75 mm की भारतीय मानक छलनी छानने पे 90% से अधिक उसी पर रुक जाए, यानी बड़ा हो तो उसको मोटा मिलावा कहते हैं, ठीक है ना। उसके आधार, उसके बाद साइज के आगे, आगे स्रोत के आधार पे, स्रोत के आधार पे प्राकृतिक हो सकता है, प्राकृतिक या कृत्रिम। प्राकृतिक मिलावा वो है जो नदी नालों की तली में अपने आप पाया जाता है। प्राकृतिक मिलावा वो है जो नदी नालों की तली में अपने आप पाया जाता है, ठीक है। लेकिन कृत्रिम मिलावा कौन सा होता है, जिसको हम लोग पीस करके, पत्थरों को तोड़ करके महीन महीन हम लोग खुद यदि गिट्टी बना रहे हैं, ठीक है ना। गिट्टी कैसे बनती है, पत्थर आते हैं, उनको उनको क्रश किया जाता है, क्रश करने के बाद गिट्टी बनती है। इसी तरीके से कई गिट्टी नदियों की तली में ग्रेवल वगैरह मिलती है, तो उसको बोलते हैं नेचुरल एग्रीगेट है। और जो आपका ये वाला एग्रीगेट है कृत्रिम वाला, वो हम लोग खुद ही पीस करके तैयार करते हैं। तो कौन सा बेटर होता है? हम लोग जो तैयार करते हैं। हर चीज नेचुरल अच्छी नहीं होती है, यानी वो एग्रीगेट जिसको हम लोग जनरली तैयार करते हैं, क्योंकि वो एंगुलर होता है। जैसे अभी शेप के आधार पे बांटा ना बांटा मैं आपको करके दिखाऊंगा। ये स्रोत के आधार पे बांटा है और दूसरा साइज के आधार पे, दो बांटा। तीसरा अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे एक सेकेंड, आकार के आधार पे, यानी यहाँ फिर से वही गलती किया है, क्वेश्चन के रूप में बोला है आकार नहीं, वही फिर से मैं बोलूंगा कि आकृति के आधार पर, आकृति के आधार पर मिलाओं का वर्गीकरण कीजिए, क्लासिफाई। तो वो दो वर्गीकरण तो आपको ऊपर दिखे, दो वर्गीकरण आपको ऊपर दिखे ना, कौन कौन से? साइज के आधार पे, तो फाइन, कोर्स, ऑल इन, तीन एग्रीगेट हुए। उसके बाद यदि हम लोग सोर्स के आधार पर मिलावे को बांटे तो उसमें कौन कौन से हुए? नेचुरल और आर्टिफिशियल। तीसरा मैंने लिखा था बेस्ड ऑन शेप, यानी उसके आकृति के आधार पर। आ, आकृति के आधार पर एज ए क्वेश्चन मैंने ले लिया है कि आकृति के आधार पर मिलाओं का वर्गीकरण। अगर आपसे वर्गीकरण करने को पूछे पांच नंबर का होगा तो तीनों वर्गीकरण कम से कम लिखिएगा। मैं आपको बता दूं इसके टेक्सचर के आधार पर भी वर्गीकरण होता है, जिसमें ग्लासी होता है, स्मूथ होता है, रफ होता है। इसके बाद इसके पानी की मात्रा पर भी इसका वर्गीकरण होता है, बोन ड्राइड होता है, ये सब। तो इतना मत, तीन वर्गीकरण कम से कम बता के आइएगा, ठीक है ना, होते तो और। तो मैं इतना बता दूं आपको कि आकृति के आधार पर मिलाओं का वर्गीकरण करेंगे तो कुछ एकदम गोल होते हैं, आकृति एकदम गोल हो, ठीक है ना। कुछ ऐसे होते हैं जो थोड़े से गोल मटोल से ऐसे हो, मैं ये भी गोल जैसा है, लेकिन कुछ नुकीले होते हैं एंगुलर टाइप से, ऐसे कोनी कोना उसमें निकला रहेगा ऐसे, और कुछ चपटा या पतरील, यानी ऐसे लंबे लंबे से पतले पतले से रहेंगे। चार तरह के होते हैं, राउंडेड, पार्शियली राउंडेड, एंगुलर और चपटा। तो ये चार तरह के मिलावे होते हैं। अगर हमसे पूछा जाए इसमें से सबसे अच्छा कौन सा गिट्टी होगा, तो सबसे अच्छी गिट्टी ये वाली होती है। सबसे खराब की अगर बात करें तो एक ये और एक ये, मतलब ये दोनों का यूज कर सकते हैं ज्यादातर कामों में, जिसमें सबसे बेस्ट वाला ये होता है, क्योंकि अब कहेंगे वजह क्या है, इंटरलॉकिंग बहुत अच्छी होती है। इंटरलॉकिंग का मतलब इनमें अंतर्गथन, अंतर्गथन का मतलब होता है ये मिलावे जब कंक्रीट में जाते हैं तो एक दूसरे में फंस करके कंक्रीट को एक अच्छा अच्छा स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। जबकि गोल वाले में वर्केबिलिटी अच्छी होती है, गोल वाले को ढालना वालना आसान है, लेकिन ये इंटरलॉक नहीं होता। आप तुम ही सोचो कई गोल चीजें हैं, उसको अगर बांधने की कोशिश करोगे आपस में नहीं बंधेगा, और वही दो चपटी चीजों को आपस में रस्सी से बांध दो तो जब सीमेंट दो गोल गिट्टियों को बांधने का प्रयास करेगा ना, और नदी नालों से नेचुरल जो मिलावा मिलता था, नदियों के तली का पत्थर निकालो एकदम गोल गोल होता है, चिकना चिकना, तो एकदम बेकार है। बात समझ रहे हैं, बांध ही नहीं पाएगा सीमेंट उनको सही से। तो इसका मतलब हुआ कि ये मिलावे के सारे हो गए, ये क्वेश्चन के रूप में हो गया, बाकी वो दोनों प्रकार ऐसे हो गए। तो ये सब मिलावे के बारे में भी हम लोग पढ़ रहे हैं। फिर देखो आंशिक मिलावा, उसके बाद फिर उसके बाद नुकीला, कहते हैं मिलावा, इस मिलावे के कण स्पष्ट किनारों वाले रुक्ष सतह वाला तो मिलावा रिक्तता अनुपात ये होता है। कह रहा है कि ये, ये सब समझाया है। कोणीय कणों का अंतर्गथन यानी इंटरलॉकिंग उत्तम होता है। बोला है कोणी यानी एंगुलर वालों का अंतर्गथन इंटरलॉकिंग उत्तम होता है, जिस कारण इनके बंध का विकास संतोषजनक, इस कारण उच्च सामर्थ्य वाली कंक्रीट में कोणी मिलावे को वरीयता दी जाती है, उच्च सामर्थ्य वाली कंक्रीट में। अब आ रहा है चपटी या पथरील मिलावा। एक चीज जान लीजिएगा, पहले पथरील कह देंगे कि पथरील मिलावा हमारे लिए सही नहीं, लेकिन पथरील कहेंगे किसको, एक चीज जान लीजिएगा, पथरील किसको कहते हैं। जब किसी एग्रीगेट में कुछ ऐसे कण पाए जाएं जो ऐसे पतले हों, लेकिन कैसे पतला माने इसको। अगर मान लीजिए किसी एग्रीगेट की औसत साइज कितनी है, औसत मतलब मान लीजिए एक एग्रीगेट है, उसको छन्नी से छाने छाने और एक छन्नी से वो छन गया ऊपर से, इस छन्नी की साइज कितनी है 20 mm, ठीक है ना। और इस छन्नी पर नीचे आया रुक गया, इससे छना जो वो इससे नीचे नहीं गया, यहीं पर रुक गया, और इसकी साइज मान लेते हैं कितनी है 15 mm। बात समझ, इसकी साइज कितनी है 15 mm। तो कहा जाएगा जो मिलावा, जो एग्रीगेट इससे छन के इस पे रुका, उसकी साइज होगी इसका इसका औसत, यानी 20 प्लस पंद्रह बटा दो, यानी कहेंगे ये होगा 17.5 mm का। बात समझ आ रही है ना? यानी जो एग्रीगेट इससे छना और इस पर रुका उसकी साइज होगी कितनी, मतलब एवरेज साइज 17.5 mm होगी। तो कहेंगे तो ठीक है, उसमें गिट्टियां जो होंगी औसतन 17.5 की हैं, लेकिन उसके अंदर वास्तव में अगर सोचेंगे तो 20 mm से लेके 15 mm तक की गिट्टियां हैं। तो फिर कुछ गिट्टियां उसमें चपटी पथरील है। पथरील कब कहेंगे, कितना पतला को पथरील कहेंगे, आ कितने पतले को इलोंगेटेड, इतना जान लीजिए। फ्लैकी वाला जो होता है ना, फ्लैकी वाला, इसके अलावा एक होता है इलोंगेटेड भी, इलोंगेटेड, इसका मतलब दोनों का समझिएगा। फ्लैकी पथरील होता है, एक लंबोतरा होता है, दोनों ही खराब होते हैं। एक चीज जान लीजिएगा, ऐसे कण, ध्यान समझिएगा, ऐसे कण जिनमें ऐसा हो कि जैसे औसत साइज कितनी है 17.5 ना, यदि कोई कण ये काफी पतला है ना, यानी काफी पतला है, इसकी मोटाई क्या होगी, बहुत कम होगी, इसकी मोटाई क्या होगी, बहुत कम होगी। तो ये मोटाई यदि इस औसत साइज के तीन बटे पांच से भी कम हो जाए, यानी 17.5 का तीन बटा पांच यदि लेंगे आप, ऐसे इसका तीन बटा पांच लेंगे तो कितना आएगा, इसका ढाई से काटिए इसको, सात तीन इक्कीस, साढ़े दस।
साढ़े दस एम एम, यानी इससे कम यदि हो जाए तो कहेंगे ये पतरिल है। यानी हम लोग चपटा या पतरिल मिलावा किसको कहेंगे? कहेंगे इसके अंतर्गत पतरिल व लंबोतरे कण आते हैं, यानी फ्लैकी या प्लस इलोंगेटेड दोनों आते हैं। इलोंगेटेड कब कहेंगे कि अरे यार ये बहुत लंबा है, इसका तीन बटे पांच से कम हुआ, साढ़े दस से कम हुआ तो कहेंगे कि पतला है, बहुत ज्यादा पतला हो गया। और इसी का, इसी साढ़े सत्रह के नौ बटे पांच से अधिक बड़ा हो जाए, यानी अगर सत्रह दशमलव पांच गुणा नौ दशमलव पांच आप करेंगे तो लगभग आएगा आपका दूना सत्रह, इकतीस दशमलव पांच, इकतीस दशमलव पांच एम एम से यदि क्या हो जाए, बड़ा हो जाए, तो कहेंगे कि ये लंबा हो गया, लंबोतरा हो गया। तो आपको यही चीज समझनी है कि ऐसे कण हमारे कंक्रीट के लिए ठीक नहीं है। और जब किसी कंक्रीट में इनकी मात्रा पंद्रह परसेंट से ज्यादा हो जाती है तो ऐसे कणों को, ऐसे ऐसे गिट्टी को हम रिजेक्ट कर देंगे कि गिट्टी हमारे लिए ठीक नहीं है। तो अभी तक जो समझे उसको समझिए ध्यान से। अब मैं डिटेल में जो लिखना है, देखिए बोला गया था ना कि उसके आधार पे उसके आधार पे कंक्रीट कितने टाइप की, तो आपने शेप के आधार पे देखा, सबसे पहला राउंडेड था, फिर सेमी राउंडेड था, फिर एंगुलर था, फिर चपटा था। चपटे वाले में बताया जब किसी कण की न्यूनतम माप यानी उसकी मोटाई उसकी औसत माप के तीन बटे पांच से कम हो जाए तो वह चपटा या पथरील कण। कण की औसत माप उन दोनों चालनी का औसत है जिससे जिस एक पर से कण निकल जाता है परंतु दूसरी पर रुक जाता है। देखिए ये पूरी बात यहां से समझाया हुआ है। देखिए बीस प्लस ये औसत माप हुई सत्रह दशमलव पांच कण का, आज मैं ही वही एग्जाम्पल लिया जरूर हूं, लेकिन आप कोई भी दो चालनी का सेट ले सकते हैं। ये बीस पंद्रह का लिया है, साढ़े सत्रह का तीन बटा पांच से कम है तो ये कहलाएगा क्या आपका पतला, और लंबोतरा वो कहा जाएगा जब इसकी लंबाई नौ बटा पांच से अधिक हो जाए तो ये लंबोतरा कहलाएगा। तो इतना जान लीजिएगा कि पथरील व लंबोतरे कणों की पहचान के लिए फ्लैकिनेस इंडेक्स व इलोंगेटेड इंडेक्स एक टेस्ट होता है लैब में, यदि आप कभी किए होंगे तो पता होगा। एक के जी गिट्टी लेके देखते हैं कितने लंबे वाले उसमें निकले, उनको अलग करो, पतले वाले, ये दोनों मिला के पंद्रह परसेंट से अधिक हो जाए तो हम लोग उस गिट्टी को रिजेक्ट कर देते हैं, ठीक है ना। तो क्योंकि लिखा है मिलावे में पथरील व लंबोतरे कण जितने अधिक होंगे कंक्रीट उतनी ही पोरस होगी यानी कमजोर हो जाएगी। अतः मिलावा में पथरील और लंबोतरे कणों का दस से पंद्रह परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए, पंद्रह से अधिक हुआ तो रिजेक्ट कर देंगे। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि कंक्रीट में मिलावे का वर्गीकरण कैसे हुआ। वर्गीकरण ही कर रहे थे, उसी में हमने कई चीजें क्लियर कर दी। एक चीज ध्यान रखो यार, तुम इसको एज ए क्वेश्चन मत समझो, केवल क्वेश्चन का आंसर तो उतना ही लिखना है जितना पूछा गया है, लेकिन जब तुम और चीजें जानते रहो, मान लो खाली अलग से क्वेश्चन यही दे दिया कि इलोंगेटेड एलोंगेटेड एग्रीगेट क्या होता है समझाइए, बस तो समझाना। इलोंगेटेड एग्रीगेट सुनते रहो, पूरी बातें कवर होंगी। इलोंगेटेड एग्रीगेट उस एग्रीगेट के कहेंगे जिसकी जिसकी अधिकतम माप उसके औसत माप के नौ बटे पांच से अधिक हो जाए, उसकी जो अधिकतम माप है यानी बड़ी वाली माप है औसत माप के नौ बटे पांच से अधिक हो तो ऐसे एग्रीगेट को एलोंगेटेड एग्रीगेट कहेंगे। इनकी मात्रा कंक्रीट में ज्यादा रहने पे कंक्रीट कमजोर हो जाती है, इस वजह से इनकी मात्रा 10 से 15% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इतनी बात आपको लिखनी पड़ेगी तब आपको पता चलेगा। तो ये सब घुमा फिरा के आएंगे तो आप करिएगा। आगे क्वेश्चन हमसे पूछा गया मिलावे से रिलेटेड ही अच्छा क्वेश्चन है, क्या रेत का सूक्ष्मता गुणांक कैसे ज्ञात किया जाता है, स्वयं का उदाहरण देकर समझाइए। देखिए स्वयं का उदाहरण का मतलब है कि कह रहा है कि अपना न्यूमेरिकल पूरा लगाओ जाकर के। इस बात को मैं यहाँ काट रहा हूं क्योंकि वो टाइम टेकिंग चीज है, वो सीखने वाली चीज है, मतलब मेन क्लास में समझने वाली। उम्मीद नहीं है कि ऐसा क्वेश्चन आएगा। क्यों? क्योंकि बच्चा कोई भी नहीं है जो आंकड़ा मान के अपने से समझाए सूक्ष्मता गुणांक को। आप एक चीज जान लीजिएगा कि सूक्ष्मता मापांक नापने के लिए एक सिंपल तरीका है। क्या तरीका है? पहली बात कि कोई भी गिट्टी आप जब लेते हैं ना, बहुत सारी गिट्टियां उसके अंदर होती हैं, तो सूक्ष्मता मापांक एक अंक होता है और वो अंक उन कणों की साइज को डिनोट करता है, समाव औसत साइज को कह सकते हैं। यानी सूक्ष्मता मापांक fineness modulus is a number which shows, which give some information about the size of the aggregate. यानी कह सकते हैं कि बड़ी गिट्टी रहेगी तो उसका साथ सूक्ष्मता मापांक ज्यादा होगा, छोटी गिट्टी का और कम होगा, और बालू का सूक्ष्मता मापांक और भी कम होगा। तो कैसे निकालें सूक्ष्मता मापांक, कैसे किसी गिट्टी का सूक्ष्मता मापांक निकालें, तो उसके लिए बहुत सरल तरीका है। कैसा तरीका है? उसके लिए हम लोग चालनी विश्लेषण करते हैं। यानी पूछा जाए सूक्ष्मता मापांक निकालने के लिए, फाइननेस मॉडुलस निकालने के लिए आप कौन सा टेस्ट करते हैं, तो आप करते हैं चालनी विश्लेषण, यानी इसको बोलते हैं सीव एनालिसिस। क्या बोलते हैं? सीव एनालिसिस करते हैं। बात समझ में आ रही है? यानी सीव एनालिसिस है क्या, पहले ये समझ लीजिए। तो सीव एनालिसिस में मानक चालनियों का सेट होता है, सबसे एग्रीगेट को छाना जाता है और छानने पे कुछ बचेंगी, कुछ बचेंगी, कुछ बचेंगी, कुछ बचेंगी, सबका प्रतिशत लेते हैं। प्रतिशत का मतलब इस वाले पर कितना बचा 20%, नीचे वाले पे कितना 10%। जैसे मान लो एक केजी गिट्टी लेके छाने, ठीक, एक केजी में से 100 ग्राम बच गया ऊपर वाली चालनी पे, फिर नीचे वाली पे भी 100 ग्राम, फिर उसके नीचे वाली पे 200 ग्राम। तो एक बात बताओ, जरा ध्यान से सुनना इस बात को, ऊपर वाले कितना बचा 100 ग्राम, नीचे वाले पे कितना है 100। तो हम पूछे नीचे वाले पर कुल कितना बचा, तो तुम कहोगे 200। क्यों? क्योंकि ये ऊपर वाला नहीं होता ना, तो जो ऊपर वाली चालनी पे रुका है वो नीचे वाले पे भी रुकता है। क्यों? क्योंकि ऊपर वाली चालनी का होल बड़ा होता है, नीचे वाली का उससे छोटा, नीचे वाली का उससे छोटा, नीचे वाली का उससे छोटा। तो इस हिसाब से जो जो मिलावा ऊपर वाली पे रुकता है वो नीचे वाली पे अपने आप रुकेगा। तो कहने का मतलब इस पर तो रुके दस प्रतिशत, लेकिन इस पर भले दस प्रतिशत दिख रहा है लेकिन ऊपर वाला जुड़ जाएगा, बीस परसेंट रुका। नीचे वाले पे यदि दो सौ, मान लो दो सौ ग्राम रुका तो कहोगे इस पर तो बीस परसेंट, जी नहीं, इस पर का बीस परसेंट ऊपर के दोनों इस पर रुके। इसको कहते हैं कम्युलेटिव परसेंट। कम्युलेटिव परसेंट का मतलब होता है सूक्ष्मता मापांक कैसे निकलेगा, आप इसका दस प्रतिशत रुका, इस पर बीस प्रतिशत, इस पर ऊपर का सब मिला के चालीस प्रतिशत, इस पर नीचे वाले पे कुल मिला के इतना प्रतिशत। तो ये जो कम्युलेटिव परसेंटेज आ रहा है, यानी इसका जो, अभी सुनते जाओ मैं बताता हूं क्या करना है, चुपचाप सुनो। कह रहे हो भले सर समझ में तो आ रहा है लेकिन लिख नहीं पाएंगे, चुपचाप सुनो पहले जो कह रहा हूं। इन सारे कम्युलेटिव परसेंटेज को आपस में जब जोड़ोगे ना तो आएगा 500, 600, 700 कुछ भी आ सकता है। और करने के बाद उनको 100 से भाग दो दोगे तो जो संख्या आती है उसी को कहते हैं फाइननेस मॉडुलस। जरा देखो तो आंसर क्या दिया गया है, जरा देखो तो पूरा गया सूक्ष्मता मापांक कैसे ज्ञात किया था। पहली बात सूक्ष्मता मापांक क्या है ये बताया गया। कई बार क्वेश्चन को ऐसे बदल के पूछेगा कि सूक्ष्मता मापांक क्या है समझाइए। सूक्ष्मता मापांक एक संख्यात्मक मान है, एक नंबर है जो संपूर्ण मिलावे के कणों के औसत माप को दर्शाता है। मिलावा जिस कदर मोटा होगा उसका सूक्ष्मता मापांक उसी क्रम में अधिक होगा। जब सूक्ष्मता मापांक का निम्न मान यानी कम माप मिलावे का मिले तो वो महीनपन को बताता है। ये बात मैंने शुरू में ही बोली थी, बड़ी गिट्टी का ज्यादा बालू का कम। मिलावे का श्रेणीकरण के आधार पर उपयुक्तता निर्धारण कठिन पड़ता है। प्रोफेसर अब्राम ने इसके लिए एक प्राचार्य सूक्ष्मता मापांक सुझाया। मिलावे को मानक चालनियों के सेट पर छानने से प्रत्येक चालनी पर रुके हुए मिलावे के संचित प्रतिशत कम्युलेटिव परसेंटेज के जोड़ को 100 से भाग देने पर जो संख्या आती है वही मिलावे का सूक्ष्मता मापांक कहलाती है। इसे चालनी विश्लेषण भी कहते हैं। बता दिए पूरा जो बोले हैं हम उसको थोड़ा डिटेल में बोले हैं। ये बता दिया है कि मिलावे को मानक चालनियों के सेट से छानने पर उसके संचित प्रतिशत के योग को 100 से भाग देने पर जो संख्या आएगी। अब भैया हम तुमको भाग देकर के दिखाए हैं मेन क्लास में, जो मुख्य क्लास है, जो डिटेल वाली क्लास है, पेड वाली। यूट्यूब पे देखो मेरी फ्री क्लासेस कम होती हैं, ज़्यादातर पेड ही होती हैं, ठीक है। इसीलिए मेरे यूट्यूब पर ऑडियंस भी कम रहती है, बहुत ज़्यादा लोग नहीं, क्योंकि मैं फ्री कम पढ़ाता हूँ, ज़्यादातर पैसा लेता हूँ मैं, ठीक है। लेकिन इतना भी नहीं, पास कराने भर का हमेशा मटेरियल दिया हूँ कि बच्चा कोई फेल ना हो, जिसके पास पैसा नहीं भाई वो उतना भी पढ़े। थोड़ा पैसा इसलिए ले लेते हैं कि गरीब है हम लोग भी, काम चलता रहे हम लोग का भी, ठीक है। तो ये काम होता है। तो इतना ही लिखना है जो मैंने तुमको बताया। सूक्ष्मता मापांक मिलावे के किसी विशेष श्रेणीकरण का सूचक नहीं है। सूक्ष्मता मापांक केवल ये बताता है कि किसी मिलावे में कितना मतलब जो ज्यादा सूक्ष्मता मापांक बड़े कणों को और छोटा छोटे कणों को कम। जैसे जनरली बालू के लिए सूक्ष्मता मापांक जो लिया जाता है महीन के लिए, वो कितना लिया जाता है, तो देखो यह मान महीन मिलावे के लिए दो से साढ़े तीन, यानी बालू के लिए लगभग दो से साढ़े तीन, जबकि गिट्टी के लिए छह से साढ़े आठ लिया जाता है। यदि दोनों को मिक्स कर दिया जाए तो लगभग कितना हो जाएगा, चार से छह तक लगभग, अगर दोनों को मिक्स कर दिया जाए, ठीक है ना, तब का सूक्ष्मता मापांक है। अब अगला क्वेश्चन क्या कहता है, मिलावे की ग्रेडिंग से आप क्या समझते हैं। देखो अभी तक जितना क्वेश्चन आया सब मिलावा मिलावा मिलावा, सीमेंट का क्वेश्चन ही नहीं आ रहा है, क्योंकि मैंने आपको रीजन बताया, सीमेंट आपको ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है। अब यहां पर देखिएगा मिलावे की ग्रेडिंग से आप क्या समझते हैं, मिलावे की श्रेणीकरण। देखो जनरली जो एग्रीगेट होता है ना वो आपस में क्या होता है, बंधा होता है, अगर एक साथ देखोगे तो बंधा रहता है, तो जब बंधेगा तो देखो गैप बीच बीच में बनता है, अगर गिट्टी को लो तो तुम बीच बीच में गैप बनता है। अगर हम लोग सभी मिलावे, जैसे एक गिट्टी है उसमें सब बीस बीस एम एम की ले लें, सब बीस बीस एम एम की, तो ना बीस एम एम बीस एम एम बीस एम एम, तो बीच में गैप बनेगा, कुछ छोटा भी रहता तो उसके अंदर भर जाता है गैप के अंदर, फिर उसके गैप के अंदर और छोटा। तो देखो ग्रेडिंग में हम लोग ये चाहते हैं कि लगभग हर माप के मिलावे कंक्रीट के अंदर उपलब्ध हो। बात समझ आ रही है? इससे होगा क्या कि कंक्रीट अधिक डेंस बनेगी, यानी सघन बनेगी, और उससे कंक्रीट मजबूत होगी। यदि सभी माप के कण एक, मतलब सभी माप के कण उपलब्ध रहेंगे छोटे से बड़े, तो अच्छी कंक्रीट बनेगी। लेकिन अगर एक ही माप के कण सभी रहे तो कंक्रीट की क्वालिटी और स्ट्रेंथ प्रभावित होगी। तो ग्रेडिंग का मतलब होता है कंक्रीट में सभी माप के कणों का उपयुक्तता करना, उनको सभी माप के कणों का उपलब्ध कराना, इसको कहते हैं ग्रेडिंग करना। अब एक चीज यहाँ पर ध्यान से बताइएगा, क्या मैं पूछना चाह रहा हूँ, क्या ये सबसे सही था? तो आगे चल के ऐसा देखा गया, ये था सामान्य। देखो ग्रेडिंग का मतलब ग्रेडिंग भी दो तरीके से की गई, एक ग्रेडिंग था जनरल ग्रेडिंग यानी ऑर्डिनरी ग्रेडिंग, दूसरा था गैप ग्रेडिंग। अब इन दोनों को मतलब ये हो सकता है इसमें मिले ना मिले, लेकिन तुम सुने रहो ताकि एग्जाम टाइम अगर ये वीडियो देख रहे हो तो स्टक करके कर लो। देखो एक सामान्य वर्गीकरण क्या होता है, यानी जनरल ग्रेडिंग क्या होती है। अगर मैं लाइव क्लास में होता तो मैं तुमसे बात करता रहता, थोड़ा समय लगता उसमें, तो लाइव क्लास में इसीलिए नहीं लेता हूँ जनरली, क्योंकि तुमसे मिल के बात करूँगा, समय जाएगा। जितना कंटेंट मैं दो घंटे में यहाँ दूंगा ना, उतना तुम लाइव क्लास में साढ़े पाँच से छः घंटे लगते हैं। मैं दोनों लेके देख चुका हूँ, तो थोड़ा बात तुमसे बीच बीच में मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि तुम बोर ना हो। अब उसमें तो हाय हेलो में टाइम जाता है लाइव क्लास में, लेकिन यहाँ पर क्या है, हम हैं तुम हो, एक तरफा बात हो रही है, ठीक है। लेकिन एक काम करो, अच्छे अच्छे कमेंट्स डालना, उससे मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ध्यान से, तो मैं ये कह रहा हूँ कि आपने ग्रेडिंग करी तो आप सभी माप के मिलावों को यदि ला दिए तो उसको बोलेंगे जनरल ग्रेडिंग। लेकिन देखा गया ना कि जब बड़ी गिट्टी के अंदर छोटी गिट्टी, छोटी के अंदर और छोटी, छोटी के अंदर और छोटी गिट्टी जब आ जाए, ऐसे में ये इतना डेंस हो गया ग्रेडिंग करने के चक्कर में कि पता चले गैप में सीमेंट नहीं घुस पा रहा है, सीमेंट के पार्टिकल तक नहीं घुस पा रहे हैं, खाली पानी जा रहा है, कंक्रीट और कमजोर हो गई। क्योंकि कितना भी तुम सघन कर लो गिट्टी को, उसके अंदर सीमेंट तो पहुंचना चाहिए, घोले नहीं पहुंच पाया सीमेंट का। इस वजह से गैप ग्रेडिंग ज्यादा प्रीफर की गई। गैप ग्रेडिंग क्या था, तो गैप ग्रेडिंग में किया क्या गया, ऐसे करते आते बड़ा कण फिर छोटा कण फिर छोटा कण फिर उससे छोटा वाला गायब, फिर छोटा फिर छोटा, मतलब बीच बीच में कुछ माप के कणों को छोड़ दिया गया, तो उसको बोला गया गैप ग्रेडिंग। तो पहली बात कि श्रेणीकरण क्या होता है, कितने तरह का होता है, मैंने दोनों चीजें आपको बताई। श्रेणीकरण का मतलब भी बताया और दो तरह का, एक ऑर्डिनरी ग्रेडिंग या जनरल ग्रेडिंग, दूसरा जो होता है वो गैप ग्रेडिंग। अब इनको पढ़ते हैं, इन्होंने क्या कहा, बोला है क्वेश्चन में कि मिलावे की ग्रेडिंग से आप क्या समझते हैं। तो पहले उच्च सामर्थ्य कंक्रीट तैयार करने के लिए अच्छे सीमेंट के साथ साथ उपयुक्त मिलावे मोटे माइन का प्रयोग करना होता है। मिलावा सामान्यतः भिन्न भिन्न मापों का होता है। यदि मिलावे के सभी कण एक ही माप के हैं, पढ़ो जो मैं बोला हूं, तो ऐसे मिलावे का रिक्तता अनुपात अधिक हो जाता है, वाइट्स बढ़ जाते हैं, जबकि भिन्न भिन्न मापों के रिक्तता अनुपात अधिक होता है, जबकि भिन्न भिन्न माप के कणों वाले मिलावे का रिक्तता अनुपात कम होता है। मिलावे का रिक्तता अनुपात जितना कम होगा उस मिलावे से बनी कंक्रीट उतनी ही सघन, सामर्थ्यवान, मितव्ययी या उत्तम गुणों वाली होगी। ये बताया इन्होंने इसके बारे में, ठीक है। मिलावे में विभिन्न माप के कणों का उपयुक्त अनुपात मिलावे का श्रेणीकरण कहलाता है। श्रेणीकरण क्या है? विभिन्न माप के कणों का अनुपात बनाना, सब माप के हों, उसको कहते हैं श्रेणी करना। श्रेणीकरण का सिद्धांत है कि मिलावे में विभिन्न कणों की उपस्थिति इस प्रकार होनी चाहिए ताकि बड़े कणों की रिक्तियों में छोटे कण और छोटे कणों की रिक्तियों में महीन कण भर जाएं और कंक्रीट सघन बन जाए। उत्तम प्रकार की श्रेणीकृत मिलावा ठोस सघन कंक्रीट बनाता है। ऐसे मिलावे में महीन मिलावा और सीमेंट की मात्रा कम डालनी पड़ती है। अच्छी कंक्रीट बनाने के लिए ये सब ये सब पूरा बता दिया। इसने इतनी ही बात बताई कि श्रेणीकरण क्या होता है, लेकिन मैं आपको बता दूं यहाँ पे ध्यान से कि इसने टाइप्स ऑफ ग्रेडिंग नहीं बताया है, मैं उसको बता दिया हूं। एक होता है जनरल ग्रेडिंग, जनरल ग्रेडिंग जो इसने बताया ना वो जनरल ग्रेडिंग बताया है। जनरल ग्रेडिंग कभी ये पूछ दे तो बताइएगा। दूसरा होता है गैप ग्रेडिंग। बस दोनों में एक ही लाइन लिखिएगा कि जनरल ग्रेडिंग में सभी माप के कणों का अनुपात लगाया जाता है, जबकि ग्रेडिंग गैप ग्रेडिंग में कुछ माप के कणों को छोड़ दिया जाता है, कुछ माप के कणों को छोड़ दिया जाता है क्योंकि अत्यधिक सघनता की वजह से ऐसा देखा गया कि सीमेंट का घोल ही टच में नहीं आ पा रहा था। तो ये था आपका श्रेणीकृत। ये सब चीजें थी मिलावे के बारे में। मैंने बोला सीमेंट से क्वेश्चन बनने के चांस कम है, लेकिन एक चीज बचा क्या, वाटर, पानी। पानी बहुत इजी है, सिंपल चीज है।
पानी के बारे में बस इतनी बातें, अगर इतना ही पूछ दे कि प्रयोग किए जाने वाले पानी के गुणों को बताइए, यही पूछ सकता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। तो यार पानी तो हम लोग कहीं से चालू करके डालते हैं, जी नहीं, कुछ मानक बनाए गए हैं और उन मानकों को यदि आप याद कर पाए तो कर लीजिए। बोला गया है कि जो पानी तुम प्रयोग करोगे ना उसके अंदर कुछ खास चीजें, जैसे क्या, मिलावट के नाम पे पानी के अंदर कार्बनिक पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ क्या होते हैं, अब मैं ये बताने चलूंगा तो अभी तुमको अभी मिलना है हमसे, अभी सॉइल पढ़ना है, अभी ट्रिपल डब्ल्यू ई पढ़ना है, ये सब पढ़ोगे तब तुमको पता चलेगा कि ऑर्गेनिक पदार्थ आगे चल के हमारे लिए दिक्कत होने लगे। जो बच्चे इंटरमीडिएट में अच्छा पढ़े होंगे वो ये जानते होंगे कि organic matters are the matters which are made by organs, यानी कुछ पेड़ पौधों की जड़ें, पत्तियों, तने से, जानवरों के हड्डियों से, इन सब से जो सड़ने गलने वाली चीजें हैं उनको ऑर्गेनिक कहते हैं। जो छिलके विलके हैं किसी चीज के उनको बोलते हैं ऑर्गेनिक। तो वो 200 मिलीग्राम पर लीटर, यानी एक लीटर पानी में 200 मिलीग्राम से ज्यादा नहीं होने चाहिए। एक ऐसा पानी जिसमें कार्बनिक अशुद्धियां इतनी से ज्यादा है वो ठीक नहीं है कंक्रीटिंग के लिए। अकार्बनिक 3000 से ज्यादा, सल्फेट 500 मिलीग्राम, क्लोराइड 2000, प्रबलित के लिए 1000 और सस्पेंडेड, टोटल सस्पेंडेड जो मटेरियल्स हैं वो 2000। पानी में खास बात है पीएच वैल्यू 6 से 8 के बीच होना, यानी पानी जो बनेगा हम लोग का कंक्रीट बनाने के लिए उसका पीएच वैल्यू 6 से 8 के बीच होना चाहिए। क्लियर है पूरी बात? ये पानी के गुण थे, इनको देखो याद ही करना पड़ेगा, कोई रास्ता नहीं है। अब ये सब मिलीग्राम पर लीटर की जगह तुम पीपीएम भी यूज कर सकते हो। मिलीग्राम पर लीटर एक यूनिट है, एक लीटर में कितना मिलीग्राम या मिलीलीटर, उसके जगह पर तुम पीपीएम पार्ट्स पर मिलियन भी यूज कर सकते हो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो पानी इस क्वालिटी का होना चाहिए। तो हमने मिलावे और पानी दोनों की क्वालिटी पर बात कर लिया। सीमेंट की क्वालिटी पे क्यों बात नहीं कर रहा हूं, ऑलरेडी हैव डिस्कस्ड। अब हम लोग चलते हैं अगला चैप्टर जिसको बोलते हैं जल सीमेंट अनुपात। जल सीमेंट अनुपात क्या होता है, सबसे पहले तो क्वेश्चन भी यही बनता है। देखो कहीं भी तुम कंक्रीट बनाने जाते हो, मैंने बोला कि कंक्रीट बनाते समय कुछ टेक्निकलिटी का ध्यान रखना पड़ता है। जल सीमेंट अनुपात को कहते हैं डब्ल्यू सी रेशियो, यानी वाटर सीमेंट रेशियो, ठीक है। अब वाटर सीमेंट रेशियो का यहाँ पर क्या मतलब है, तो एक चीज जानिएगा, किसी कंक्रीट में पानी कितना लीटर है और सीमेंट कितना लीटर है, या केजी बल्कि सीमेंट को कहिए, इन दोनों के भारों के अनुपात को, आयतन नहीं, आयतन नहीं, वेट, वेट, पानी अगर केजी में ले रहे हैं, सीमेंट भी केजी में, तो दोनों के भारों के या उनके जो वेट है उनके अनुपात को बोलते हैं वाटर एंड सीमेंट रेशियो। यानी कि पानी और सीमेंट के आयतन के अनुपात को, जी नहीं, इनके भारों को अनुपात को बोलते हैं water cement ratio. Water cement ratio का स्ट्रेंथ पर बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ता है। पानी अगर ज्यादा डाल दिया जाए ना कंक्रीट के अंदर, यानी वाटर सीमेंट रेशियो बढ़ा दिया जाए, वाटर बढ़ेगा, सीमेंट उसकी सीमेंट की तुलना में वाटर बढ़ रहा है, तो डब्ल्यू बाई सी से वाटर हमेशा बढ़ेगा, तो वाटर सीमेंट रेशियो भी बढ़ेगा। इसका मतलब हुआ वाटर सीमेंट रेशियो जब बढ़ता है ना तो कंक्रीट गीला हो जाएगा।
एक चीज जान लो, गीला कंक्रीट बुरा होता है, उसमें से जब पानी बाद में गायब होगा ना तो उसमें क्या बना देगा, वो कंक्रीट को कमजोर बना देगा। कंक्रीट को सूखा सूखा रखो, बशर्ते इतना गीला जरूर कर दो कि सीमेंट के जो हाइड्रेशन की क्रिया है वो कंप्लीट हो जाए। क्लियर है पूरी बात? यानी हम लोग अच्छे तरीके से यदि बात करें तो कहेंगे क्या, पहले क्वेश्चन ही देखो ना सीधे क्या समझाया गया, क्या पूछा गया। जल सीमेंट अनुपात के नियम की संक्षेप में व्याख्या करें तथा उन परिस्थितियों को बताएं जिनमें यह नियम वैध है। ये कब कब पूछा गया, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लंबे समय तक पूछा जा रहा है और पूरी प्रोबेबिलिटी है ऐसे क्वेश्चन की। तो पहली बात, जल सीमेंट अनुपात क्या होता है? कंक्रीट में प्रयुक्त जल व सीमेंट का अनुपात। जल सीमेंट अनुपात ये लिखा नहीं, कंक्रीट में प्रयुक्त जल व सीमेंट के, के भारों का अनुपात। जब तुम थोड़ा टेक्निकल होते जाओगे, जब थोड़ा कंपटीशन पढ़ोगे, तो बड़ा बुरा तरीके से जेई में पूछता है क्वेश्चन। जेई में बार बार पूछेगा कि <clears throat> water cement ratio is the ratio of, और नीचे ऑप्शन देगा, बोल water cement ratio is the ratio of, नीचे ऑप्शन दे देगा। क्या ऑप्शन देगा? Weight of cement to the weight of water, weight of water to the weight of cement, volume of water to the volume of cement और volume of cement to the volume of water. चारों ऑप्शन एक ही जैसे लगेंगे। जैसे बचपन में रवीना टंडन और ट्विंकल खन्ना एक ही जैसी लगती थी, वैसा ही ये भी लगेंगे, तो फिर कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि आप यहीं से थोड़ा सा जानिए, बाकी बार बार इसने नहीं लिखा क्योंकि जानते हैं डिप्लोमा में उतना इन चीजों पर फोकस नहीं होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ फार्मूले में लिखा है जल सीमेंट अनुपात में कंक्रीट में प्रयुक्त जल का भार और कंक्रीट में प्रयुक्त सीमेंट का भार। ये नहीं कि तो एक बॉटल सीमेंट और एक बॉटल पानी ना, तौलिए, भारों का अनुपात, ठीक है ना। अब इससे भार का मैंने बोला कि ये सही नहीं है। अगर हम कहें कि जल सीमेंट अनुपात 0.6 है, सपोज करिए हमने बोल दिया 0.6 है जल सीमेंट अनुपात, इसका मतलब जानते हैं क्या है कि उसमें 60 लीटर पानी और 100 लीटर क्या है <clears throat> आपका सीमेंट है, या सौ सौ साठ के जी पानी और 100 के जी सीमेंट है, तो इस वजह से 0.6 हुआ है। अगर ये 50 होगा तो ये 30 होगा, मतलब अनुपात 0.3 आपका आना चाहिए। बात समझ आ रही है? यानी कहने का मतलब बहुत सीधा सीधा है क्या यहाँ पे कि ये होता है जल सीमेंट। इनका असर क्या पड़ता है, जैसे जैसे वाटर सीमेंट रेशियो बढ़ता है, यानी पानी की मात्रा बढ़ती है सीमेंट के अंदर। देखो अभी मैं कम बोल रहा हूँ, वाटर सीमेंट रेशियो का बढ़ना, पानी की मात्रा बढ़ना तुमको अभी समान ही मानना है, लेकिन इस पर कहानी बड़ी लंबी है। जेल स्पेस रेशियो फलनवा डिमकनवा बहुत सारी चीज है, बवाला है पूरा, तो वो सब जेई की क्लास में, ठीक है ना। हाँ, तो अभी के लिए मैं बार बार यही कहता हूँ, जैसे ये मैं क्यों बोलता हूँ जानते हो दोस्त, मुझे थोड़ा तकलीफ होता है। कई बच्चे ऐसा बोलते हैं कि सर आप ये नहीं बताए, तो मुझे मत जांचो, जब टीचर हल, जैसे मैंने मेरा पहला साल जब था मैं पढ़ाना शुरू किया था, तो कोई बच्चा आया कुछ पूछा, मेरा मन हुआ इसको ऐसे बताएं, इतना बढ़िया बताएं, खूब बढ़िया से बताते थे। नए टीचर अक्सर ऐसा करते हैं। पुराना टीचर जब समझदार हो जाता है तो वो ये जान जाता है कि इस बच्चे को यदि मैं ज़्यादा बताया तो ये मिसगाइड होगा, इसका नंबर कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये वो देखो अच्छी चीज़ें मैं बताऊंगा दिमाग में भर जाएंगी, तुम जाओगे छाप दोगे। टीचर वो चीज़ खुद नहीं जानता है। मैं बुराई नहीं कर रहा हूं, लेकिन जो कई बार ऐसे टीचर भी होते हैं जो खुद ही उससे ऊपर का नॉलेज नहीं रखते हैं, फिर क्या होगा तुम बताओ, तब तो हालत खराब हो जाएगी। इसलिए मैं कह रहा हूं बहुत जरूरी है ये समझना कि कहाँ कितना लिखना है। कई बच्चे आपको ऐसे मिलेंगे पढ़ने में अच्छे होते हैं, नंबर नहीं आता है, कारण यही होता है। तो मैं समझाता हूं कि देखो जो एग्जाम हो उसी के अकॉर्डिंग तुम लिखो, उसी के अकॉर्डिंग जानो। फिर नॉलेज एक समय आएगा ना जब खाली नॉलेज लेना रहेगा, तब कोई रोक टोक नहीं रहेगी। अभी बांध के बांध के चलो, ठीक है। तो ये था आपका कि असर क्या पड़ता है, उल्टा असर, वाटर सीमेंट रेशियो बढ़ेगा, सामर्थ्य घटती है। कंक्रीट की सामर्थ्य क्या होती है, घटती है। एक चीज जान लीजिएगा, यहां पर कंक्रीट की संपीड़न सामर्थ्य का जल सीमेंट अनुपात से रिलेशन दिया है कि स्ट्रेंथ जो होती है वो 948 divided by 7 to the power x। ये प्रोफेसर अब्राम थे, इन्होंने देखा कि कंक्रीट में सामर्थ्य, जैसे यहाँ पर हमने लिखा है इसका वाटर सीमेंट रेशियो, अगर ग्राफ खींचूं और यहाँ पर मैं क्या बना दूं इसकी स्ट्रेंथ, तो शुरू में तो स्ट्रेंथ बढ़ी और फिर उसके बाद अचानक स्ट्रेंथ क्या हुई, घटने लगी। उन्होंने ऐसा देखा कि सबसे अधिक स्ट्रेंथ जो मिली इस पॉइंट पर, स्ट्रेंथ सबसे आई है ना, स्ट्रेंथ बढ़ रही है, अचानक फिर डाउन हुई, यानी इस कर्व पे सबसे ऊंचाई पर जो स्ट्रेंथ यहाँ पर मिली वो मिली किस वाटर सीमेंट रेशियो पे, लगभग 0.38। किताबों में आपको कई बार 0.4 भी मिलेगा, दोनों बात सही है, ठीक है। यानी 0.4 या 0.38 वाटर सीमेंट रेशियो पे देखा गया कि सबसे अच्छा हाइड्रेशन हुआ। असल में 0.38 कहां से आया है, तो तेईस पर अड़तीस परसेंट टोटल लगा पानी, उसमें से 23 परसेंट उसके हाइड्रेशन के लिए और बाकी 15 परसेंट जो है जेल फॉर्मेशन के लिए ये पानी लगता है। तो ऐसा देखा उन्होंने कि वाटर सीमेंट रेशियो एक लिमिट, देखो इतना पानी कम डाल दो कि सीमेंट ना मिक्स हो तो गड़बड़ है, अगर इतना पानी भी डाल दो कि बहने लगे तब भी गड़बड़ है। यानी ये था ये रेशियो। कुछ बच्चों को मैं आपको हल्का सा बता दूं यहाँ पे, यानी सीमेंट और <clears throat> पानी, सॉरी पानी और सीमेंट का अनुपात यदि 0.4 होता है तो स्ट्रेंथ बहुत अच्छी आती है। ये आपको जानना है, अभी थ्योरेटिकल बात हो रही है, अभी प्रैक्टिकल बात पर नहीं पहुंचे, थ्योरेटिकल बात यह है। अभी कुछ पानी मिलावे के स्नेहन में जाएगा उसकी बात मैं अभी नहीं कर रहा हूं, उस पर कभी और चर्चा करेंगे जब और डिटेल में आगे की क्लासेस में कभी मिले तो। अभी के लिए जानना है कि प्रोफेसर अब्राम ने कहा कि जल सीमेंट अनुपात का उल्टा असर पड़ता है किस पर, सीमेंट की आ, उसकी स्ट्रेंथ पर। यानी स्ट्रेंथ जैसे जैसे जल सीमेंट अनुपात बढ़ता है सीमेंट की स्ट्रेंथ घटती है, क्योंकि अगर इसको ठीक से लिखेंगे तो स्ट्रेंथ बराबर होता है 948 divided by seven to the power x. X का बढ़ता वैल्यू स्ट्रेंथ को घटाता है, एक्स की बढ़ती वैल्यू स्ट्रेंथ को घटाती है, हर समय के लिए नहीं, एक एक लिमिट के बाद, शुरू में बढ़ाता है उसके बाद घटाता है। क्लियर है ना पूरा बात यहाँ पे? तो इस समीकरण से स्पष्ट होता है कि ठीक ठीक प्रकार से संघनित कंक्रीट की सामर्थ्य जल सीमेंट अनुपात के बढ़ने से घटती है, वो घटने से बढ़ती है, यानी सामर्थ्य जल सीमेंट अनुपात को घटाने से बढ़ती है, घटती है, ये सब चीजें। अब जल सीमेंट अनुपात के लिए वैध नियम वगैरह है वो आपको नहीं रखने, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये बताया गया है कि अनुपात के नियम कब जल सीमेंट अनुपात के नियम का पुष्टि होगा, तो कहेंगे सीमेंट कंक्रीट में अवयवों की उत्तमता समान हो, परीक्षण की परिस्थितियां समान हो, कंक्रीट की सुगठितता सुकार्यता सीमा में हो। यानी ये नियम तभी लागू है जब कंक्रीट सुकर हो, सुकर मतलब होता है वर्केबल हो, कम से कम भिन गई हो, तभी ऐसा होगा। पता चले इतना कम पानी डाल दी मिक्सा नहीं हो पाया। सर जल सीमेंट अनुपात बढ़ाने से तो स्ट्रेंथ घटता है, काम करे पानी ना डालें, पानी तो नुकसान कर रहा है, पानी ना डालो, तो हाइड्रेशन ना हो, तो वो सुकार्यता तक बनी रहे, उसके बाद का काम है ये सब, ठीक है। आगे कह रहा अगला क्वेश्चन हम लोगों से, सीमेंट के जलयोजन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। सीमेंट के जलयोजन पर, जब सीमेंट में पानी मिलाया जाता है ना, तो जो क्रिया वो करता है पानी से उसको बोलते हैं सीमेंट का जलयोजन, ठीक है ना, हाइड्रेशन ऑफ सीमेंट कहते हैं। कैसे काम करता है टिप्पणी, मैंने सीमेंट का बस एक ही क्वेश्चन लिया है यही, ठीक है, इसलिए लिया है क्योंकि इंपॉर्टेंट है भाई, कंक्रीटिंग में भी इंपॉर्टेंट है, इस वजह से मैंने इसको ले लिया है, ठीक है ना। सीमेंट में पानी मिलाए जाने पर जो लुगदी बनती है वह कुछ देर में फूल कर मकड़ी के जाले की भांति मिलावे के कणों को ढांप लेती है और कठोर होकर कंक्रीट को सामर्थ्य प्रदान करती है। देखो सीधी सी बात है, कंक्रीट में जब सीमेंट में पानी मिलाया जाएगा ना तो वो जेल बनता है, और जेल क्या करता है, <clears throat> एक पेस्ट में कन्वर्ट होता है। कुछ देर बाद कुछ देर बाद जब इसका पानी मिलाने के आधे घंटे बाद इसका फाइन इनिशियल सेटिंग टाइम शुरू होता है, प्रारंभिक जमाव काल, और जैसे जैसे ये बढ़ता जाता है प्रारंभिक जमाव काल, कंक्रीट सेट होती जाती है। सेट होते होते 10 घंटे तक ये सेट होती है, और उसके बाद सेट होने का मतलब अपनी जगह पे जम जाना, और उसके बाद ये होने लगती है मजबूत। बात समझ आ रही ना? जैसे बच्चा पैदा होता है तो शुरू में तो पैर जमीन पर रख ही नहीं पाता है, शुरुआत उसके पैर में ताकत भी नहीं होती और वो जमीन पर रख भी नहीं पाता है, और जैसे ही वो पैर जमीन पर रखना शुरू कर देता है तो फिर वो दौड़ेगा और पैर में मजबूती आने लगेगी। इन जस्ट the same way पहले कंक्रीट अपने आप को सेट करती है, उसके बाद वो हार्ड होना शुरू होती है, ठीक है ना। लुगदी में जितना पानी कम होगा जेल उतना ही सघन बनेगी, लेकिन कंक्रीट सुकर बनी रहनी चाहिए और कंक्रीट की सामर्थ्य, ये सब पूरा बताया है। यहाँ पर बोला गया है, देखो एक चीज ध्यान देना, संतोषजनक परिणाम के लिए सीमेंट में इसके भार का 0.4% पानी मिलाना पर्याप्त रहता है। यहाँ पर एक चीज गलत लिखी गई है, मैं बता रहा हूँ, क्या छापने वाले ऐसे उल्टा सीधा, 0.4 ही लिखो, परसेंट नहीं।
पॉइंट फोर लिखो या लिखो चालीस परसेंट, पॉइंट फोर को ही चालीस परसेंट बोलेंगे। तो इसके भार का पॉइंट फोर पानी मिलाना पर्याप्त रहता है या चालीस परसेंट पानी मिलाना पर्याप्त रहता है। साधारण तापक्रम पर 28 दिन में जलयोजन की क्रिया लगभग 90 परसेंट पूरी हो जाती है। अतः कंक्रीट की प्रयोगशाला में 28 दिन की सामर्थ्य ज्ञात की जाती है। सात दिन में 28 दिन की सामर्थ्य का लगभग पैंसठ परसेंट मान प्राप्त हो जाता है। ये सब चीजें मैंने सीमेंट वाले टॉपिक में आपको ऑलरेडी पढ़ा रखा है, फिर भी मैंने ले लिया कि चलो पानी मिलाने पे क्या क्या होता है वो सब मैंने आपको बता दिया। और यहाँ पर इसमें लिखा हुआ भी ये सारा पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं ऐप से, या फिर ना दिक्कत आ रही हो ऐप पे तो आप डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से, ठीक है। अगला हमसे चैप्टर जो है वो है कंक्रीट के प्रॉपर्टीज, यानी उसके अभिलक्षण। कंक्रीट के अभिलक्षण, अभिलक्षण क्या होते हैं? कंक्रीट अब तुम बना रहे थे ना, तुमने कंक्रीट का समझा कि कंक्रीट क्या है, परिचय, लाभ हानि समझ लिया। उसके बाद तुमने देखा कि कंक्रीट में कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स लगेंगे, सीमेंट लगेगा, गिट्टी बालू मिलेगा, ये सब लगेगा, ठीक है ना, तुमने वो भी पढ़ लिया। उसके बाद तुमने पानी की भी प्रॉपर्टी पढ़ ली। उसके बाद वो तुमने एग्री समझा उसको। उसके बाद कंक्रीट के अंदर तुमने ये समझा कि पानी मिलाने से जल सीमेंट का एक अनुपात आपस में बनाएगा। ये सब जब पढ़ रहे हो तो अब कंक्रीट जब बनेगी तो उसके कुछ गुण भी होंगे, और गुण दो अवस्था में होंगे। कंक्रीट के अभिलक्षण दो अवस्था में होंगे। पहला in plastic state, plastic state यानी कंक्रीट में पानी मिलाया हो, सीमेंट गिट्टी बालू, और अभी वो जमी नहीं, एकदम ताजा अभी अभी मिलाया है, तब उसके कुछ गुण होते हैं। और कुछ गुण होते हैं कौन से, हार्डेंड स्टेट में, यानी जब कंक्रीट मजबूत हो जाती है, जम जाती है, हार्ड हो जाती है, तब उस स्टेट में, तो उसको कहते हैं प्रॉपर्टीज इन हार्डेंड स्टेट। मैं पूछूं कि एक प्लास्टिक कंक्रीट में यानी सुघट्ट कंक्रीट में, ताजी कंक्रीट में कौन कौन से गुण होते हैं, तो तीन मुख्य गुण है, होने को बहुत सारे, तीन मुख्य। क्या? एक होता है सेग्रीगेशन, सेग्रीगेशन, दूसरा होता है ब्लीडिंग, ब्लीडिंग, और तीसरा जो होता है वो होता है वर्केबिलिटी। एक ताजी कंक्रीट जिसको तुम अभी अभी पानी मिलाए हो, उसके अंदर ना क्या गुण है, पहला बात उसमें से गिट्टी अलग हो सकती है, ऐसा उसके अंदर गुण है। गिट्टी कैसे अलग होगी? कभी कभी ऊंचाई से उठा के तुम पटको कंक्रीट को, तो मान लो किसी तसले वसले में तुमने कंक्रीट रखा हुआ है, मजदूर, अब मजदूर उसको उठा के यहीं से पटक रहा है, तो पटकेगा ना तो गिट्टी जो बड़ी बड़ी रहेगी वो पहले गिर जाएगी, अब पेस्ट बाद में गिरेगा, सीमेंट और बालू वाला या पानी वाला, तो वो सेग्रीगेट हो गई। पृथक्करण, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? सुघट्ट कंक्रीट के गुणों में ये गुण है जिसको बोलते हैं पृथक्करण। पृथक्करण यानी सेग्रीगेशन हो सकता है, या फिर ब्लीडिंग मतलब निस्रवण, निस्रवण, वर्केबिलिटी मतलब सुकार्यता। ये तीनों चीज ताजी कंक्रीट में होते हैं। जबकि हार्डेंड स्टेट कंक्रीट कठोर हो जाए तब क्या होता है, तब आती है उसके अंदर पहला गुण मजबूती, दूसरा इम्परमेबिलिटी यानी पानी को पास ना होने देने का गुण, इम्परमेबिलिटी एक गुण उसके अंदर आ जाता है। इसके अलावा स्ट्रेंथ में कई सारी स्ट्रेंथ है, कंप्रेशन, टेंशन, सारी तरह की स्ट्रेंथ है।
यानी स्ट्रेंथ, इम्परमेबिलिटी एक गुण इस, इसके अंदर आ जाता है। इसके अलावा इसके अंदर हार्शनेस होती है, थोड़ी सी रूक्ष हो जाता है, इसकी सतह कैसी होती है, हार्श हो जाती है। और इसके अंदर ड्यूरेबिलिटी आ जाती है। ड्यूरेबिलिटी मतलब ये लंबे समय तक अपनी स्ट्रेंथ को बनाए रखता है। ये सब गुण कंक्रीट के अंदर क्या होते हैं, हार्ड कंक्रीट के अंदर आ जाते हैं। तो इन्हीं पर ये चैप्टर बना है आपका, क्या कि आप बताइए कंक्रीट के अलावा लक्षण कौन कौन से लक्षण है। पहला बोला पृथक्करण, पृथक्करण उत्स्रवण या कंक्रीट का ब्लीडिंग को संक्षेप में समझाइए। पहला बोला सेग्रीगेशन, दूसरा बोला ब्लीडिंग। मैंने अभी बताया क्या, कंक्रीट के बहाव में बहाव मतलब पेस्ट में मोटा मिलावा मसाले से बाहर होना, पृथक, मोटा मिलावा मतलब गिट्टी, पृथक्करण कहलाता है। इसको रोकने के लिए कंक्रीट में पानी की मात्रा अधिक नहीं होनी चाहिए, संयुक्त मिलावा मोटा मिलावा नहीं होना चाहिए, ताजा कंक्रीट को अधिक ऊंचाई से नहीं पटकना चाहिए। जैसे बहुत पानी डाल दो तब भी अलग हो जाती है गिट्टी। गिट्टी के अलग होने के कई कारण, बहुत ज्यादा ढीला कर दो कंक्रीट को तब भी गिट्टी अलग अलग दिखेगी, मसाला अलग दिखेगा। ऊंचाई से पटक दो तब भी गिट्टी पहले गिर जाएगी मसाला। तो इसको बोलते हैं पृथक्करण, पृथक हो जाना, सेग्रीगेट हो जाना। इसके लिए इसके बाद दूसरा आता है ब्लीडिंग। ब्लीडिंग जानते हो क्या होता है? ब्लीडिंग में होता क्या है कि कंक्रीट की सतह पे, कंक्रीट की सतह पे जैसे स्लैब वगैरह बन गया तो होता क्या है कि पेस्ट है तो भैया पेस्ट दिखना चाहिए, पानी उभर के बाहर आ जा रहा है। कंक्रीट के पेस्ट में पानी ज्यादा रहेगा तो पानी उभर के बाहर आ जाएगा सतह पे, और सतह पे जब पानी चमकता है, जैसे बनाए हैं स्लैब, और सतह पे जब पानी चमक चमकेगा ना तो पानी तुरंत गायब होगा। पहली बात कि जलायोजन के लिए पानी सही नहीं मिला, दूसरा वो पानी जो सतह पे आएगा ना वो बाद में पपड़ी जैसा छोड़ेगा। तो ब्लीडिंग का मतलब होता है मसाले से, मसाले से पानी का अलग होना ब्लीडिंग कहलाता है। यहाँ लिखा है मसाले से अलग होने को ही ब्लीडिंग, पानी का अलग होना, यहाँ पानी भूल गया, पानी को अलग होना ब्लीडिंग कहलाता है। यह तभी होता है जब कंक्रीट महीन कणों की मात्रा अपर्याप्त होती है, यानी बालू कम हो तो बहुत जल्दी ब्लीडिंग होती है, या सीमेंट मोटा होता महीन कणों की मात्रा अधिक होनी चाहिए तथा सीमेंट महीन होना चाहिए, तो ब्लीडिंग हो जाती है। ब्लीडिंग को रोकने के लिए पानी की भी मात्रा कम रखिए सीमेंट कंक्रीट के अंदर, दूसरा महीन मिला हुआ यानी बालू ठीक ठाक रखिए। अब बोला हार्डेंड कंक्रीट के गुणों को लिखिए। देखा जमी कंक्रीट, जमी मतलब जो हार्ड हो गई उसके गुणों को लिखिए तथा किन्हीं दो दो का वर्णन करिए। कई गुण है, जैसे मैंने बोला था स्ट्रेंथ है, इंपरमेबिलिटी है, ड्यूरेबिलिटी है, उसका डायमेंशनल स्टेबिलिटी है। उसके बाद मैंने अग्निरोधकता नहीं लिखी थी, fire resistance, concrete fire resistance, ये सब कंक्रीट के गुण है भाई। कोई दो गुण समझा दीजिए आप, सारे ही समझ, समझ तो सब रहे हैं आप। सामर्थ्य देखो, सामर्थ्य कंक्रीट के बाह्य बलों के प्रतिरोध की क्षमता उसकी सामर्थ्य कहलाती है। सामर्थ्यवान कंक्रीट कठोर, अपारगम्य व टिकाऊ होगी, लेकिन उच्च सामर्थ्य वाली कंक्रीट में सूखने पर संकुचन तथा दरारें पड़ने का अवगुण होता है। यानी इतना जान लीजिए कंक्रीट मजबूत होती है, लेकिन मजबूत कंक्रीट का एक दिक्कत है कि वो चटकता भी जल्दी है, ठीक है ना, तो ये कंक्रीट का मजबूती का दोष है, मजबूती के अपने फायदे भी। अपारगम्यता, इम्परमेबिलिटी, कंक्रीट कंक्रीट का कंक्रीट का इसमें से जल के बहाव के विरुद्ध प्रतिरोध, यानी कंक्रीट अपने अंदर से जल के बहाव को प्रतिरोध करती है, नहीं जाने देती है, पानी आर पार नहीं होगा। इस गुण को क्या कहते हैं? अपारगम्यता। कंक्रीट काफी सीमा तक अपारगम्य, देखो मैंने बोला था ना हंड्रेड परसेंट नहीं होती है, काफी सीमा तक अपारगम्य होती है, लेकिन कुछ पारगम्यता होती है, जिसके कारण सभी कंक्रीट संरचनाएं कुछ ना कुछ पानी अवशोषित कर लेती हैं। याद है शुरुआत किए थे तो आप लोगों को डाउट रहा होगा कि अपारगम्यता है तो फिर पारगम्य कैसे, मैंने बोला हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, ठीक है। अगर ये दो गुणों को पूछा था मैंने, स्ट्रेंथ और अपारगम्यता को यहाँ पे बता दिया। अब कंक्रीट की कार्यशीलता, मैंने बोला कि कंक्रीट के अंदर, ताजी कंक्रीट के अंदर तीन गुण होते हैं, पहला सेग्रीगेशन और ब्लीडिंग। तो दो तो तुमने समझा ऊपर, सेग्रीगेशन क्या है, ब्लीडिंग क्या है, उनसे बचने का उपाय भी आपने देखा। अब बात करते हैं कार्यशीलता, यानी which is called workability. Workability कहलाती है, जानते हो, ताजी कंक्रीट को किसी भी रूप में ढाल देना उसकी प्लास्टिसिटी कहलाता है, प्लास्टिसिटी। लेकिन वर्केबिलिटी क्या है? कंक्रीट को अगर तुम ऐसे कहीं पर डाले और बिछाने में बड़ी आसानी से बिछ गया, आसानी से कंपैक्शन हो गया, तो कहते हैं कंक्रीट वर्केबल है। किसी चीज पर काम करो और काम आसानी से हो जाए तो कहेंगे बड़ा आसान है इस पर काम करना, यानी ये ये ना इसकी कार्यशीलता अच्छी है, यानी ये वर्केबल है। यानी workability of the proper concrete is the property by virtue of which it it is easy to place, to transport and to compact the concrete. यानी कंक्रीट को प्लेस करना, कॉम्पैक्ट करना और ट्रांसपोर्ट करना आसान हो जाता है जब उसकी वर्केबिलिटी अच्छी रहे। वर्केबिलिटी अच्छी कैसे होगी? कंक्रीट का अगर तुम मान लो बहुत गाढ़ा पेस्ट बनाए, ले आके डाल दिए कहीं पर, उसके बाद एक आदमी खींच के छड़ से उसको कूट रहा है इसे, अरे बैठो भैया, कभी कालम वालम भरते हुए देखे होगे घर वगैरह पे या फिर, तो ऐसे, अब उसी को यदि पानी मिला के लूज कर दिया जाए तो, पानी मिला के लूज कर दिया जाए तो, तो अपने आप ऐसे डालो पूरा बैठ के अपने आप बैठ जाएगा, कहीं कुछ कूटने उटने की जरूरत नहीं। तो कौन सा सही है ये जान लो। वर्केबिलिटी अच्छी होगी तो स्ट्रेंथ घट जाएगी, वर्केबिलिटी अच्छी होगी तो स्ट्रेंथ घट जाएगी, सीधी सीधी बात है। लेकिन कई जगहों पर स्ट्रेंथ से समझौता करके भी वर्केबिलिटी बढ़ानी पड़ती है। ऐसी जगहों पे जहां पहुंचना संभव ना हो, जहां कोना कानी हो, ठोकना संभव ना हो, तो पता चले अगर नहीं ठोके और तो पता चले उसमें वाइट्स रह जाएंगे और वाइट्स ज्यादा खतरनाक है। तो उनसे बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कंक्रीट को वर्केबल बनाने का प्रयास करते हैं। बात समझ रहे हैं ना, वर्केबल भी रहे और मजबूत भी रहे, दोनों के बीच का रास्ता चुनते हैं, ठीक है। तो वर्केबिलिटी क्या है? कंक्रीट का वह गुण, कंक्रीट का वह गुण जिसके कारण यह पता चलता है कि कंक्रीट के पूर्व संघनन के लिए कितने आंतरिक कार्य की आवश्यकता होगी। कहीं तो बड़ा टेक्निकल डेफिनेशन बोल दिया। ये बोला कि कंक्रीट के द्वारा अपने आप को कॉम्पैक्ट करने के लिए, देखो या तो कंक्रीट को हम कूटें बैठ जाए वो, या तो अपने आप को खुद कूट ले। बात समझ में आ रही ना? खुद का मतलब खुद ही काम कर ले, यानी the total internal work done by the concrete itself to compact is called workability. यानी किसी कंक्रीट के अंदर अपने अंदर जो आंतरिक कार्य वो खुद ही कर लेती है अपने आप को ठीक करने के लिए, वो उसकी वर्केबिलिटी कहलाती है। ठीक है ना? खैर ये डेफिनेशन अच्छी नहीं, मैं जो बोला हूं उसको लिखिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर लिखा गया कि कंक्रीट की सुकार्यता जितनी अधिक होगी, सुकार्यता मतलब होता है कंक्रीट का वर्केबिलिटी जितना अच्छा होगा उसका कंपैक्शन, ये संघनन नहीं हुआ संघनन होगा, ह होता है यहाँ पे, उतना ही आसान होगा। मतलब वर्केबल कंक्रीट है ना तो उसको उतना कंपैक्ट करना बड़ा इजी होगा। कह रहा है कि जिससे कंक्रीट के संपूर्ण संघनन के लिए कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, अर्थात कंक्रीट को मिलाना, बिछाना, कुटाई करना तथा फिनिशिंग करना करना आदि कार्यों में सरलता व सुविधा होनी चाहिए। तो ये वर्केबल कंक्रीट के गुण है। सुकार्यता को कौन कौन प्रभावित करता है, ये कारक बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या? सुकार्यता, पानी की मात्रा, पानी की मात्रा बढ़ने से सुकार्यता पर असर पड़ेगा, बिल्कुल। अगर पानी की मात्रा बढ़ा दो तो कंक्रीट में वर्केबिलिटी यानी सुकार्यता बढ़ जाएगी। मिश्रण का परिमाप यानी जो एग्रीगेट है उसकी साइज, साइज देखो पानी की मात्रा, पानी की मात्रा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी यानी पानी की मात्रा बढ़ेगा वर्केबिलिटी बढ़ेगी, कणों की माप बढ़ेगा, मैं शॉर्ट में समझा रहा हूं, वर्केबिलिटी बढ़ेगी। मिलावों का आकार यानी राउंडेड है, राउंडेड एग्रीगेट यानी आकार को हम ऐसे भी समझ सकते हैं, इसका आकार का मतलब होता है वही जो शेप की बात कर रहा है। तो शेप में देखो राउंडेड वाले की वर्केबिलिटी ज्यादा होगी और जो एंगुलर होंगे उनकी कम। तो मैं एक बात बता दूं, राउंडेड वाले में क्या खास है, स्पेसिफिक सरफेस एरिया जितना कम होगा वर्केबिलिटी उतनी ही अच्छी होगी, यानी ये एक दूसरे के पूरक है, यानी one by workability, specific surface area. अब ये सब क्या है मत जानो, बस इतना तुम जानो, मिलाओं का आकार लिखा है ना, यानी मिलावे का आकार यदि मतलब आकृति यदि गोल है तो वर्केबिलिटी अच्छी, और गोल वाले का स्पेसिफिक सरफेस एरिया कम होता है, ठीक है। और जो ए, ए, वो है एंगुलर है उसकी स्पेसिफिक सरफेस एरिया ज़्यादा होता है, इसलिए वर्केबिलिटी कम होती है। तो कुछ टर्मिनोलॉजी टर्मिनोलॉजी अच्छी है, अगर तुम याद रख पाए तो ये ज़्यादा अच्छा वर्ड है। मिलाओं का सतही गठन, सतही गठन मतलब समझते हो टेक्सचर, अगर रफ है तो वर्केबिलिटी कम, स्मूथ है ग्लासी है तो वर्केबिलिटी ज़्यादा। श्रेणीकरण, मिलावे का श्रेणीकरण किया गया है तो वर्केबिलिटी इसकी अच्छी मिलेगी, नहीं तो नहीं। मिश्रण का अनुपात, अनुपात का मतलब होता है कि किस क्रम में चीजें मिलाई। कंक्रीट में यदि मसाले का अनुपात गड़बड़ाएगा तो वर्केबिलिटी, जैसे बालू की मात्रा ज्यादा कर दो तो वर्केबिलिटी उसकी कम हो जाएगी, खाली बालू की कम कर दो तो वर्केबिलिटी घट जाएगी उसकी, ठीक है। सम्मिश्रकों का प्रयोग, कुछ ऐसे चीजें केमिकल आते हैं जो वर्केबिलिटी को बढ़ा या घटा सकते हैं। इसके अलावा एयर इंट्रेनिंग एजेंट्स, यानी इसको बोलते हैं वायुग्राही एजेंट, एयर इंट्रेनिंग एजेंट, ये कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो कंक्रीट के अंदर हवा के बुलबुले बना देते हैं, इससे भी वर्केबिलिटी बढ़ जाती है। हल्का फुल्का याद कर लो, दो को जैसे पानी की मात्रा से मैंने बोला बढ़ती है, मिश्रण के परिमाप से बढ़ती है। देखो यही लिखा है क्या, देखो जरा यही लिखा है, अधिक पानी मिलाने से संघटकों का अधिक स्नेहन होता है और कंक्रीट की सुकार्यता अच्छी हो जाती है, इतनी ही। परंतु पानी की मात्रा अधिक होने से सामर्थ्य घट जाती है। तो मैंने बताया वर्केबिलिटी बढ़ती है तो सामर्थ्य घटती है भाई, क्लियर बात है। लेकिन मैं ये समझा रहा था कि जितने के बारे में मैंने बताया इन सबको अलग से डिटेल में बताया गया है। पानी की मात्रा, फिर मिलावे का आकार, मैंने बोला ये भी बढ़ने से बढ़ता है। मिलावे के कणों की आकृति सुकार्यता का लंबोतरे और पतले मिलावे वाले कणों की सुकार्यता गोल और घनाकृति, मतलब ये गोल वाले को समझाया है, उसका बड़ा छोटा को नहीं समझाया। मिलावे का परिमाप, बड़े माप के मिलावे का सतही क्षेत्रफल छोटे माप की तुलना में कम होता है, अतः समान सुकार्यता के लिए बड़े माप के मिलावे का स्नेहन के लिए कम पानी की आवश्यकता पड़ती है। ये पूरी बात नहीं बोला है, यहाँ पर ये बोलना चाहिए था, इसलिए बड़े माप के मिलावे में वर्केबिलिटी ज्यादा होती है। सतही गठन खुरदुरा रहेगा, यानी रुक्ष चिकनी एवं चमकीली हो सकती है। रुक्ष गठन वाले मिलावे का सतही क्षेत्रफल चिकने के मिलावे में अधिक होता है। तो ये ये पूरी बात फिर नहीं किया, ये नहीं बताया कि कैसे प्रभावित होता है। सतही क्षेत्रफल अधिक होता है, जहां सतही क्षेत्रफल अधिक हुआ यानी स्पेसिफिक सरफेस एरिया, वहीं पर वर्केबिलिटी घटी। मिलावे का श्रेणीकरण, फिर उसके बाद सम्मिश्रकों का प्रयोग, सब समझा दिया यहाँ पे, जो मैंने बोला वही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बोला है कि कार्य सुकार्यता क्या होती है। मैंने अभी तुम पढ़े वर्केबिलिटी, भैया वर्केबिलिटी का मतलब क्या होता है? काम करने में आसानी, कंक्रीट को बिछाने कूटने में आसानी हो रही है तो वर्केबिलिटी है उसके अंदर, उसी को उसकी वर्केबिलिटी कहते हैं। वर्केबिलिटी को प्रभावित करने वाले कारक भी आप लोगों ने देख लिए कि कैसे वो चीजें बदल के वर्केबिलिटी भी बदल जाएगी। लेकिन वर्केबिलिटी जाने कैसे, कौन सी कंक्रीट की वर्केबिलिटी कितनी है ये कैसे जाने, बड़ा इंपॉर्टेंट टेस्ट है, बहुत जरूरी है जानना आपको। वर्केबिलिटी निकालने के लिए भले इसमें बोला है कि इस टेस्ट को करने के लिए किसी एक उपकरण का चित्र खींचें, हम सबका बताएंगे। वर्केबिलिटी के वैसे तो पांच टेस्ट होते हैं, लेकिन डिप्लोमा के अंतर्गत तीन ही टेस्ट आपको पढ़ने हैं और उन तीनों टेस्ट के बारे में आपको हल्का हल्का बता दूंगा। देखो, ज्यादा गीला कंक्रीट यानी ज्यादा वर्केबल, सूखा कंक्रीट मतलब कम वर्केबल। अभी के लिए तो इतना ही जानना है, ठीक है। अब यहाँ पर मोटा मोटा समझो क्या बोला गया। सबसे पहले हम लोगों से क्या बोला गया, कार्य सुकार्यता क्या है, यानी हम लोग बात करें क्या है कार्य सुकार्यता। कंक्रीट का वह गुण है जिससे पता चलता है कि कंक्रीट के पूर्ण संघनन के लिए कितने आंतरिक कार्य की आवश्यकता होती है उसके लिए, यानी वही बात कि इसी को तुम दूसरे भाषा में बोल सकते हो कि कंक्रीट की सुकार्यता वह गुण है जिसके कारण इसको बीछने कूटने और कॉम्पैक्शन करने, बिछाने कूटने में आसानी होती है। कंक्रीट का वह गुण जिसके कारण इसको आसानी से बिछाया बिछाया और कूटा जा सके, वह गुण ही सुकार्यता कहलाता है। इसके लिए तीन परीक्षण बड़े इंपॉर्टेंट हैं, आपके सिलेबस में भी हैं। कौन कौन से हैं वो तीनों, तो मैं अगर बात करने जाऊं कि कौन कौन से हैं तो मैं बात करता हूं कुछ इस तरह से। पहला है आपका इसमें स्लम्प टेस्ट। कैसा है? स्लम्प टेस्ट, ये वर्केबिलिटी के लिए है। जेई में यदि मैं पढ़ाता ना, तो पहली बात पांच पढ़ाता, दूसरी बात मैं ये फोकस करता इस टेस्ट में क्या अलग है, इसमें क्यों नहीं, ये वाला था तो ये वाला क्यों लाया गया, ये सब जेई वाले क्वेश्चन है। लेकिन डिप्लोमा में एक टेस्ट कैसे किया जाता है बस इतना ही पूछता है, डिस्क्रिप्शन पूछता है आपका। तो स्लम्प टेस्ट हुआ। दूसरा टेस्ट आपका जो है वो है कंपैक्शन फैक्टर टेस्ट, यानी इसको संघनन गुणांक परीक्षण कहते हैं, compaction factor test, factor test. तीसरा टेस्ट है आपका जिसको बोलते हैं V B consistometer, V B consistometer. ये तीन टेस्ट आपके हो गए। अब एक एक टेस्ट को हम समझेंगे। सबसे पहले स्लम्प, फिर कॉम्पैक्शन फैक्टर, फिर वीबी। हालांकि समझाना एक को था, लेकिन ये संभावना है कि किसी एक का नाम देके ही पूछ दिया एग्जाम में, तो ये वाले टेस्ट को समझाइए। ये चीज जान लीजिएगा, सबसे पहले से आसानी से और फील्ड में किया जाने वाला टेस्ट वो है स्लम्प टेस्ट, ठीक है। ये 2015 में अकेले स्लम्प पूछा गया, 2015 में। वैसे देखो कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया, 17, 16, 12, मैंने हर साल ही आ गया। तो इसमें लेकिन ये दिखाया कि अवपात परीक्षण यानी स्लम्प टेस्ट को अलग से 2015 में पूछा गया। इसमें होता क्या है, इसमें ना एक सांचा होता है, देखो इसकी तली का व्यास 20, शीर्ष का व्यास, ऊंचाई, ये सब दिया हुआ है ना। एक चीज जान लीजिएगा, ये है आपका स्लम्प टेस्ट का क्या, ये सांचा। एक समझिए यहाँ पे ऐसे शंकु है, शंकु इसमें हैंडल लगा हुआ है ऐसे पकड़ने के लिए, ठीक है। यहाँ पे हैंडल लगा रहता है, ये ऐसे आपस में क्रॉस सेक्शन है ना, पूरा समझेंगे तो ऐसे जुड़ा रहता है। ये गोल है, नीचे 20 है, ऊपर 10 है और ये हाइट 30 है। होता क्या है, जिसका जिस कंक्रीट को हमको करना है स्लम्प टेस्ट ना, उस कंक्रीट को ले आके इसमें भरते हैं लेयर में। पहले कुछ लेयर भर के, ये छड़ है इसके साथ में मिली हुई है, ये 16 एम एम डाया की और 60 सेंटीमीटर ऊंचाई की छड़ होती है, इसको कूट दिए कंक्रीट, फिर और भरे, फिर कूट दिए, फिर और भरे, और जब पूरा कूट दिए ना तो फिर ऊपर से चाकू होता है, इससे ऐसे काट दिए, तो कंक्रीट का ऊंचाई ये 30 सेंटीमीटर है। अब करेंगे क्या, तुरंत इसको बाहर निकालेंगे। अब बाहर निकालेंगे ना तो कंक्रीट जैसे इसके अंदर भरी थी, जैसे ही बाहर इसका हैंडल पकड़ के, दोनों हैंडल इसे पकड़े बाहर खींचे तो तुरंत नीचे जाएगा। नीचे जाएगा ना तो मान लीजिए हम यहाँ रखे थे, सपोज इसको यहाँ रखे थे, और इसको जब बाहर निकाल के यहाँ रखेंगे तो कंक्रीट ना ऐसे हो जाएगी, ऐसे हो जाएगी, भरी थी अंदर तो ठीक ना, ऐसे हो जाएगी। तो जब इसको ये पहले यहाँ रखा था, इसको खींच के रखे, कंक्रीट ऐसे ढह गई, तो ये जो ढही ना, ये जो कितना नीचे गिर गई, इसमें कितना अवपात यानी स्लम्प हुआ, इसी को बोलते हैं स्लम्प वैल्यू। इसको क्या बोलते हैं? Slump value. और स्लम्प वैल्यू जितना ज्यादा होगा, जितनी ज्यादा गिरावट होगी, उतनी ही वर्केबल, इतनी ही गीली कंक्रीट होगी। तुम नहीं समझे इस बात को, गीला रहता तो पूरा फैल जाता, अच्छा एक लेवल के बाद तो फिर फैलता ही, इसलिए स्लम्प टेस्ट अधिक वर्केबल कंक्रीट के लिए और बहुत कम वर्केबल, कई बार इतना सूखा हो जाए कि खींचे गिरा ही नहीं नीचे, और दोबारा और सूखा और खींचे, बहुत हाई वर्केबल और बहुत लो वर्केबल कंक्रीट के लिए ये टेस्ट अच्छा नहीं है। लेकिन ये देखो ये सब जेई का है, तुमको नहीं लिखना है सब, तुमको बस बताना है कि ये सब टेस्ट कैसे होता है। इसी को कहते हैं स्लम्प वैल्यू। तो तुम ऐसे बनाना, एक, एक तरफ कंक्रीट गिरा हुआ दिखाना, एक तरफ ये दिखाना, फिर स्लम्प दिखाना, फिर इसकी कार्यविधि पूरी समझाई गई है। यहाँ पर देखो क्या समझाया है, सांचे का साइज परीक्षण के लिए एक शंकु छिन्नक के आकार का सांचा प्रयोग किया जाता है, जिसकी आंतरिक मापें 20 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर। सांचा का ऊपर नीचे से खुला रहता है। सांचे की आंतरिक सतह साफ और चिकनी होनी चाहिए तथा उस पर नमी अथवा पुरानी कंक्रीट नहीं चिपकी होनी चाहिए ताकि सतह कंक्रीट। मोटाई छड़ 16 मिलीमीटर व्यास की 60 प्रतिदर्श तैयार करना। परीक्षण के लिए कंक्रीट का प्रतिदर्श सीधे मिक्सचर से या कंक्रीट बिछाते समय निम्न प्रकार से लेते हैं। बेंच मिक्सर से तैयार कंक्रीट के कई स्थानों पर कंक्रीट लेकर उनको अच्छी प्रकार मिलाकर प्रतिनिधि पर सैंपल तैयार किया जाता है। ये सब पूरी बातें जो है वो समझाई गई हैं, ठीक है। तो ये सब प्रक्रियाएं समझाई गई हैं इसकी। और उसके बाद यहाँ पर देखो, यहाँ पे बताया गया है कि ऐसे, तो ये इसका क्रिया समझाया गया है, इसका माने शंकु वाले का। लेकिन अब ये दूसरा टेस्ट है जो कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट था, जितना गिरता है वही उसका क्या होता है, स्लम्प होता है। स्लम्प बढ़ने के साथ साथ वर्केबिलिटी बढ़ती है, याद रखना, जितना ही स्लम्प बढ़ेगा उतना ही वर्केबिलिटी। तो वर्केबिलिटी का एक टेस्ट है। अब अब अगर यहीं पर हम हम आपसे पूछे सर कितना एमएम गिरना चाहिए, अलग अलग कार्यों के लिए अलग अलग रिकमेंडेशन है। अगर मैं नहीं बोलूंगा अभी नहीं, बाद में कभी और, अभी के लिए पहले जो लिखना एग्जाम है वो कंप्लीट करो, ठीक है। अगला टेस्ट है आपका संघनन गुणांक परीक्षण, इसको बोलते हैं कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट, जो दूसरा वाला है कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें मैं बता दूं क्या तरीका है इसको करने का। सीधे ये बताया गया है पूरा यहाँ पे, मैं आपको एक हल्का सा इसका उपकरण दिखाता हूँ, उपकरण के बाद आप इसको आसानी से समझ जाएंगे। ये है इसमें प्रयोग होने वाला उपकरण, ये लैब का टेस्ट है, फील्ड में वो तो फील्डों में हो जाएगा, ले जाओ फील्ड में डायरेक्ट कर लो जो पहले किए हैं। कॉम्पैक्शन फैक्टर ये बताता है, इसमें ना देखो स्टैंड के ऊपर हॉपर रखा है, हॉपर मतलब समझिए ट्यूब है, एक ट्यूब नहीं मतलब सिलेंडर है, लेकिन ये ऐसे टेपर टाइप। अच्छा, अगर इसमें कंक्रीट भरो, कंक्रीट भरो पूरा भर दो अच्छे से, फिर ना इसके नीचे जो ढक्कन होता है उसको खोलने का सुविधा रहती है, जैसे इसको तुम खींचोगे और ये खुला तो कंक्रीट धड़ाम से इसमें गिरेगी, ठीक है।
फिर खोलो धड़ाम से, फिर जाके इस सिलेंडर में गिर जाएगी। यानी कंक्रीट को ऊपर भरा जाता है, फिर इसका ढक्कन खोलते हैं नीचे गिरता है, फिर इसका ढक्कन खींचे। तो जब कंक्रीट ऊपर से गिर रही है तो गिरते समय ना वो अपने आप कंपैक्ट होती रहती है। कंपैक्ट का मतलब होता है उसका पार्शियल कंपेक्शन होता रहता है। पार्शियल कंपेक्शन मतलब आंशिक रूप से उसको कूट रहे होते हैं। तो जब ये कूट के नीचे आएगी, इसमें गिरेगी ना, तो कुछ मत करो, गिरने के बाद ऊपर जो थोड़ा बहुत लगा है उसको हटा लो, इसको ले जाओ और तौल लो। तौल लिए पूरा, ठीक है। अब काम करो, वही कंक्रीट इसके अंदर भर के बढ़िया से कूटो, खूब बढ़िया से, तब तो पूरा अच्छे से भर जाएगा। ऊपर से हल्का हल्का गिर रहा था लेकिन इसमें अच्छे से भर जाएगा। तो करोगे क्या, कॉम्पैक्शन फैक्टर बराबर होता है पार्शियली कॉम्पैक्टेड कंक्रीट का भार, जो पहले भार था, और जब पूरा बढ़िया से कूट के छर से भर लिए तो फुल्ली कॉम्पैक्टेड कंक्रीट का भार, दोनों का अनुपात बताओ, ये भार ज्यादा होगा कि ये? तुमको सर जो पहले वाला था वो हल्का होगा, इसको तौलेंगे तो, और जो बाद में बढ़िया से कूट के भरे वो ज्यादा होगा। तो ऊपर वाला मान लो कितना है, संतानवे आया, नीचे वाला सौ आया, तो कॉम्पैक्शन फैक्टर हो गया point nine seven. Compaction factor कभी भी एक से ज्यादा नहीं हो सकता है, ये जान लेना, एक से ज्यादा कभी नहीं हो सकता है। एक भी कब होगा, अब तुम बताओ, अगर एकदम गीला रहता, एकदम गीला कंक्रीट, बहुत ज्यादा वर्केबिलिटी होती, तो इससे छनते हुए आता और इसी के अंदर बैठता, फिर कूट, फिर और डाल के कूटने की जरूरत नहीं। माने जितना ज्यादा वर्केबल कंक्रीट रहती है तो पहले भी भार वही रहेगा, बाद में भी वही रहेगा, तो उसको कहेंगे कॉम्पैक्शन फैक्टर एकदम एक के करीब हो जाएगा। और एकदम सूखा रही यदि, तो भाई साहब इसका पहले बहुत कम रहेगा और कूटने पे बहुत बढ़ जाएगा, यानी कॉम्पैक्शन फैक्टर की वैल्यू बढ़ रही है, इसका मतलब पहले का भार और बाद का भार बराबर हो रहा है, यानी वर्केबिलिटी बढ़ रही है। कॉम्पैक्शन फैक्टर का बढ़ना वर्केबिलिटी बढ़ाता है और पीछे स्लम्प का बढ़ना भी वर्केबिलिटी बढ़ाता है। इसका पूरा वर्किंग प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। सिंपल वाला डायग्राम लाओ, किताब में बहुत खतरनाक डायग्राम है, ये बहुत सिंपल डायग्राम है, इसको बनाना तुम अगर कॉम्पैक्शन फैक्टर अलग से पूछा, और इसको इस पीडीएफ को एक बार रिवाइज जरूर कर लेना। देखो इससे कंक्रीट नीचे वाले हापर बी में आ जाती है, कंक्रीट के स्थिर होने के बाद इसका भी कूट द्वार, कूट द्वार मतलब गेट खोल दिया जाता है, जिससे कंक्रीट नीचे वाले बेलनाकार सांचे में आ जाती है। जो बात बोला हो ना सब लिखा गया। अतिरिक्त कंक्रीट को करने से हटा दें, कंक्रीट में सीमेंट सीमेंट का भार ज्ञात करें। अब सांचे को खाली करके पुनः कंक्रीट से पुनः कंक्रीट भरते हैं, फिर कंक्रीट सीमेंट में सांचे का भार, वही चीज जो बोला हूं वो सब लिखा गया है स्टेप वाइज। तो ये था कॉम्पैक्शन फैक्टर, दोनों देख लें। एक तीसरा टेस्ट होता है जिसको बोलते हैं क्या, वीबी कंसिस्टोमीटर, लिखा है वीबी वीबी कंसिस्टोमीटर टेस्ट, ये भी है। इसके लिए सिंपल तरीका है, क्या है दिखाता हूं। इसमें ना आप कहेंगे सर जब तीनों से नापते हैं तो क्यों एक से ऐसे ऐसे, बेटा ये सब बात कभी और करेंगे कि क्यों एक था तो दूसरा लाएगा। इसमें होता क्या है, एक सिलेंडर है, ऐसे सिलेंडर देख रहे हो, इस सिलेंडर के अंदर रखा गया एक शंकु, और यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म बना हुआ है, जानते हो इसमें खास बात क्या है? पहले इसमें ना कंक्रीट भरी जाती है इस शंकु में, इस शंकु में यहाँ से कंक्रीट भरी जाती है। भरने के बाद देखो यहाँ पे ध्यान देना है, यहाँ पे इस भरने के बाद शंकु में भरा था कंक्रीट, आ इसको ऐसे खींच लेते हैं तो अंदर तो बेलन के अंदर शंकु बना है। फिर यहाँ पर लगी रहती है कनेक्टेड मोटर, ये बहुत तेज हिलना शुरू करता है। अच्छा शंकु तो निकाल लिए हो, तो कंक्रीट जो पहले बेलन के आकार की थी ना, तुरंत फैल के पट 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 प्लेन हो जाती है, पूरा बेलन के अंदर प्लेन। शंकु निकाले। अच्छा एक बात बताओ, बहुत गीला रहेगा, ऐसे हिला नहीं कि पूरा बैठ जाएगा एक सेकंड में, लेकिन अगर बहुत सूखी कंक्रीट रही तो थोड़ी देर तक पाँच छह सेकंड तक करना पड़ेगा, हो सकता है दस सेकंड लग जाए प्लेन करने में। यानी शंकु की कंक्रीट को सिलेंडर में प्लेन होने में जो वक्त लगता है उसको बोलते हैं वीबी डिग्री। अब वीबी डिग्री जितनी बढ़ती है कंक्रीट की सुकारता उतनी कम है। देखो पीछे दो में जो बढ़ रहे थे तो सुकारता बढ़ रही थी, लेकिन वीबी कंसिस्टोमीटर में वीबी डिग्री जब बढ़ती है तो सुकारता घटती है। ये चीज का ध्यान रखना। तो ये सब चीजें लिखी गई हैं इसमें, यहाँ पर ध्यान रखना। यहाँ पे वीबी डिग्री या वीबी सघनता माप तथा अवपात संबंध निकाल लेते हैं, यह जितनी अधिक होगी कंक्रीट की सुकारता उतनी ही कम होगी। स्लम्प बढ़ना, कंपैक्शन फैक्टर बढ़ना, ये बताता है कि चलो भैया ऐसे है, लेकिन इसमें क्या है, उसमें वर्केबिलिटी और वो दोनों साथ बढ़ रहे थे, इसमें वीबी डिग्री बढ़ना, असल में इसमें और भी बहुत कुछ बातें हैं, लेकिन तुमको इतना ही लिखना है, ठीक है ना। अच्छा बार बार बच्चे गरिया रहे होंगे मन में, बड़ा दुष्ट आदमी हर बात में कह रहा और बात है। असल में जब जब मैं पढ़ाता हूँ खुल के इसलिए नहीं पढ़ा पाता हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ ये एग्जाम के लिए आप वीडियो देख रहे हैं, उसके लिए आए हैं मेरे पास। मैं अभी बहुत कुछ और बोल सकता हूँ, मुद्दा वही फिर से फंस रहा है, आज नहीं कभी और, जितना बताएगा उतना ही जानिए। मेन क्लास में बहुत कुछ बताता हूँ, कभी मेन वाली क्लास करिए उसमें देखिए, तो फिर उसमें स्वतंत्र रहता हूँ। अब अगला चैप्टर आपका आ जा रहा है कंक्रीट मिक्स का अभिकल्पन, यानी कंक्रीट मिक्स का डिजाइन। ये पूरा जो है चैप्टर जो प्रॉपर्टीज वाला था वो आपका खत्म हुआ, ये नया चैप्टर हो गया कंक्रीट मिक्स का डिजाइन। यहां से भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इनकी विधियों के बारे में, तो आइए देखते हैं इसको भी। अब इसमें क्या होता है कंक्रीट मिक्स डिजाइन में या उसके डिजाइन मिक्स के आ, उसका अभिकल्पन में, इसमें होता ही है ना, देखो वैसे तो बड़ा मतलब टेक्निकल चैप्टर है, लेकिन वही फिर से बात एग्जाम में बड़ा ही लिमिटेड क्वेश्चन इससे आना। देखो कंक्रीट में दो तरह की कंक्रीट होती है, एक होती है ऑर्डिनरी कंक्रीट, एक होता है ऑर्डिनरी कंक्रीट। दो तरीके से कंक्रीट बनाई जा सकती है बेसिकली। एक होता है design mix concrete, design mix concrete. Ordinary concrete और डिजाइन मिक्स कंक्रीट में अंतर क्या होता है? ऑर्डिनरी कंक्रीट जिनमें की जाती है नॉमिनल मिक्सिंग। नॉमिनल मिक्सिंग क्या होता है? नॉमिनल मिक्सिंग, नॉमिनल मिक्सिंग का मतलब होता है कि आप जानते हैं कि अगर M20 grade का कंक्रीट बनाना हो आप M20, तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल एक डेढ़ और तीन का रेशियो में बना दो सीमेंट, बालू, गिट्टी, इन तीनों को मिला दो तो लगभग एम ट्वेंटी का बन जाएगा। इसी तरह यदि एम पंद्रह ग्रेड की कंक्रीट बनानी हो तो, तो उसके लिए एक, दो और चार मिला दो, बन जाएगा क्या एम पंद्रह का। इसी तरीके से जो कंक्रीट बिना किसी जैसे अनुमान पे या नॉमिनली मिक्स की जाती है वो ऑर्डिनरी कंक्रीट होती है, जबकि डिजाइन मिक्स में किस कंक्रीट की स्ट्रेंथ क्या होगी और उसके लिए क्या अनुपात या अनुपात के अलावा क्या प्रोसीजर अपनाया जाएगा, उन चीजों की डिजाइनिंग की जाती है। बात समझ में आ रही है? तो कहने का सिंपल मतलब है कि कंक्रीट मिक्स के डिजाइन में हम लोग इस चीज का ध्यान रखते हैं कि ऑर्डिनरी भी कंक्रीट तरीका से बनाया जा सकता है जिसमें हम लोग मानकों को मान के काम करते हैं, और डिजाइनिंग मिक्स में हम लोग कंक्रीट के संघटकों के अनुपातों का डिजाइन करते हैं। ठीक है, तो ये दो तरह की कंक्रीट होती है। क्वेश्चन क्या बना कि कंक्रीट की मिक्स डिजाइन से क्या तात्पर्य है और मिक्स डिजाइन की विभिन्न विधियों को लिखो। तरीका यह है डिजाइन करने का, जब ऐसा हो कि सामान्य अकॉर्डिंगली कंक्रीट तो डिजाइन करने की जरूरत ही नहीं, लेकिन जब डिजाइन करना पड़े तो क्या मतलब होता है इसका। दूसरा कि कैसे डिजाइन करते हैं, तो इसकी कई विधियां हैं, सबके बारे में हल्का हल्का जानना है, विधियों को अपना के डिजाइन करना नहीं है आपको, बस जानना है कि कितनी विधियां हैं। पहला, पहली बात कि कंक्रीट मिक्स की डिजाइन से क्या तात्पर्य है। कंक्रीट की सामर्थ्य बहुत से तत्वों पर निर्भर करती है, जैसे जैसे किन किन चीजों पर निर्भर करती है, तो आप जानते हैं कि कंक्रीट में सीमेंट होगा, पानी होगा, अनुपात महीन व मोटे मिलावों का श्रेणीकरण, महीन व मोटे मिलावों का परस्पर अनुपात, मोटे मिलावे का साइज, मिलावे के कण, इतनी सारी चीजें कंक्रीट की सामर्थ्य को प्रभावित करते हैं कि इनका बदलना वर्केबिलिटी को बदलेगा और वर्केबिलिटी बदलेगी तो सामर्थ्य भी बदलेगी। ठीक है, तो ये सब बदलती है चीजें। अब यहाँ पर आगे बोला गया है कि यहाँ पर ध्यान, जब कंक्रीट के उत्पादन में कंक्रीट के गुणों को प्रभावित करने वाले सभी तत्वों का ध्यान इस प्रकार रखा जाता है कि कंक्रीट की लागत न्यूनतम आए, तब यह कंक्रीट की मिक्स डिजाइन कहलाती है। आवश्यक सामर्थ्य व स्वीकार्यता के लिए नियंत्रित कंक्रीट यानी कंट्रोल्ड कंक्रीट का अभिकल्पन वैज्ञानिक अभिकल्पन विधियों से किया जाता है। इसके लिए परीक्षण करने होते हैं। भारतीय मानक विधि द्वारा मिक्स डिजाइन की विधियां निम्नलिखित हैं। ठीक है, क्या क्या विधियां हैं? पहली विधि है स्वैच्छिक विधि। स्वैच्छिक विधि में क्या करते हैं, हम अपने मन से कोई रेशियो मान करके टेस्ट करते हैं। ये आरंभिक अथवा परिष्कृत विधियां हैं। आरंभिक विधियों में पहले प्रिलिमिनरी मेथड्स है। न्यूनतम रिक्तता विधि में यह किया जाता है कि कोशिश की जाती है कि जो आ, मो, मोटे कण है उनकी रिक्तियों में महीन कण और महीन कणों में और महीन कण बढ़ जाए, तो उससे रिक्तता कम हो जाती है। रिक्तता कम होगी तो अच्छी कंक्रीट बनेगी। अधिकतम घनत्व विधि में ऐसा किया जाता है कि घनत्व अधिकतम रखने का प्रयास किया जाता है। अब कई लोगों के दिमाग में आएगा सर रिक्तता अनुपात कम होगा तो घनत्व बढ़ेगा ही, बिल्कुल है, लेकिन बात प्रयासों की है। एक में घनत्व को अधिक रखने का प्रयास किया गया, इसको बोलते हैं मैक्सिमम डेंसिटी मेथड, इसको बोलते हैं मिनिमम वाइड मेथड, इसको बोलते हैं आर्बिट्रेरी मेथड। ये सब विधियां हैं कंक्रीट के डिजाइन को मिक्स करने की। उसके अलावा कुछ आधुनिक विधि हैं जो टेस्ट पर बेस्ड होती हैं, कंक्रीट के अलग अलग अनुपातों को बना करके अलग अलग परिस्थितियों में बना करके उन पर टेस्ट करते हैं कि जो कंक्रीट जिस तरीके से बनाने पर मजबूत सबसे अच्छी मिली उसी विधि को हम लोग अपना के कंक्रीटिंग बनाएंगे। और परीक्षण परीक्षण मिश्रण विधि ये आपको जानना नहीं, ये कोई विधि नहीं है, फर्जी बात है यहाँ की, ठीक है ना। तो आप ये जान लीजिएगा कि ये चार विधियां आपकी हैं। इसके अलावा अब इसको हल्के समझिएगा कि नियंत्रित कंक्रीट यानी ऑर्डिनरी कंक्रीट और कंट्रोल्ड कंक्रीट में डिफरेंस क्या है, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। जैसे देखो ये क्वेश्चन कब आया, ये क्वेश्चन इतनी बार आया है, चार बार, कि डिजाइन मिक्स क्या होता है और विधियों के नाम, ये चार बार आया है। इतना ही पूछेगा, चारों विधियों को एक्सप्लेन करने के लिए गलती से दे भी दिया तो तुम थोड़ा बहुत जो जान सकते हो उसके बारे में वो जानना, वो बताना। लेकिन ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि असल में दोनों कंक्रीट में अंतर क्या होता है, क्या अंतर है डिजाइन मिक्स में और क्या होता है नॉर्मल कंक्रीट। तो एक चीज जान लीजिएगा, साधारण कंक्रीट जो होती है उसमें और जो नियंत्रित कंक्रीट यानी जो जिसका डिजाइन किया जाता है उनमें अंतर क्या है। कंट्रोल्ड कंक्रीट असल में डिजाइन मिक्स कंक्रीट होती है, ऑर्डिनरी कंक्रीट, दोनों में अंतर बहुत इंपॉर्टेंट, देखिए बहुत बार आया हुआ, इतनी बार पूछा गया और संभावना फिर है। इसमें कंक्रीट मिक्स पुरानी व अवैज्ञानिक विधि से तैयार की जाती है, इसमें कंक्रीट मिक्स आधुनिक व वैज्ञानिक सिद्धांत के आधार पर तैयार की जाती है, बिल्कुल सही है। कह रहा है इसमें मिलावों के आयतन के आधार पर लिया जाता है, मतलब जैसे एक बैग सीमेंट है तो दो बैग बालू, बैग से क्या होता है तौल के, तौल तौल के भरो, यानी इसमें सभी अवयवों को भार के अनुसार लिया जाता है। यह कम सामर्थ्य वाली सीमेंट कंक्रीट के लिए उपयुक्त है। जैसे एम ट्वेंटी ग्रेड तक बनाना था ना तो रेशियो पे बना दिए थे, लेकिन कंक्रीट एम हंड्रेड ग्रेड तक बन चुकी है, उसके लिए क्या करेंगे भाई? एम बीस तक पच्चीस तक तुम मिला लोगे, एक दो तीन एक दो चार, लेकिन सौ तक करने के लिए अलग हिसाब है। इसमें उच्च सामर्थ्य वाली कंक्रीट तैयार की जा सकती है। इसके लिए कुशल श्रमिकों की आवश्यकता नहीं पड़ती, इसके लिए कुशल श्रमिकों की आवश्यकता पड़ती है। यह केवल साधारण कार्यों के लिए ही प्रयोग की जा सकती है, बड़े व महत्वपूर्ण कार्यों के लिए। इसके लिए कंक्रीट उपकरणों का प्रयोग अनिवार्य नहीं है। जरूरी नहीं कि आप कंक्रीट के अंदर <clears throat> जरूरी नहीं है कि आप कंक्रीट के अंदर, इसमें जरूरी नहीं कि कंक्रीट के अंदर आप मिक्सचर लगाएं, लिफ्ट लगाएं, वाइब्रेटर लगाएं, कैसे भी कूट काट के भर दिए, किसके अंदर, सामान्य वाले के अंदर। लेकिन यही बात जब किया जाएगा इसके अंदर, इसमें कंक्रीट के गुणों को प्रभावित करने वाले सभी तत्वों पर ध्यान दिया जाता है। उसके बाद कार्य पर नियंत्रण की विशेष आवश्यकता नहीं होती है, इसमें कंक्रीट पर विशेष नियंत्रण की आवश्यकता होती है। इकाई कंक्रीट पर श्रमिक व्यय कम आता है, मतलब कंक्रीटिंग में पैसा कम लगता है।
मतलब मजदूरी कम लगती है, इकाई कंक्रीट पर श्रमिक व्यय अधिक आता है, एक निर्धारित सामर्थ्य की कंक्रीट बनाने में अधिक सीमेंट की आवश्यकता पड़ती है। मतलब अगर 20 वाली कंक्रीट बनानी है तो अधिक सीमेंट लगता है, लेकिन यदि इसमें ठीक से अगर इनको डिजाइन किया जाए तो कम ही सीमेंट में क्या होता है, काम हो जाता है। सामर्थ्य वही लानी है उतना ही से, लेकिन प्रोसेस कंट्रोल करके हम लोग अच्छा काम कर लेते हैं। तो ये दोनों में अंतर था, इन अंतर को ज्यादा तैयार रखिएगा। अब मान लो अलग से पूछ दिया कि कंट्रोल्ड कंक्रीट क्या है, समझाइए, क्वेश्चन ऐसे पूछ दिया तो खाली यही वाला लिखना। कंट्रोल्ड कंक्रीट के बारे में केवल पूछा तो यही लिखना, केवल सामान्य कंक्रीट पूछेगा नहीं तब ये नहीं तो ये लिखना। तो जब तुम ये दोनों समझ गए कि कंट्रोल और ऑर्डिनरी क्या है तो उनके बारे में अलग अलग समझो या डिफरेंस, काम हो गया है तुम्हारा। बात समझ में आ रही ना? अब आगे क्या है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या अगला टॉपिक है हम लोग का, अधिमिश्रण, यानी किसका परिचय, इंट्रोडक्शन टू एडमिक्सचर्स। एडमिक्सचर्स क्या होते हैं? ऐसे पदार्थ जो कंक्रीट की क्वालिटी को क्या करते हैं, इंप्रूव करते हैं, उसको बोलते हैं एडमिक्सचर्स। और एडमिक्सचर्स कई तरह के होते हैं, कई वर्केबिलिटी, जैसे पानी मिलाने पर कंक्रीट गीला होगा तो काम तो आसान हो जाएगा, फटाफट बिछा उठ जाएगा, कुछ घुटना उठना नहीं पड़ेगा, लेकिन उससे क्वालिटी खराब होगी। तो एडमिक्सचर्स ऐसे होते हैं जो बिना बिना कुछ एडमिक्सचर्स, बिना पानी मिलाए ही वर्केबिलिटी बढ़ा दिए, तो ऐसे को बोलते हैं प्लास्टिसाइजर या सुपर प्लास्टिसाइजर। कुछ ऐसे होते हैं जो कंक्रीट को बड़ा तेज हार्ड कर देते हैं, जो 28 दिन में सामर्थ्य लेनी थी सात दिन में आ जाएगा, तो एक्सेलरेटर। ऐसे एडमिक्सचर, एडमिक्सचर मतलब ऐसे सम्मिश्रण, ऐसे पदार्थ जो कंक्रीट के गुणों में इजाफा करते हैं, ठीक है। अब वो क्या है, पहला क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि कंक्रीट में एडमिक्सचर से आप क्या समझते हैं, किन्हीं दो कंक्रीट अधिमिश्रक के प्रयोग तथा प्रभाव को संक्षेप में लिखिए, ठीक है। अधिमिश्रण क्या होता है पूछा गया। सीमेंट, कंक्रीट अथवा मसाले के किसी गुण के विशेष को सुधारने के लिए या उसके किसी गुण को विकसित करने के उद्देश्य से मिलाए जाने वाले पदार्थ अधिमिश्रण है, सम्मिश्रण कहलाते हैं। पहला चीज है कैल्शियम, ये एक्सेलरेटर है कैल्शियम क्लोराइड। कैल्शियम क्लोराइड को अगर आप मिला दीजिए ना कंक्रीट में तो ये त्वरक एक्सेलरेटर का कार्य करता है और बड़ी तेज कंक्रीट को जमाता है। बात समझ रहे हैं? कंक्रीट का जमाव काल सामान्य का एक तिहाई रह जाता है, मतलब जो काम तीन दिन में होना था वो एक दिन में हो जाएगा। इससे कंक्रीट की सामर्थ्य ग्रहण करने में तेजी आती है। तो एक तरह का सम्मिश्रण है। लेकिन दूसरा सम्मिश्रण एक और है, पोजोलाना पदार्थ। स्थूल कंक्रीट में कुछ पोजोलाना पदार्थ मिलाने से जलयोजन की क्रिया के दौरान उष्मा निकासी कम हो जाती है। जैसे जब कभी ना कंक्रीट बहुत भारी मात्रा में ऐसे डाली जा रही हो किसी के अंदर, तो मतलब गड्ढा वड्ढा भरना हो तो कंक्रीट ना हीट रिलीज करता है। सीमेंट से लोग कहते हैं हाथ मतलब कट जाएगा, हीट रिलीज करने से वो चटक जाएगा, खुद ही टूट जाएगी कंक्रीट। तो उससे बचने के लिए इसमें हीट को कम करने के लिए पोजोलाना पदार्थ मिला दिया जाता है, वो भी एक एडमिक्सचर्स है। तो ये क्या करता है, कंक्रीट का तापमान अधिक नहीं बढ़ पाता, पोजोलाना पदार्थ कंक्रीट का पृथक्करण व उत्सर्वण कम करते हैं और सुकार्यता बढ़ाते हैं, परंतु पोजोलाना पदार्थ से कंक्रीट की सामर्थ्य धीरे धीरे बढ़ती है, ग्रहण दर को धीमा कर देते हैं, सामर्थ्य धीरे धीरे आएगी, लेकिन धीरे भले आएगी, 28 दिन के बजाय भले वो ले ले कितना तीस पैंतीस चालीस दिन, लेकिन आ जाएगी, ये गारंटी है। तो ये होते हैं पोजोलाना। पोजोलाना पदार्थ क्या, मृतिका, सैल, सुर्खी, धूम, भस्म आदि मिलाए जाते हैं। स्थूल कंक्रीट कार्यों में बांध, सुरंग आदि पर में काम किया जाता है। तो कुछ दो के पूछा था, बता दिया। आगे फिर एक क्वेश्चन है, सम्मिश्रकों के प्रयोग का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए और सावधानियां भी बताइए। भैया सम्मिश्रकों के प्रयोग का उद्देश्य नहीं बताएं, उद्देश्य है तो किसी गुण को बढ़ाना या घटाना इनका मुख्य उद्देश्य है। क्या क्या, जैसे सुकरता, सुकरता देखो सम्मिश्रण सामान्यतः निम्न उद्देश्यों की, सुकरता मतलब वर्केबिलिटी, कंक्रीट की सुकारता सुधारने के लिए ताकि कंक्रीट बिछाते वक्त कूटते समय में दिक्कत ना हो। तो भैया पानी बढ़ा दो ना, लेकिन पानी से स्ट्रेंथ घट जाएगी। तो कुछ केमिकल जो सुकारता बढ़ा देते हैं, कुछ पकन काल यानी इसकी सेटिंग टाइम को क्या करते हैं, नियंत्रित करते हैं, कम या ज्यादा। कुछ ऐसे पदार्थ जैसे अभी तेज कर दिया था, कुछ घटाने वाले भी थे जो स्लो कर दिया था, दोनों थे, पड़े थे आप पीछे। मिश्रण के दोष यानी कंक्रीट में ब्लीडिंग और सेग्रीगेशन हो रहा है, मिलावे एक दूसरे से अलग भाग रहे हैं, तो उसके लिए उसमें पोजोलाना पदार्थ मिला देंगे तो भी कम हो जाएगा, प्लास्टिसाइजर मिला देंगे तब भी कम हो जाएगा। इन सब के बारे में डिटेल में कभी और, ठीक है ना। शीघ्र कठोरीकरण, रैपिड हार्डनिंग इसकी हो जाए, बड़ी तेजी से जम जाए, इसके लिए क्या करते हैं हम लोग, कंक्रीट में कुछ एक्सेलरेटर मिला देते हैं। तराई स्तर, कुछ कंक्रीट में ऐसी चीजें मिलाई जाती हैं जो कंक्रीट में पानी को होल्ड कर देती हैं, तो तराई उसकी आसान, जैसे पानी छिड़कते हैं कंक्रीट तो तुरंत सूख जाता है तराई करते समय। तराई क्या अभी पढ़ेंगे उसके बारे में, तराई क्या फायदा है, लेकिन तराई किया हुआ पानी जल्दी ना गायब हो उसके लिए कुछ ऐसे केमिकल जो पानी को अंदर होल्ड कर ले वो यूज किए जाते हैं। तो ये सब तराई के लिए होती है, इतना चीज होता है। फिर उष्मा नियंत्रण, कई बार पानी के अंदर ये सब एक्सेल मिलाए जा रहे हैं किसके लिए अलग। उष्मा नियंत्रण मतलब हीट ज्यादा रिलीज कर रही हो तो उसको कंट्रोल करने के लिए भी एक्सेलरेटर, कंक्रीट ज्यादा संकुचित हो रही हो तो कुछ अलग एक्सेलरेटर। हिमीकरण मतलब कंक्रीट में कई बार ऐसा होता है कि बर्फ जमने की संभावना होती है जिससे कंक्रीट टूटती है। कंक्रीट के रंध्रों में यदि पानी चला जाए, बाद में बर्फ जमता है तो बर्फ जो है ना जमते समय फैलता है, उल्टा काम होता है बर्फ का, हर चीज जमती है तो सिकुड़ती है, बर्फ फैलता है। उस केस में क्या होता है, संकुचन की वजह से कंक्रीट टूट जाए। जल रोधकता, डॉक्टर फिक्सिट का एल डब्ल्यू प्लस मिलाइए और दीवारों को सीलन से बचाइए। ऐसा केमिकल है डॉक्टर फिक्सिट का एल डब्ल्यू प्लस, उसमें सेमसिल, इम्पर्मो, पडलो कई चीज मिलाई जाती हैं, वो लोग पानी नहीं घुसने देते हैं कंक्रीट में। तो कुछ केमिकल्स या एडमिक्सचर्स ऐसे जो पानी को भी रोकते हैं, तो ये सब एडमिक्सचर्स हैं। तो अपारगम बनाने के लिए, कुछ विशेष कंक्रीट बनाने के लिए, जैसे आप चाहते हैं कि हमारी कंक्रीट बहुत हल्की बने तो उसके लिए अल्प भार, परफोरेटेड बने, इन सब के लिए एडमिक्सचर्स यूज किए जाते हैं। कुछ ऐसे एडमिक्सचर्स भी होते हैं जो जो छड़े वगैरह कंक्रीट के अंदर यदि डाली जाए तो उनको ठीक से जकड़ने का भी काम करते हैं। ये सब इतने सारे उद्देश्य थे किसी एडमिक्सचर्स के, ठीक है ना। अब एडमिक्सचर से इतना ही क्वेश्चन बन सकता है। अब स्पेशल टाइप ऑफ कंक्रीट है, वो क्या है स्पेशल टाइप ऑफ कंक्रीट, तो इतना जान लीजिएगा।
कंक्रीट कई तरह की बन सकती है। हमने कहा कि कंक्रीट एक सामान है जो देखते हैं, लेकिन उसके अलावा concrete light concrete, heavy concrete, उसके अलावा आरएमसी रेडी मिक्स कंक्रीट, उसके अलावा आपका ठंडे मौसम में कंक्रीट, गर्म मौसम में कंक्रीट, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट वाले टॉपिक मैं आपसे बता रहा हूँ, डिस्कस कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं डिस्कस कर रहा हूँ कि उच्च तापक्रम कंक्रीट के उत्पादन एवं उसके परिवहन में किन सावधानियों को बरतना चाहिए अगर कहीं पर बहुत गर्मी हो। जानते हैं जब तापमान 40 डिग्री से ऊपर हो जाए कंक्रीट खराब हो जाता है बनाने में। चार या आप कह लीजिए ऐसे दस ही डिग्री बोल देते हैं लोग, लेकिन मान लीजिए पाँच डिग्री से नीचे हो जाए, इन दोनों कंडीशन में कंक्रीटिंग नहीं करनी चाहिए, खराब होता है। फिर कुछ सावधानियां बरत के कर भी सकते हैं। वो सावधानियां क्या है जिनको बरतेंगे? पहला, कंक्रीट का उत्पादन एवं परिवहन में निम्नलिखित सावधानियां बरतनी चाहिए। कब? तापक्रम उच्च हो, ज्यादा हो। गर्म मौसम में मिलाए जाने में पानी मिलाए पानी में सीमेंट के तापक्रम को व्यवहारिकता की दृष्टि से न्यूनतम रखना चाहिए, यानी सीमेंट का तापमान कम रखिए, कम से कम इतना करिए। कंक्रीट बिछाने के समय कंक्रीट का तापक्रम 40 डिग्री से कम ना हो, कम कम रहे। मैंने कोशिश करी कि 40 से तो कम रहे ही, 40 से ऊपर होने पर काम रोक दो दोस्त, और कोई फायदा नहीं है। अगर 40 से कम ज़्यादा हो तो काम रोक दो, थोड़ा कम हो जा रहा है हल्का फुल्का तो कुछ अरेंजमेंट करके चला लो। कंक्रीट मिक्सिंग का समय न्यूनतम होना चाहिए ताकि मिक्सिंग के दौरान मिक्सिंग की ऊर्जा हवा धूप की गर्मी के तापक्रम से बढ़ ना पाए। बहुत ज्यादा देर तक मिक्स करोगे कंक्रीट और गर्म हो जाता है। मिक्सर की सतह पर धूप की गर्मी को प्रभाव को कम करने के लिए मिक्सर के ड्रम पे पीले या सफेद रंग का पेंट करिए। मिक्सर यदि काले रंग का रहेगा ना तो गर्मी ज्यादा खींचता है वो, जैसे काला कपड़ा पहनिए आपको तेज गर्मी लगती है, तो इस वजह से सफेद रंग होती है ताकि गर्मी में वो ठंडा रहे मिक्सर। मिक्सिंग के बाद जैसे समय बीतता है कंक्रीट की सुखारता घटती है तो तुरंत यूज कर लीजिए। ये सब वो है जिनको अपना करके आप कर सकते हैं गर्मी मौसम में कंक्रीट। लेकिन लेकिन तापक्रम का प्रभाव क्या पड़ेगा? मान लीजिए हम लोग गर्म मौसम में कर ही दिए, बना ही दिए कंक्रीट, तो क्या नुकसान हो जाएगा? तो ये नुकसानों की लिस्ट आपके सामने यहाँ पर पड़ी हुई है। ये जो नुकसान होंगे ना उनकी लिस्ट यहाँ पर पड़ी हुई है कि क्या क्या नुकसान हमको होने वाले हैं। पहला, तेज तापमान से ना बड़ी कोई भी चीज तेज करना है तो गर्मी बढ़ा दो, काम तेज होने लगेगा, लेकिन सामर्थ्य घट जाएगी। तापक्रम जितना कम होता है सीमेंट की जमाव दर उतनी कम होती है, ठीक है ना। निम्न तापक्रम का पूछा है, उच्च तापक्रम में तेज स्ट्रेंथ आती है, निम्न तापक्रम में कम, जमाव की दर कम हो जाती है। जमाव बिंदु से यानी freezing point zero degree Celsius से ऊंचे तापक्रम पर जलयोजन की प्रक्रिया जो है थोड़ी स्लो होती है, होता है लेकिन स्लो हो जाता है प्रोसेस, ठीक है। उसके बाद जलयोजन की जितनी क्रिया 20 डिग्री सेल्सियस पर एक दिन में होती है उतनी ही क्रिया 4 डिग्री सेल्सियस पर 7 दिन में, समझे। 20 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर एक दिन में स्ट्रेंथ आ गई जितनी, अगर तापमान 4 डिग्री सेल्सियस हो जाए ना तो वही स्ट्रेंथ आने में 7 दिन लग जाएगा। निम्न तापमान पर फर्माबंदी को अधिक समय तक लगाए रखना पड़ता है, यानी कंक्रीट के नीचे जो प्लाई वलाई लगाया वो बंधा रहेगा, दो दो महीना में धीरे धीरे स्ट्रेंथ आएगी। निम्न उसके बाद यदि कंक्रीट का तापक्रम जीरो से नीचे चला गया तो कंक्रीट मुक्त पानी बर्फ के रहों में बदल जाता है। अगर कंक्रीट के अंदर थोड़ा पानी है ना तो बर्फ बन जाएगा। ये सब ठंडे जगहों के लिए उपाय है। यदि कंक्रीट का तापक्रम साढ़े चार डिग्री से नीचे अधिक हो तो कंक्रीट चरम सामर्थ्य अधिक प्राप्त होती है, यानी साढ़े चार से अधिक टेम्परेचर पर कंक्रीट स्लो तो सेट होगी लेकिन अंत में सेट हो जाएगी, लेकिन साढ़े चार से नीचे जाने पर ना ये अल्टीमेट स्ट्रेंथ अपनी पाएगी नहीं। जब वातावरण का तापमान साढ़े चार से कम होता है तब कंक्रीटिंग कार्य में विशेष सावधानी व तकनीकी की आवश्यकता पड़ती है। वो आवश्यकता क्या है? त्वरित का उपयोग। ऐसे एक्सेलरेटर मिला दिए जाते हैं जो सीमेंट के जमने की दर को क्या करते हैं, तेज कर देते हैं। तो ठंडे मौसम में कंक्रीटिंग के लिए ऐसे एडमिक्सचर्स का प्रयोग करिए जिससे कंक्रीट क्या हो जाए, अच्छी हो जाए। ये सब सुने रहो, लिखना पड़ेगा एग्जाम में। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ठंडे मौसम में कंक्रीट ढलाई करते समय कौन सी सावधानियां बरतनेंगे। ठीक है, ठंडे मौसम में वो सब दिक्कतें आई, लेकिन क्या करोगे, कैसे ठीक करोगे? पहला, साढ़े चार से कम तो मत करो, ठीक है ना, साढ़े चार से कम तो मत करो, पहला पहला। दूसरा, हिमीकृत आधार सतह पर, जैसे जहां पर बर्फ जमी हो वहां डायरेक्ट कंक्रीट मत डालो, पहले बर्फ को हटाओ तब डालो। प्रबलन इस्पात तख्ताबंदी आधार सतह कंक्रीट के संपर्क में आती है पड़ी बर्फ को साफ कर दीजिए, जहां पर टेम्परेचर कम है वहां बर्फ गिरी उसको साफ करिए। तुषार से क्षतिग्रस्त कंक्रीट को निकाल दीजिए, ऐसी कंक्रीट जिसको पाला मार दिया है उसको हटाइए क्योंकि बाकियों को खराब कर देगी। कंक्रीट का तापमान बढ़ाने के लिए इसमें मिलाए जाने वाले पानी का तापमान उबाल करके पानी डालिए, तो ऐसे थोड़ा। फिर सीमेंट को सीधे गर्म पानी में डालना चाहिए, मतलब इससे क्या होता है ना, सीमेंट जल्दी सेट होता है। पहले सीमेंट को गर्म पानी में डाल दो, घुल जाए, तब मिलावे में डाल के मिलाओ। ठंडे जगहों के लिए सब उपाय है। कंक्रीट के लिए हिमीकृत मिलावे का प्रयोग नहीं करना चाहिए, ऐसा गिट्टी जो बाहर पड़ा हो जिस पे बर्फ जमी हो उसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। अब तुम इतना तो समझ गए होगे कि कुछ खास है नहीं जो तुमको याद रह जाए, अरे ठंडा है तो ये कर लो, गर्म है तो ये कर लो, गर्मी में उल्टा कर लेना जो पीछे बताया गया, ठंडा में उल्टा कर लेना। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने का संभावना ज्यादा है इस चैप्टर से। अगला है, इसी में बताया गया है कि कंक्रीट ठंडे में तो जमेगा नहीं, तो दर बढ़ाने के लिए इसमें कैल्शियम क्लोराइड CaCl2 मिला दो। ठंडे मौसम में कंक्रीट के कठोरकृत होने से इसकी होने तक सतह पर बोरा वोरा बांध दो ताकि अंदर गर्मी बनी रहे, क्योंकि सीमेंट खुद हीट देता है, लेकिन हीट वही ठंडी जगह पे तो हीट गायब हो जा रहा है। तुम ही बताओ जाड़े में क्या करते हो, रजाई ओढ़ लेते हो। रजाई ओढ़ने से रजाई अंदर से गर्म नहीं होती, रजाई थोड़ी गर्म करती है, तुम्हारा बॉडी खुद गर्म करता है, बस वो गर्मी अंदर रहती है। तो यही काम है, कंक्रीट को ढक दो। निम्न तापक्रम पर फर्मा बल्दी फर्मा जल्दी अधिक समय तक लगाए रखते हैं और इसमें उष्मारोधी कर देते हैं। निम्न तापक्रम की स्थिति में तराई सामान्य से अधिक समय तक करनी पड़ती है तुषार से प्रभावित कंक्रीट को। ये सब ठंडी के मौसम में बवाल है। बात समझ रही है। अब अगला चैप्टर है कंक्रीटन संक्रियाएं। कंक्रीटन संक्रियाएं क्या होती है एक चीज जानिएगा, इतना सब कुछ पढ़े लेकिन अभी कंक्रीट बनाने की प्रक्रियाओं को नहीं समझे कि कंक्रीट बनाने का क्रम क्या है। इसमें प्रैक्टिकल उपाय मैं आपको बता दूं, कंक्रीटन संक्रियाएं में कंक्रीट को पूरी बनाने की प्रक्रिया में सबसे पहले अगर कहीं ये पूछ दे कि कंक्रीट की कंक्रीट बनाने की कौन कौन सी प्रक्रियाएं हमको समझाइए, तो पहली प्रक्रिया, सबसे पहली जो प्रक्रिया आती है वो क्या है, सबसे पहले होता है बैचिंग। अभी मैं सबको समझाऊंगा। इसको बोलते हैं मापन। दूसरा होता है मिक्सिंग, ये इंपॉर्टेंट जो अभी लिख रहा हूं, मिक्सिंग। पहले मापो एक दो चार का रेशियो कि एक डेढ़ तीन का, तो उसको कहते हैं बैचिंग, हिंदी में बोले तो मापन। मिक्सिंग मतलब मिलाना, मिलाइए कंक्रीट को। अब क्या करोगे मिक्सिंग के बाद तुम बताओ क्या करोगे? ट्रांसपोर्टेशन, जहां ले जाना है वहां ले जाओ ढो करके, ट्रांसपोर्ट। चौथा चीज तुम क्या करोगे बताओ? बिछाओ ना जहां बिछाना है, प्लेसिंग कर दो इसकी, प्लेसिंग। उसके बाद पांचवा चीज क्या करोगे प्लेस करने के बाद? कॉम्पैक्शन करोगे तुम इसका, क्या बोलोगे? कॉम्पैक्शन मतलब कूटोगे बढ़िया से कंक्रीट को। उसके बाद छठवें नंबर पे तुम क्या करोगे? सरफेस फिनिशिंग करोगे। क्या करोगे? सरफेस फिनिशिंग करोगे, यानी इसको चिकनाओगे। ये सब सातवें नंबर पे सरफेस फिनिश हो गया। उसके बाद तुम इसकी क्या करोगे? कुछ दिनों बाद तराई, 24 घंटे के बाद तुम इसकी तराई शुरू कर दोगे। कि कंक्रीटिंग ऑपरेशन में ये चीजें बंधु मस्ट हैं, इतनी चीजें तुमको करनी होती हैं एक कंक्रीट बनाने के लिए। और उससे जुड़े हुए इनसे क्वेश्चन लगातार पूछते हैं कि बैचिंग है, मिक्सिंग है, ट्रांसपोर्ट है, प्लेसिंग है, कॉम्पैक्शन है, सर सतह संपूर्ति यानी कॉम्पैक्शन है, फिर उसके बाद क्यूरिंग है। इतनी चीजें वन बाय वन क्रम से तुमको करनी पड़ती है। अब क्या है जरा देखना, जरा एक एक के बारे में क्वेश्चन अलग अलग से, पूरे को एक साथ पूछे तो हल्का हल्का बताना। बैचिंग में मिक्सिंग, बैचिंग में चीजों को नापा जाता है कि किस माप में उनको लेना है, ये सब किया जाता है। मिक्सिंग के दौरान इनको आपस में मिलाया जाता है। ट्रांसपोर्ट के दौरान इनको ढो करके जिस जगह पर ले जाना वहां ले जाते हैं। प्लेसिंग के दौरान इनको बिछाते हैं। उसके बाद उसका कुटाई वाइब्रेटर वगैरह की मदद से या छड़ों से करते हैं। उसके बाद इसकी सतह को परिष्कृत यानी सफाई संपूर्ति करते हैं। फिर उसके बाद 24 घंटों बाद इसकी तराई करते हैं। इतनी प्रक्रियाएं होती हैं कंक्रीट बनाने के दौरान। अब एक बात बताओ, इन प्रक्रियाओं से एक एक करके क्वेश्चन आएगा। जैसे पहला क्वेश्चन पूछा, क्या प्रश्न, आयतन बैचिंग की तुलना में भार बैचिंग के लाभ तथा सामग्री बैचिंग करते समय आप क्या सावधानियां बरतेंगे। जैसे पहली बात थी बैचिंग, बैचिंग करते समय मान लो एक दो चार के रेशियो में लगाना है तो तुम कैसे करोगे? एक चीज जानो, चाहो तो तुम एक दो चार के रेशियो में यदि लेना है, एक दो मतलब एक सीमेंट, दो बालू, चार गिट्टी। तुम क्या करो, एक तसला सीमेंट, दो तसला बालू, चार तसला गिट्टी। तो इसको बोलते हैं बैचिंग। होती है दो तरह की, एक वॉल्यूम बैचिंग, एक वेट बैचिंग। अच्छा कौन सा होता है? वेट बैचिंग। वॉल्यूम बैचिंग कौन सा होता है? जिसमें हमने वॉल्यूम बैचिंग कम एक्यूरेट है, वेट बैचिंग ज्यादा अच्छा है। तो बोला है कि आयतन बैचिंग की तुलना में भार बैचिंग के लाभ, भार बैचिंग में चीजें एक्यूरेट रहती हैं, आयतन बैचिंग में कोई मटेरियल फूल गया, बालू फूलता उलता है तो बड़ा दिक्कत करता है। बालू के फूलने से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। जो पीछे चैप्टर तुम एग्रीगेट पढ़े हो ना, उसमें बालू के फूलने पर भी जानना। बालू सुन लो ध्यान से, बालू पाँच से छह परसेंट नमी पे अपने आयतन बढ़ा लेता है। तो पता चला एक तसला बालू लेके गए हैं और पानी खाया हुआ है, तो क्या होगा, वो खाली बढ़ा हुआ है थोड़ा सा ही, वो बालू के ऊपर पानी छोड़ो फूल जाता है वो, तो ज्यादा पानी डाल दो तो फिर पिचक जाता है। इसलिए वेट करके लोगे तो नुकसान कम होगा।
बैचिंग करते समय सावधानियां क्या है? पहली बात, आयतन बैचिंग की तुलना में बाहर बैचिंग के लाभ क्या है और सामग्री की बैचिंग करते समय आप क्या सावधानियां बरतेंगे। तो बैचिंग करते समय वाली सावधानियां क्या है, पहली बात। और मैं ये भी कहता हूं कि तुलना में लाभ क्या है। सीधा लाभ यही है कि बाहर बैचिंग ज़्यादा एक्यूरेट है आयतन बैचिंग की तुलना में, क्योंकि मटेरियल का आयतन बदल सकता है, हिल डुल सकता है, लेकिन भार उसका क्या रहता है, बना रहता है। कार्य की आवश्यकता के अनुरूप यहाँ पर लिखा गया सबसे पहले क्या क्या सावधानियां करेंगे। कार्य की आवश्यकता के अनुरूप उपयुक्त बैचर का चुनाव करना चाहिए। बैचर मतलब छोटे काम है तो छोटा सा बक्सा रहता है, उस बक्से को बैचिंग के लिए जो बक्सा का प्रयोग होता है वो 30 गुणा 30 गुणा 38 सेंटीमीटर का होता है। ये बक्सा 30 गुणा 30 गुणा 38 सेंटीमीटर का होता है, इसी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। तो उसके लिए बैचर, उसको बैचर बोलते हैं, तो बैचर का प्रयोग करना चाहिए। और बड़ा काम है तो फिर भैया बड़े बड़े कंटेनर। सीमेंट का सदैव भार के अनुसार तौर के लेना चाहिए, चाहे कुछ भी करिए सीमेंट को आयतन पर नहीं लिया जाता है। रेत को आयतन के अनुसार लेते समय स्थूलीकरण यानी बल्किंग के लिए उचित समायोजन कर लेना चाहिए, यानी वॉल्यूम के अनुसार लेना है तो फिर बालू के फूलने को ध्यान दीजिए। मोटे मिलावे हेतु मापन बक्से की न्यूनतम माप मिलावे के अधिकतम माप के कणों के आधार पर निर्धारित करनी चाहिए। ये बात इसलिए कि जो बक्सा आप लिए हैं वो जो गिट्टी की साइज है उस पर भी निर्भर करता है, बहुत बड़ी गिट्टी के लिए छोटा बक्सा काम नहीं आएगा, ठीक है ना। मिलावे की नमी के आधार पर पानी की मात्रा में आवश्यक संशोधन कर लेना चाहिए, यानी पानी पहले ही यदि मिलावे में पड़ा हुआ है तो मिलाते समय पानी कम डालिए, अगर एकदम सूखा मिलावा है तो ज़्यादा पानी डालिए। आयतन बैचिंग की तुलना में बाहर बैचिंग के लाभ क्या है? आयतन के आधार पर अनुपातन सैद्धांतिक रूप से उपयुक्त नहीं है, क्योंकि जितना भी बोला गया है वो बाहर बैचिंग है। रेत की रेत को बाहर के अनुसार लेने पर उसकी सही मात्रा कंक्रीट में रहेगी, वॉल्यूम के अनुसार लगे रेत फूला रहेगा, गड़बड़ा देगा। श्रेष्ठ गुणवत्ता और नियंत्रित कंक्रीट, कंट्रोल्ड कंक्रीट में भार के अनुसार लेना पड़ेगा। सीमेंट हमेशा भार अनुसार लिया जाएगा। ये फायदे हैं किसके, भार बैचिंग के। नुकसान यह है कि भार बैचिंग कठिन होती है, बार बार तौलना पड़ता है, जबकि आयतन वाली बैचिंग आसान होती है, ठीक है। कंक्रीट की मात्रा परिवर्तन में कार्यस्थल की स्थिति के आधार पर ध्यान को उपयुक्त परिवहन निधि, ये ये हमसे पूछा ट्रांसपोर्टेशन के बारे में। ट्रांसपोर्टेशन ध्यान रखिएगा, ट्रांसपोर्टेशन क्वेश्चन नहीं है आपके सामने, पूछा गया है कि ट्रांसपोर्टेशन क्या है और उसकी कितनी विधियां हैं। ये क्वेश्चन क्या है, ट्रांसपोर्टेशन क्या है और उसकी कितनी विधियां हैं। यानी बैचिंग कर लिया, मिक्सिंग पर क्वेश्चन नहीं है, सीधे ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड है। कंक्रीट की मात्रा, परिवहन दूरी, कार्य स्थल की स्थिति आदि के ध्यान में रखकर उपयुक्त परिवहन विधि अपनाई जानी चाहिए। परिवहन की कितनी विधियां, टोकरी द्वारा, हाथ से उठा के टोकरी से कंक्रीट को ले जाए, ये सब याद रखिएगा, नाम जितना याद है उतना लिखना। पहिया ठेली ऐसे लगा रहता है गाड़ी, कूड़ा गाड़ी देखे हो, उसी में कंक्रीट भर के ले जाके ऐसे लुढ़का देते हैं।
टोकरी द्वारा, पहिया ढेली द्वारा, बग्घी द्वारा भी लिया जाता है, ड्रम ट्रकों द्वारा, छोटे छोटे ट्रक होते हैं जो कंक्रीट भर के ले जाके पलट देते हैं ड्रम, जिससे कूड़ा उठाने वाली गाड़ी देखो उसी तरह कंक्रीट भी उठाते हैं। ट्रक मिक्सचर द्वारा, कुछ ट्रक होते हैं जिनमें मिक्सचर्स भी लगे रहते हैं। चल पट्टे, बेल्ट कन्वेयर, कंक्रीट यहाँ से बेल्ट से चलते हुए जा रही है, बेल्ट चलता जा रहा है, कंक्रीट को लेके पहुंचाता जा रहा है। ये सब कन्वेंस के तरीके हैं ट्रांसपोर्ट के। बाई बकेट्स एंड रोपवे, रस्सी और रस्सी को बाल्टी को रस्सी से बांध के उस पार से उस पार तक भेजना, ऐसे भी कंक्रीटिंग करी जाती है। फिर उसके बाद बाई होइस्ट एंड बकेट्स, मतलब इसमें चालक लगे रहते हैं, मोटर, इनकी मदद से भेजना। ढालू पर नाला, यानी कई बार अगर ऊंचाई से नीचे कंक्रीट को भेजना है तो ढाल पर सरका के भेजा जाता है। फिर लास्ट चीज है पंपिंग, यानी पंप भी करके कंक्रीट को भेजा जा सकता है। ये सब तरीके हैं और इन तरीकों को छोटे छोटे रूप में यहाँ पर लिख करके पूरा बताया गया। अगर आप ध्यान से देखेंगे इन सब में टोकरी विधि अपनाई जाती है, छोटे काम के लिए टोकरी। फिर पहिया ठेली के बारे में यहाँ बताया गया है, बाई व्हील बरो, कम दूरी तक कंक्रीट ले जाने के लिए पहिया ठेली संतोषजनक रहती है, इसकी क्षमता सात से छहत्तर लीटर, सब बताया गया। मतलब एक बार इस पीडीएफ को रीडिंग लगाना, जो मैं बता रहा हूँ, इस पीडीएफ को एक बार रीडिंग लगाना, तो ये सब खाली दो ही के बारे में यहाँ पर लिखा गया है और इसमें सबको नहीं समझाना है, कोई दो समझा दिए सब लिखने में पूरा मत पड़ जाना। इस आठों के बारे में लिखोगे, चार पांच नंबर का क्वेश्चन है, कितना लिखोगे, कम कम बताना, हल्का हल्का, नहीं तो दो चार के बारे में बताना, बाकियों का नाम याद रख लेना। इतने तरीके हैं कंक्रीट को एक जगह से दूसरे जगह तक ट्रांसपोर्ट करने के लिए, ताजी कंक्रीट को। उसके बाद का क्वेश्चन आता है, ये तो उससे था ट्रांसपोर्टेशन से, आप कूटने के लिए, माने ट्रांसपोर्ट करके बिछाओगे, बिछाने के बाद कूटोगे, आप कूटने के लिए बस बिछाते समय तो ही ध्यान, ऊंचाई से मत पटको। अब जब उसको रख दिए तो उसको वाइब्रेटर कूटना पड़ता है। तो कूटने के लिए क्या है, पहला तरीका तो यह कि हाथे से कूट दो भाई, पहला पहला हैंड कॉम्पेक्शन होता है, हैंड, और दूसरा मशीन। अब हैंड वाले में ये कहानी है कि हाथ से छड़ से, और वाइब्रेटर कंक्रीट को कूटने के लिए विभिन्न प्रकार के वाइब्रेटर क्या है। वाइब्रेटर में देखो एक आंतरिक निडल होता है, एक होता है फर्म, स्क्रीड या मेज या टेबल। मैं आपको हल्का हल्का बता दूं, आंतरिक निडल में ना एक मोटर रहती है, मोटर के साथ पाइप लगी रहती है और पाइप के आगे नोजल, उसको जहां जहां धसाओगे ना, निडल वाइब्रेटर उसको बोलते हैं, जहां जहां धसाओगे वो पूरा ऐसे हिला करके वाइब्रेट करके कर देगा, कंक्रीट को बैठा देगा। तो कॉलम वगैरह के लिए या गहरी जगहों के लिए यूज होता है। फर्म वाइब्रेटर क्या होता है, जो फर्माबंदी होती है ना उसी में सेट रहता है पूरा, जैसे प्लाई है, अब प्लाईये को पूरा हिला देगा, कंक्रीट को नहीं प्लाईये हिला देगा। जैसे बालू का बोरा भरा है, तुम चाहते हो कि बालू हम भर लिए बोरे में और उसको ऐसे ठोंक ठोंक के भर रहे हो, हाथ से ठोकने से बोरवा उठा के पटक दो दो चार बार। इसका मतलब क्या हुआ, दोनों तरीका है, एक है आंतरिक नोजल से, एक होता है फर्म वाइब्रेटर। एक स्क्रीड होता है, स्क्रीड में ये होता है कि स्क्रीडिंग भी होती है। स्क्रीडिंग का मतलब होता है कंक्रीट बिछ गई, उसको ऐसे फैलाते भी जाएगा और साथ में वाइब्रेट करके उसको सेट भी करता जाएगा, तो इसको उसकी वाइब्रेटर। और एक होता है मेज या टेबल वाइब्रेटर। टेबल वाइब्रेटर ना छोटे छोटे मॉल्ड पर, टेबल मॉल्ड वगैरह के वाइब्रेशन के लिए यूज किया जाता है। तो ये सब पूरा इसके बारे में सतही वाइब्रेटर के बारे में बताया गया। मेज वाइब्रेटर देखो, ये पूर्व निर्मित छोटे कंक्रीट अवयवों के लिए बहुत उपयोगी, उद्योगों में डिब्बों, पाउडर जैसे पदार्थ, पीसे मसाले, पाउडर आदि भरने में उपयोग किया जाता है। कहीं पर कोई मसाला वसाला की पैकिंग हो रही हो, कुछ भी हो रहा हो छोटे छोटे डिब्बे में, या कंक्रीट का छोटा छोटा क्यूब हो, तो उसको वाइब्रेट करने में काम आता है, तो इसको बोलते हैं मेज वाइब्रेटर या टेबल वाइब्रेटर। ठीक है, अब अब हम तीन चीजों को समझाए हैं। पहला समझाने को हम चारों पांचों को नाम लिए थे, लेकिन हमने बात किया था कि हम उसमें बात जो कर लिए हैं वो कर लिए हैं आपका डिटेल में ट्रांसपोर्टेशन का बात कर चुके हैं, और इसके पीछे हम लोगों ने बात किया ट्रांसपोर्टेशन के बाद वो बात किया हमने वाइब्रेशन का यानी कॉम्पैक्शन का। तीसरा चीज तराई का, सात चीजें बताई थी, batching, mixing, transportation, placing, compaction, और उसके बाद सरफेस फिनिश और उसके बाद क्योरिंग। तो अब सातों में से तीन इंपॉर्टेंट चीजों को मैंने छांटा है, ठीक है ना। तराई भी है, तराई क्या है? कंक्रीट जब बिछाई जाती है तो 24 घंटे बाद जलायोजन की क्रिया 28 दिन तक चलती है, मतलब सीमेंट से पानी का कनेक्शन 28 दिन तक चलता रहता है। इस इन 28 दिनों में कंक्रीट को किसकी जरूरत पड़ती है? ही, हीट रिलीज करती है तो पानी सुखा देगा, पानी सुखा देगा तो जलायोजन होगा किससे? तो हम लोग जब कंक्रीट सूखती है तो पानी फेंकते जाते हैं, इसको तराई कहते हैं। यह सीमेंट में, सुनिए तराई क्या है, यह सीमेंट में ताजा कंक्रीट डालने व उसके परिसज्जन के बाद एक निश्चित अवधि तक आर्द्रता यानी नमी व तापक्रम की उचित परिस्थिति बनाए रखने की क्रिया है। यानी curing is the process of maintaining humid and a particular temperature condition, यानी एक उचित तापमान और नमी बनी रहे, इसको हम लोग कहते हैं तराई, ताकि सीमेंट का पूर्ण जलायोजन फुल हाइड्रेशन किया जा सके। अथवा तराई की दूसरी परिभाषा, कंक्रीट की बाहरी सतह को पानी में तर रखने की क्रिया को तराई कहते हैं। ऊपर वाली टेक्निकल डेफिनेशन थी, ये आसान वाली है। तराई करने के लिए आवश्यकता क्या है? कंक्रीट में पर्याप्त जलांश जो कि जलायोजन के लिए बहुत आवश्यक है बनाए रखना। ठंडे क्षेत्रों में तराई काल में कंक्रीट का तापक्रम जमाव बिंदु से ऊपर बनाए रखना। तराई केवल वही नहीं करता है, कई बार जानते हो ठंडे क्षेत्रों में तराई इसलिए की जाती है कि बर्फ न जम जाए, उल्टा कहानी है वहां पे। संपूर्ण कंक्रीट में तापक्रम एक समान बनाए रखना, तराई कॉलम में कंक्रीट सतह के क्षति को रोकना, ये सब चीजें हैं तराई के उद्देश्य। अब विधियां कौन कौन सी हैं, तो विधियों को ना शॉर्ट में समझना, लिखने को तुम लिख सकते हो शॉर्ट में। कंक्रीट कार्य को ढकना, तराई से क्या होता है, पानी का लेयर बन जाता है, पानी के लेयर बनने से बाहर की धूल नमी भी से भी बचाता है। कंक्रीट की सतह पर देखो, ढकना का मतलब हुआ पानी से पूरा क्या करते हैं, भर देना, पॉन्डिंग बोलते हैं। पहले वाले तराई की क्रिया को बोलते हैं हम लोग पॉन्डिंग, इसको क्या बोलते हैं, पॉन्डिंग। इसको बोलते हैं, इसको by gunny bags. Gunny bags मतलब देखे होगे बोरा लपेटा रहता है, बोरे लपेट के जूट के और उस पर पानी छिड़के रहते हैं। काला मोलम के लिए बहुत अच्छा रहता है क्योंकि छत है तब तो पानी भर दिए, छत पे पानी भरा है, फ्लैट है, कॉलम पे कैसे पानी भरोगे? तो कॉलम पर गनी बैग, कंक्रीट की सतह पर पानी छिड़कना, कुछ लोग पाइप लेकर पानी छिड़कते रहते हैं, वो भी एक तरीका है। तराई के तरीके हैं, पानी भर दो, बोरा लपेट के पानी से गीला कर दो, सतह पर पानी छिड़को, सतह पर डोले बनाकर पानी भरना, डोले मतलब चेक बना दो, जगह जगह मेड़ी बना के पानी भरो। उसके बाद आता है भाप तराई, ये माप नहीं है, ये भाप तराई है, स्टीम तराई। ये ये वर्कशॉप में जैसे स्लीपर ऊपर बनते हैं ना, तो भाप से तराई की जाती है। और फिर एक है पॉलीथीन की चादर बिछा के उसके नीचे पानी भर दो ताकि पानी उड़े ही ना, पानी भरे, पॉलीथीन की चादर बिछा दो, पानी उड़े ही ना, उसी के अंदर पैक हो जाए। ये सब तराई की विधियां हैं। तो ये सब इसके बारे में एक एक दो दो लाइन लिखोगे, सारी विधियां, एक विधि नहीं पूछेगा, पूछेगा एक साथ ही, बाकियों का एक दो, इसका तराई की विभिन्न विधियां पूछता है बार बार। सबको लिखो, सबके में थोड़ा दो दो लाइन बढ़ा दो जो बताया हूं बस। कौन किसके लिए उपयुक्त है, ये स्लैब वगैरह के लिए या सड़क के लिए, सड़क पे कंक्रीट के लिए, ये कॉलम या वर्टिकल मेंबर के लिए, सतह पर पानी छिड़कना छोटे मोटे मेंबर के लिए, कम इंपॉर्टेंट चीजों के लिए, सतह पर डोले बनाकर पानी भरना बड़े पैमाने पर कंक्रीटिंग काम हो रहा है तब के लिए, माप भाप तराई का मतलब हुआ स्टीम क्यूरिंग, ये जब कोई चीज वर्कशॉप में बनती है प्री कास्टेड कंक्रीट, स्लीपर या खंभे जो बनते हैं कंक्रीट के उनके लिए, पॉलिथीन की चादर बिछाने का कोई इंपॉर्टेंट नहीं कि कहाँ के लिए, सभी के लिए लागू होगा, ठीक है। तो ये से तरीके तराई के। अब आपका तराई की विभिन्न विधियों को समझाइए, और अब इन्हीं को जो ऊपर थी ना कंक्रीट कार्य को ढक कर, ये विधियों को डिटेल में जो मैं बोला हूं ना वही चीजों को यहाँ पर लिखा गया है। सन या जूट के बोरे बिछाकर, देखिए तराई करना मैं लिखा हुआ दे दिया हूं, आपका काम है पढ़ना है इसको। देखो सूती कपड़ा बिछा दिया जाता है, सोता सूखती नहीं, ढालू या ऊर्ध्व सतहों, ढालू या ऊर्ध्व सतहों पर यही काम आता है। प्लास्टिक के पॉलिथीन के परत बिछाकर, भाप तराई, सबको। भाप तराई किसके लिए मैं बताऊं बताओ? भाप तराई इस विधि में कंक्रीट अवयव को तिरपा, सॉरी भाप तराई में यह विधि फैक्ट्री में, फैक्ट्री में बनने वाले पूर्व निर्मित, यानी मैंने बोला ना प्री कास्टेड, इन चीजों के लिए अच्छी होती है। यानी तुम मेरा मतलब समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूं, मतलब समझ रहे हो क्या कहना चाहता हूं। ये था तराई के बारे में, तराई के बारे में सारी बात। अब जो बात हो रही है कंक्रीटिंग में, एक चीज आती है कि कई बार हम लोग कंक्रीटिंग में जोड़ सब किए, तराई वराई सब कर रहे थे। कंक्रीटिंग करते समय ना, ये पहले चैप्टर हुआ करता था, अब चैप्टर नहीं है, तो हल्का सा उसी में जान लो, आ जाने की संभावना है, वैसे कम चांस है क्योंकि दिया नहीं है। जोड़ होता है कि कंक्रीट कर, कंक्रीटिंग करते चले जा रहे हैं, तो कंक्रीट अगर बहुत लंबे समय तक करेंगे, और देखो बिछाए कंक्रीट फिर और डाले और डाले, मिक्स होता गया, आगे बढ़ते चले गए, कहीं रात हो गई या काम बंद करना पड़ा, अगले दिन जब जाओगे ना तो वो कल का वाला हल्का सूख गया रहेगा, आज वाला उससे मिलेगा ही नहीं, तो वहां पर बन जाएगा कंस्ट्रक्शन ज्वाइंट। ज्वाइंट दो तरह के होते हैं, एक ज्वाइंट होता है, एक ज्वाइंट होता है जो जोड़ होते हैं ज्वाइंट, वो मुख्य रूप से दो तरह के, एक कंस्ट्रक्शन ज्वाइंट जो कि अपने आप बन जाते हैं मजबूरी में, हम नहीं बनाते हैं, और दूसरा होता है फंक्शन ज्वाइंट, इसको यहीं नीचे लिख देता हूं फंक्शन ज्वाइंट।
यानी इनको हम खुद बनाते हैं। कंस्ट्रक्शन ज्वाइंट वो ज्वाइंट होते हैं जो काम बीच में रोकने की वजह से अपने आप, अब वो जोड़ बनेगा, उसको फिर खुरच करके वहां पे सीमेंट का घोल मार के फिर कंक्रीट चढ़ा के तब कंटिन्यू करेंगे अगले दिन। और अगर फंक्शन ज्वाइंट की बात करें तो इनका कुछ प्रकार, इसका कोई मतलब नहीं जोड़ का, ये मजबूरी में पड़ा है, लेकिन दो जोड़ देने पड़ते हैं। फंक्शन में दो तरह के आते हैं, एक एक्सपेंशन ज्वाइंट यानी प्रसार जोड़, और एक होता है contraction joint, contraction C O N T R A C T I O N, contraction. Construction अलग है, कॉन्ट्रैक्शन अलग है। संकुचन जोड़ और प्रसार जोड़। अगर मैं सबको समझाऊं तो ये जान लो जोड़ों के बारे में कि जो निर्माण जोड़ पूछा है, यानी ये पूछा है कंस्ट्रक्शन ज्वाइंट के बारे में, स्थिति तथा प्रसार जोड़ों की स्थिति में अंतर। देखो निर्माण जोड़ अलग है कंस्ट्रक्शन ज्वाइंट, और expansion joint is a part of function joint. असल में फंक्शन ज्वाइंट का यूज डिप्लोमा में करता नहीं है, तो मैं इतना जानता हूं कंस्ट्रक्शन के कारण या उसको रोकने की वजह से जो ज्वाइंट देना पड़ा वो कंस्ट्रक्शन ज्वाइंट, और जो ज्वाइंट इसलिए देना पड़ा क्योंकि उसका कोई फंक्शन था, वो कुछ काम कर रहा था, प्रसार को मेंटेन कर रहा था तो एक्सपेंशन ज्वाइंट, और कंट्रैक्शन को मेंटेन कर रहा था तो कंट्रैक्शन ज्वाइंट। ठीक है, अब देखो निर्माण जोड़ों की स्थिति कैसे बदली। देखो यहाँ लिखा कंस्ट्रक्शन ज्वाइंट। बहुत से व्यवहारिक व तकनीकी कार्यों से, बड़े बड़े कार्य से कंक्रीट की सड़क, कंक्रीट की हवाई पट्टी, फैक्ट्रियों के फर्श आदि में समस्त कंक्रीटिंग कार्य एक ही प्रक्रिया में लगातार डालना संभव नहीं हो पाता है। दो या दो से अधिक बार में कंक्रीट डालने पर उनके बीच में संधि स्थान पर बनाए जाने वाले जोड़ को निर्माण जोड़ कहलाते हैं। इन जोड़ों की स्थिति के लिए एक सामान्य नियम है कि निर्माण जोड़ के स्थान पर अपरूपण बल न्यूनतम, मतलब अब काम खत्म करना है, अरे यार आज देखो काम खत्म करना है, आज यहाँ तक ढाले हैं कल ढालेंगे, एक काम करो यहाँ मत खत्म करो, थोड़ा आगे बढ़ा लो, तो वहां वहां पे लोड ज्यादा पड़ने वाला है, बेंडिंग मोमेंट और सीयर फोर्स कम पड़ रहा हो उसी जगह पे काम बंद करो, ताकि अगले दिन जोड़ पड़े भी तो ऐसी जगह जोड़ ना पड़े जहां लोड ज्यादा आना है। तो न्यूनतम अपरूपण बल आना चाहिए और उसके बाद नमन आघूर्ण भी कम होना चाहिए। बीम और स्लैबों में निर्माण जोड़, ये सब ये ये मत लिखिएगा, आरसीसी पढ़ेंगे तब आपको ज्ञान होगा। ये जो ज्ञान अभी दिया है ना, ये बच्चों को ये सोच के दिया है कि ये आरसीसी जानते हैं, आरसीसी आ गया है तब जानेंगे आप। बस इतना जानिएगा कि निर्माण जोड़ पड़ जाते हैं क्योंकि काम एक ही दिन में नहीं होता है, और निर्माण जोड़ ऐसे जगह देने चाहिए जहां पे लोड कम आ रहा हो। फिर प्रसार जोड़ बता दिया, प्रसार जोड़ कंक्रीट ताप पाके फैलती है, तो उसके लिए जो जोड़ बनाया जाता है वो प्रसार जोड़ है। अर्थात तापक्रम बढ़ने और घटने से कंक्रीट में प्रसार व संकुचन, एक्सपेंशन व कंट्रैक्शन होता है। कंक्रीट अवयवों में कुछ गति आधारों पर विचलन व कंक्रीट के सूखने संकुचन कारण भी होती है। पुरानी कंक्रीट है ये, ये नई कंक्रीट है। यहाँ पर देखो ये गैप दिया गया है ना, यही प्रसार जोड़ है। ये फैलता है जब दोनों तरफ से तो ये गैप भर जाता है, उससे कोई फर्क पड़ना नहीं उतने गैप से। रोड वगैरह में अक्सर दिखेगा, कंक्रीट के रोड देखो आराम से। तो कंक्रीट एक दृढ़ पदार्थ है, सूखने पर तापक्रम बढ़ने फैलती है, यही सब पूरा बताया गया है। अब यहाँ पर देखो सड़क सतह पे वो वो प्लान में था, एलिवेशन में देखो ऐसा दिखेगा, बिटुमिन भरा गया इसके अंदर, एक कंक्रीट दूसरी कंक्रीट बीच में बिटुमिन, ताकि फैले तो ऐसे फैल जाए, सिकुड़ जाए, इस तरीके का फायदा होता है। ठीक है, तो ये थे जोड़। अब लास्ट चैप्टर आपका है non destructive test. Non destructive test क्या होता है जानते हैं? अब एक चीज ध्यान रखिएगा यहाँ पे, कंक्रीट पर तमाम परीक्षण आपने किए, अभी वर्केबिलिटी के आपने तीन टेस्ट किए, केवल वर्केबिलिटी ही टेस्ट है। कंक्रीट की स्ट्रेंथ के भी तो टेस्ट आप कर सकते थे। स्ट्रेंथ के टेस्ट, स्ट्रेंथ टेस्ट में जानते हैं आप क्या क्या टेस्ट कर सकते थे, मैंने इसमें नहीं बताया इस वीडियो में, लेकिन कंक्रीट में आप कंप्रेशन स्ट्रेंथ, उसका क्यूब टेस्ट जिसको बारे में मैंने कोई बात नहीं की, कंप्रेशन टेस्ट, उसके बाद आप कर सकते थे टेंसाइल टेस्ट जिसको फ्लेक्सरल टेस्ट बोलते हैं, या फ्लेक्सरल अलग से डायरेक्ट टेंसाइल भी हो सकता है, फ्लेक्सरल भी हो सकता है, फ्लेक्सरल टेस्ट, टेंसाइल टेस्ट। उसके बाद आप इसका सीयर टेस्ट, यानी कंक्रीट पर इतने सारे टाइप के टेस्ट आराम से किए जा सकते हैं। तो ये टेस्ट में होता क्या है, मैं हल्का सा बता देता हूं यहीं पे। कंप्रेशन में 15 सेंटीमीटर के क्यूब को 28 दिन की तराई या 7 दिन, जितने दिन पे टेस्ट करना उसको रख के UTM machine ulti, ultimate universal testing machine के अंदर क्या करते हैं, दबा के तोड़ देते हैं। जितने बाहर पे वो फेल होता है इसके क्रॉस सेक्शनल एरिया डिवाइड करके निकाल लेते हैं कि पर स्क्वायर मिलीमीटर में कितना स्ट्रेंथ ही ले रहा है। क्यूब टेस्ट हो गया। फ्लेक्सरल में एक फ्लेक्सरल वाले में मैंने बीम बीम बना के तोड़ते हैं। बीम कितना होगा, 150 गुणा 150 गुणा 700 का एक बीम बना के उस पर फ्लेक्सरल लोड लगा के तोड़ते हैं। दोनों ही केस में जब कंक्रीट की टेस्टिंग हो रही है तो किसी सैंपल पर हो रही है और वो टूट जा रहा है। यानी अगर कोई मजदूर हमको बेवकूफ बनाना चाहेगा तो मालूम क्या करेगा, या इंजीनियर कहेगा कि हम आपको सैंपल बना के भेज रहे हैं अपनी कंक्रीट का, देख लीजिए बड़ा मजबूत है, हमने सैंपल मजबूत किया, अरे बड़ा अच्छा कंक्रीट मजबूत है इसकी। तो आज जब एक्चुअल में बनाना हुआ मकान वकान में, घर वगैरह में कंक्रीट लगाया तो वहां नौटंकी कर दिया। अब हम ये भी नहीं कर सकते कि छत छत बन गई है, चलो टेस्ट करें कितना मजबूत है, लगाओ लोड तोड़ दो छत है, मजबूत हो कि ना हो पता चले छत है तोड़ दिए। तो कुछ ऐसे कंक्रीट के टेस्ट जिनको करने से उसको क्षति नहीं होती है, वो टूटता नहीं है, वो डिस्ट्रक्ट नहीं होता। डिस्ट्रक्टिव मतलब होता है खराब कर देना, तोड़ देना। तो डिस्ट्रक्शन को रोक करके जो टेस्ट किए जाते हैं, जो डायरेक्ट अवयव पे किए जा सकते हैं, कॉलम खड़ा है ना, डायरेक्ट टेस्ट कर लो, वो वाले जो टेस्ट होते हैं उनको बोलते हैं नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। ये सब डिस्ट्रक्टिव टेस्ट की है, ये सब डिस्ट्रक्टिव है, सब तोड़ देंगे सैंपल को। नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट कौन कौन से होंगे उसकी मैं कुछ लिस्ट बना देता हूं। जैसे पहला है रिबॉन्ड हैमर टेस्ट, ये नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है, रिबॉन्ड हैमर, रिबॉन्ड हैमर। दूसरा है ultrasonic pulse velocity, pulse velocity test, अभी बताता हूं सबका मतलब। तीसरा होता है आपका कोर मैं इतना ही बताऊंगा। देखो तुम्हारे में इंपॉर्टेंट मैं बता दूं यही दोनों है, डिप्लोमा में बस यही, बाकी अलग लेवल पे अलग है, लेकिन तुमको बस दो ही जानना है, रिबॉन्ड हैमर और अल्ट्रासोनिक दोनों क्या है। कंक्रीट की सतह को चेक करना है, एक एक समझो ना, एक गन होती है, गन टाइप का, कंक्रीट में ऐसे जाके ऐसे लगाओगे दीवार में, ऐसे दबाओगे ना तो ऐसे जाएगा, कंक्रीट को मारेगा झटका, तो कंक्रीट भी धक्का देगी। यदि मजबूत कंक्रीट रही तो ये बहुत तेजी से पीछे की तरफ रीडिंग बढ़ाता है, मतलब पीछे इसकी रिबॉन्डिंग तगड़ी होती है। जैसे गेंद को लो, एक एक गेंद लो मिट्टी की, दीवार पे मारो, मजबूत नहीं है वहीं गिर जाएगा। और वही गेंद मजबूत चीजों की रहेगी जिसमें रिबॉन्डिंग तगड़ी हो तो उछल के तुम्हारे पास आ जाएगी। यानी जब कंक्रीट मजबूत होती है तो जो हैमर हैमर यूज किया जाता है, हैमर मतलब हथौड़ा एक तरीके का, उस हैमर में रिबॉन्डिंग तगड़ी होती है। यानी कहने का मतलब है रिबॉन्ड हैमर इस पॉलिसी पे काम करता है कि higher the rebonding higher the strength of concrete. हम लोग कभी भी डायरेक्ट तोड़ के नहीं टेस्ट करते हैं, बस झटका खाता है वो। अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी अभी मैं कैसे करना वो भी बताऊंगा। अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी में क्या होता है, कंक्रीट को चेक करना है, इसका ब्लॉक है, कंक्रीट इतना बड़ा है मान लीजिए, इसके एक सिरे से ना अल्ट्रासोनिक पल्स भेजी जाती है, ट्रांसमिट की जाती है, और वहां जाके एक रिसीवर लगा रहता है जो उसको रिसीव कर लेता है। तो इतना जान लीजिए, इन दोनों टेस्ट में, अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी टेस्ट में यहां से वो पल्स गई और वहां पहुंची, उसमें कितना समय ली। कंक्रीट जितनी सघन होगी ना उतना तेजी भागेगा। अगर विरल होगी यानी कमजोर कंक्रीट रहेगी तो पल्स की वेलोसिटी कम होगी। यानी अगर साढ़े चार किलोमीटर प्रति सेकंड से कम गति है तो इसका मतलब है अधिक गति है तो बहुत अच्छी कंक्रीट है, नहीं तो डेढ़ से दो मीटर तक है तो ठीक ठाक कंक्रीट है। तो इसके लिए हल्की सी बात, क्वेश्चन क्या पूछा गया देखिएगा, दोनों इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो ये पूछा गया कि डिस्ट्रक्टिव और नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट में डिफरेंस क्या है। पहली बात कि डिस्ट्रक्टिव और नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट में डिफरेंस क्या है, तो पहला चीज यहां पर जान लीजिएगा, यहां पर है डिस्ट्रक्टिव टेस्ट, यहां नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। इसको काटिए यहाँ पे, इसकी कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे। डिस्ट्रक्टिव में इसमें परीक्षण की जाने वाले वस्तु क्षतिग्रस्त हो जाती है, अभी बताया हूं टूट जाएगा डिस्ट्रक्टिव में। ये इंपॉर्टेंट है, ये दोनों में अंतर। इसमें परीक्षण की जाने वाला वस्तु क्षतिग्रस्त नहीं होती, यह परीक्षण नमूनों पर यानी सैंपल बना के किया जाता है, इस सीधे वास्तविक वस्तु पर ही कर दिया जाता है, सीधे कॉलम पे। यह परीक्षण अपेक्षाकृत सरल है, इजी है। ये क्या है, काफी मुश्किल है, यानी इनका कॉम्प्लिकेशंस है इसमें। इसमें साधारण उपकरणों की आवश्यकता पड़ती है और सर्वत्र उपलब्ध है। इसमें उच्च तकनीकी उपकरणों की आवश्यकता पड़ती है, महंगे होते हैं। इन परीक्षणों के लिए सामान्य तकनीकियों की आवश्यकता मतलब कोई भी कर लेगा, इनके लिए प्रशिक्षित लोगों की जरूरत पड़ती है। ये दोनों में अंतर हो गया। अब अंतर के बाद फिर दो टेस्ट जो है नॉन डिस्ट्रक्टिव, उनके बारे में क्या, अल्ट्रासोनिक पल्स वेग विधि बताया गया है। यह कंक्रीट और प्राकृतिक चट्टानों की जांच के लिए एक अविनाशकारी परीक्षण है। इस परीक्षण में एक कंक्रीट संरचना प्राकृतिक है सब। इस परीक्षण के अंतर्गत कंक्रीट कंक्रीट के माध्यम से पराश्रव्य की एक पल्स को गुजारने के लिए किया जाता है और संरचना के माध्यम से प्राप्त करने के लिए पल्स द्वारा किए गए परीक्षण के समय को मापता है। कितने समय में यहां से वहां तक पल्स चली गई उस समय को, जितना अधिक समय होगा उतना ही खराब कंक्रीट, जितने कम समय में वो पहुंची उतना ही अच्छी कंक्रीट। अल्ट्रासोनिक परीक्षण में एक पल्स जनित परिपथ भी शामिल होता है, पूरा समझाया। पल्स वेग बराबर संरचना की चौड़ाई और पल्स द्वारा लिया, चौड़ाई माने यार दूरी, चौड़ाई दूरी और बटा समय, जितना दूरी चला है बटा समय, वही तो चाल होगी। ये वही, इस फार्मूले से डरो मत। पल्स वेलोसिटी बराबर, अरे संरचना यहाँ से भेजा गया उतनी चौड़ाई है उसकी, चौड़ाई माने दूरी है ना चला, पल्स यहाँ से चला वहां पहुंचा, कम समय में पहुंच गया तो वेलोसिटी हाई है, समय कम वेलोसिटी हाई, समय ज्यादा वेलोसिटी कम। अब वेलोसिटी हाई मतलब अच्छी क्वालिटी, ये जान लीजिए। फिर वही रिबॉन्ड हैमर परीक्षण। रिबॉन्ड हैमर परीक्षण कंक्रीट का एक गैर विनाशकारी परीक्षण है। इसमें क्या होता है ना, इसमें स्प्रिंग हैमर का भी कहा जाता है इसको, रिबाउंड हथौड़े को, जिसमें एक स्प्रिंग द्वारा निवर्तित द्रव्यमान होता है जो एक ट्यूबुलर हाउसिंग के अंदर से प्लंजर पर स्लाइड करता है। जब रिबाउंड हैमर का प्लंजर कंक्रीट की सतह के विरुद्ध दबाया जाता है तो एक स्थिर या निरंतर ऊर्जा के साथ स्प्रिंग नियंत्रित द्रव्यमान कंक्रीट की सतह को हिट करके वापस अपनी अवस्था में पहुंच जाता है। रिबॉन्ड की सीमा, एक्सटेंट ऑफ रिबॉन्डिंग, जो सतह की कठोरता की माप है, मतलब जितना ज्यादा रिबॉन्डिंग होगी उतना ही सतह क्या होगा आपका, कठोर होगा। वो एक स्केल में मापा जाता है, यह मापा गया मूल्य रिबॉन्ड नंबर कहलाता है। एक कंक्रीट जिसकी सामर्थ्य और स्टिफनेस कम है, रिबॉन्ड नंबर का मान पराभव के लिए अधिकतम ऊर्जा अवशोषित करेगा। रिबॉन्ड हैमर टेस्ट के उद्देश्य क्या है, रिबॉन्ड हैमर ये सब संपीड़न को बताता है, ये सब चीजें। यही था आपका पूरा क्लियर। मैं बार बार कहता हूँ इस पीडीएफ को आराम से आप डाउनलोड कर सकते हैं एप्लीकेशन से भी और इससे भी। एक बार रिवीजन करके जाना। मैं इंतजार करूंगा तुम्हारे एग्जाम के बाद तुम्हारे कमेंट का इस वीडियो पे। यदि दोस्त अच्छा जा रहा हो, तुमने कोई पेड कोर्स नहीं खरीदा हो, तभी तुम इस वीडियो को पढ़ना और बताना, क्योंकि मैं बार बार कहता हूँ मेरा कोर्स ज़्यादातर पेड रहता है, ठीक है, फ्री में कम देता हूँ, बट यहाँ पे आप पढ़िए, जाइए, एग्जाम दीजिए और मैं इंतजार करूंगा आपके कमेंट का। आपके Concrete Technology के एग्जाम के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।